एक स्कूल के बच्चे के बच्चे की सबसे ज्यादा उप्योग में आने वाले टूल्स में से एक है एक स्कूल के बच्चे को टाइपिंग सीखना हो या कोई रिपोर्ट बनाना हो ओफिस के कर्मचारी को कॉंट्रेक्ट लिखना हो या फिर एक बुड़े आदमी को किताब लिखनी हो या अपने बच्चे को लेटर लिखना हो सभी के लिए MS Word का इस्तेमाल किया जा सकता है MS Word के कई versions पहले आ चुके हैं और हर नए version में Microsoft द्वारा कुछ नए features एड़ किया जाते हैं साथ ही उसे कारी करने की दृष्टी से आसान बनाया जाता है और हर बार और अधिक आगरशकरू प्रदान किया जाता है Word का सबसे basic उप्योग किसी भी text material को टाइप करना और उसे format करना है जैसे जैसे हम इसके advanced features सीखेंगे और नई-नई चीज़ें कर पाएंगे MS4 2016 इसके पुराने सभी version से अधिक उप्योगी है इसमें कई नए features दिये गए हैं जिसके साहता से आप अपने document को बड़ी सरलता से और आकरशक बना सकते हैं जैसे document में online photo या pictures insert करना, online video insert करना, special effects का उप्योग करना, one drive option की साहता से document online save और share करना इत्यादी तो आएए, सबसे पहले आपको Microsoft Word 2016 की प्रारमभिक जनकारी दे दें Start button या फिर window button पर क्लिक करें All programs में जाएं और यहां से Word 2016 पर क्लिक करें ये Word 2016 ओपन हो गया है Left hand side में आपको वो documents दिखाई देंगे जिन पर आपने पहले काम किया है और उन्हें आपको ढूरना नहीं होगा, आप डरेक्ली यहीं से क्लिक करके उनको open कर सकते हैं यहां पर कई तरह की templates दी हुई हैं जैसे polished cover letter, blog spot, student report, इत्यादी इनकी साहता से आप अपनी पसंद और आवश्यक्ता के अनुसार अपना document बना सकते हैं माली जी हमें thank you cards चाहिए यह अगर template खोलना है तो इस पर क्लिक करें और उसके बाद create पर क्लिक करें यह देखिए यह template open हो गया है इस पर अभी हमें कोई काम नहीं करना है इसलिए हम इसको बन कर देते हैं अभी हमने MS Word open करने का एक तरीका देखा था अब उसे दूसरी तरह से open करना देख लेते हैं start यह अगर window button हो तो उस पर क्लिक करें नीचे search box में word 2016 type करें देखिए उपर ही यह नाम आ गया है अब आप चाहें तो enter press करके या फिर इस पर क्लिक करके इसे open कर सकते हैं यह देखिए word 2016 open हो गया है इसमें अब हम blank document ले रहे हैं screen पर सबसे उपर होता है title bar आप जिस नाम से भी file save करते हैं वो नाम यहां पर दिखाई देता है left side में यहां पर आपको quick access toolbar दिखाई देगा जिसके साहता से आप ज्यादा तर काम आने वाले features जैसे save, undo, redo, इत्यादिका उप्योग कर सकते हैं आप इन में अपनी जरूरत के मताबिक options add भी कर सकते हैं और जिन options की उप्योगता नहीं है उन्हें हटा भी सकते हैं यहां पर आपको ribbon दिखाई देता है जिसमें file, home, insert आदी tabs होते हैं by default MS Word open करने पर home tab selected रहता है इन सभी tabs में आपको अलग-अलग block और उनके options मिलते हैं जैसे home tab में clipboard, font, paragraph आदी blocks हैं इसी तरह insert tab में pages, tables, illustrations, इत्यादी blocks मिलते हैं और इसी तरह से बाकी के tabs में भी आपको अलग-अलग blocks और उसके अंदर कुछ features मिलेंगे यहाँ पर view tab के पास में tell me नाम का एक नया advanced feature है इसका उपयोग करने के लिए या तो यहाँ पर click करें या फिर अपने keyboard पर alter plus q keys press करें इस option के साहता से आप MS Word के किसी भी option पर शीगरता से पहुँच सकते हैं मान लेजे हम search कर रहे हैं picture option तो उसका नाम यहाँ type करते ही देखिए यह option यहाँ दिखाई दे रहा है इस पर click करके आप इसे use कर सकते हैं right hand corner पर आपको ribbon display option मिलता है जिसके साहता से आप इस ribbon को hide या unhide कर सकते हैं यहाँ पर click करें अब यहाँ पर आपको तीन अलग-अलग options मिलते हैं अगर आप auto hide ribbon option को चुनते हैं तो यह देखिए ribbon पुरा hide हो गया है और अब जब भी आप वहाँ उपर click करेंगे तो वो फिर वापस आ जाएगा और वापस document पर काम करते समय click करते ही वो अपने आप hide हो जाएगा अगला option जो हमको मिलता है वो है show tabs अगर इस option पर आप click करते हैं तो यह उपर केवल tabs आपको नज़र आएंगे उसकी commands आपको नहीं नज़र आएंगी commands देखने के लिए आपको जिस भी tab की commands चाहिए हो उस tab पर जाकर के click करना होगा यह जैसे हमने home पर click किया तो home tab से जुड़ी सारी commands यहां आ गई है document पर click करते ही वो वापस गयब हो जाएंगी और tabs और commands दोनों permanently बनी रहें तो उसके लिए फिर तीसरा option है show tabs and commands इस पर click करते ही आपको tabs और commands यह सब नज़र आने लगेंगे और यह अब document पर काम करते समय height नहीं होगी इसके बाद आपको यहां पर minimize, restore और close के बटन मिलते हैं ribbon में सबसे पहला tab होता है file का जिसमें जाकर आप new, open, save इत्यादी options का उप्योग कर सकते हैं यदि आप word 2007 पर काम कर रहे हैं तो यह options आपको office बटन के अंतरगत मिलेंगे इस आरो पर click करने पर आप वापस main screen पर आ जाएंगे यहां पर horizontal और vertical ruler दी हुई हैं जिसकी सहायता से आप paragraph setting और page setting कर सकते हैं यहां आपको scroll bar मिलेगा जिससे आप अपने document उपर नीचे scroll करके देख सकते हैं नीचे status bar है जिससे जानकारी मिलती है कि document में कितने pages हैं और हम किस page पर काम कर रहे हैं साथ ही document में कितने words type किये हुए हैं वो भी यहां पर दिखाई देता है यहां पर document को देखने के लिए अलग-अलग layout मिलते हैं जिनने हम बाद में समझेंगे यहां पर zoom बटन दिया गया है जिससे हम अपने page की size को छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं यहां पर हमने MS Word 2016 ओपन करके रखा है सबसे पहले हम file tab के अंतरगत आने वाले options को एके करके समझेंगे यहां हम आपको बता दें कि यह जो file tab आप देख रहे हैं MS Word 2007 में यह office button के नाम से होता है MS Word में नई file लाने के लिए shortcut key control प्लस end प्रेस करें या फिर file tab में जाकर new पर click करें आप चाहें तो यहां से templates चुन सकते हैं और यदि आपको यहां दी हुई templates के अलावा कोई और template सर्च करनी हो जैसे मान लेजे आपको resume या CV की template चाहिए तो यहां उपर search bar में type करें resume और उसके बाद enter की press करें यह देखे resume की templates आ गई हैं इनमें से जो भी template आपको चाहिए उस पर click करके आप काम कर सकते हैं यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि template सर्च करते समय आपके system पर net connected होना चाहिए पिछले page पर जाने के लिए home पर click करें अब यहां पर हम blank document पर click कर रहे हैं यह नई file आ गई है आए अब इसमें कुछ काम करते हैं अभी हमने जो document बनाया है उससे save करने के लिए shortcut key ctrl s press करें या फिर file tab में जाकर save पर click करें यहां आपको file save करने के लिए location चुरना होगी अगर आपको file one drive में save करना हो तो one drive पर click करें पर ध्यान रहे कि आपका account इसमें बना होना चाहिए यदि आप my document या desktop पर file save करना चाहते हैं तो this pc पर click करें और इनमें से जो option चुरना हो वो चुने by default file my documents में save होती है और यदि इन locations के अलावा किसी अन्य location पर file save करना हो तो browse में जाकर वो location चूज करें यहां पर हम e drive सेलेक कर रहे हैं अब यहां पर जिस नाम से file save करना हो वो नाम दें और उसके बाद save पर click करें यह देखिए हमने जिस नाम से file save की है वो नाम उपर title bar में नजर आ रहा है अब हम इस document को close करना है तो shortcut की control और w प्रेस करेंगे या फिर file में जाकर close पर click कर देंगे अब हम फिर से control और end प्रेस करके नई file ले आते हैं इसमें कुछ type कर देते हैं अब हम इस file को बिना save किये close करते हैं देखिए यहां पर एक dialogue box आ गया है यदि आपने किसी नई file में काम किया है या किसी file को open करके उसमें काम किया है और file को बिना save करें यदि आप उसे close करेंगे तो यह dialogue box आएगा अब यदि आपको इस file में और काम करना हो तो cancel पर click करें यदि आपको file save नहीं करना हो तो don't save पर click करें और यदि आप चाहते हैं कि file save हो जाए तो save पर click करें हम don't save पर click कर रहे हैं हमने पहले जो फाइल सेव की थी, यदि उसे उपन करना हो, तो शॉर्ट कर्ट कीज कंट्रोल प्लेस ओ प्रेस करेंगे. या फिर फाइल में जाकर, ओपन ओप्शन में यहां आपको रिसेंटली ओपन की गई फाइल्स की लिस्ट मिलेगी. इन में से जो फाइल ओपन करना हो, उस पर क्लिक करें, और यदि उस फाइल का नाम यहां पर नहीं दिखाई दे रहा हो, तो ब्राउज में जिस लोकेशन पर आपने फाइल सेव की थी, वहां जाकर उस फाइल को सिलेक करें, यह फिर्स फाइल नाम की फाइल है हमारी, इसको स आपने पहले जिस location पर file save की हुई है, यदि उसके अलावा किसी अन्य location पर भी वो file save करना चाहते हैं, या फिर आपने file में कोई changes या corrections किये हूँ और आप उस edited file को किसी अन्य location पर उसी नाम से या किसी अन्य नाम से save करना चाहते हैं, तो उसके लिए save as option का उपयो कर सकते हैं. उसके लिए shortcut keys Ctrl O press करें, ये देखिए अभी ये file E drive में saved है, इस पर click करें, ये file open हो गई है, अब इसमें जो भी changes करना हों वो किये जा सकते हैं. हमने इसमें कुछ और matter टाइप किया है, अब file option में जाकर save इस पर click करें, और जिस भी location पर file save करना हों उसे choose करें, हम my documents चूज़ कर रहे हैं, अब आप चाहें तो इसी नाम से file save कर सकते हैं, या फिर नाम बदल कर भी file को save कर सकते हैं. हमने इसका नाम बदल कर first file edited कर दिया है, अब save पर click करेंगे, अब पहले जो file हमने बनाई थी वो e-drive में saved है, और changes करने के बाद ये जो edited file है, वो my documents में save हो गई है. किसी भी word, sentence या paragraph को cut, copy या delete करने के लिए सबसे पहले उसे select करना होता है. sentence को select करने के लिए, जहां से sentence शुरू हो रहा है, वहां mouse ले जाएं, और click करके, बटन को छोड़े बिना, जहां तक sentence select करना हो, वहां तक mouse को drag करें. देखिए, ये sentence select हो गया है. अगर पूरे paragraph को एक साथ select करना हो, तो paragraph के शुरू में या आखिर में, mouse से तीन बार जल्दी जल्दी क्लिक करें. ऐसा करने पर पूरा paragraph सेलेक्ट हो जाएगा. यदि आप फाइल का पूरा matter एक साथ select करना चाहते हैं, तो उसके लिए shortcut की है, Ctrl प्लस A. ये देखिए, Ctrl और A की इसको प्रेस करने पर पूरा matter एक साथ select हो गया है. अगर किसी matter को cut करके कहीं और पेस्ट करना हो, तो पहले उस matter को select कर लें. ये हमने इस first paragraph को select किया है, मान लिजिए इसको हमें यहां से cut करके कहीं और पेस्ट करना है. इसको select करने के बाद, Home tab के clipboard block में cut का option मिलता है, इस पर click करें, या फिर shortcut keys Ctrl प्लस X प्रेस करें. कट करने पर matter अपनी जगह से, यानि जहां से हमने उसे cut किया था, वहां से हट जाता है. अब आप इसे अपने document में या किसी और document में जहां भी जितनी भी बार पेस्ट करना चाहते हैं, कर सकते हैं. हम इसी document में इसको नीचे पेस्ट करना चाहते हैं जहां भी उस document को पेस्ट करना हो वहाँ पर पहले क्लिक करें और फिर clipboard block में जाकर पेस्ट option पर क्लिक करें या फिर shortcut keys control और V प्रेस करें यह देखिए नीचे दो बार हमने इसको पेस्ट कर दिया है और जितनी बार आप पेस्ट करना चाहें उतनी बार इसे पेस्ट कर सकते हैं इसी तरह किसी matter को copy करने के लिए उस matter को select करके clipboard block में जाएं यहाँ copy option दिखेगा उस पर क्लिक करें या फिर shortcut keys control और C प्रेस करें यह matter copy हो गया है अब इसे आप अपने document में या किसी और document में कहीं भी कितनी भी बार पेस्ट कर सकते हैं पेस्ट करने के लिए जहाँ इसे पेस्ट करना है वहाँ पर क्लिक करें हम इस paragraph को यहाँ उपर पेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके हम clipboard block में past पर click कर देंगे या फिर shortcut keys control और V press कर देंगे यह देखिए यह matter यहाँ पर past हो गया है copy करने से वो matter अपनी जग यानि जहां से हमने copy किया था वहाँ पर भी रहेगा और जहाँ past किया है वहाँ भी रहेगा अगर आप फाइल में किसी particular word को ढूणना चाहते हैं तो उसके लिए home tab के editing block में उपर आपको find का बतन दिखेगा उस पर click करें इस dialogue box में जो word आप ढूणना चाहते हैं वो type करें वो word type करते ही फाइल में जहाँ जहाँ पर वो word होगा वो highlight हो जाएगा जैसे हमने office type किया तो अब इस फाइल में जहाँ जहाँ पर भी office word आया है वो highlight हो गया है इसे आप यहाँ से close कर सकते हैं यदि आप फाइल में किसी एक शब्द की जगह कोई दूसरा शब्द चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ find के नीचे दिख रहा है replace option पर click करें अब find what में वो word type करें जो आपको replace करना हो जैसे हम application word को replace करना चाहते हैं तो हम यहाँ type कर देंगे application replace with में वो word type करें जिससे आप इस word को replace करना चाहते हैं हम application word को app से replace करना चाहते हैं तो यहाँ पर replace with में हमने type किया एप अब अगर आपको कुछ जगह पर application word को app से replace करना है और कुछ जगह पर नहीं करना है और यह आप एक एक करके देखना चाहते हैं, कि यहाँ पर replace करना है या नहीं, तो replace option का उप्योग करेंगे, replace पर click करते ही, जहाँ पर application लिखा होगा, वो word highlight हो जाएगा, अब यहाँ पर आप पढ़कर देख लें, कि आप इसको replace करना चाहते हैं या नहीं, अगर यह replace करना है, तो फिर से replace पर click करें, यह देखिये, यहाँ पर उपर application की जगर, एप word आ गया है, और अगली जगर जहाँ पर application है, वह वो word highlight हो गया है, आपको अगर इसको replace करना है, तो वापस replace पर click करें, और अगर नहीं करना है, तो find next पर click करें, यह देखिये, find next पर जब हमने click किया, तो ये second paragraph में जहां application था, उसको उसने छोड़ दिया और अगले application word पर आ गया है. अब अगर हमको इसको replace करना है, तो हम replace पर click करेंगे, और नहीं करना होगा, तो find next करके अगली जगर इस word को डूंडेंगे. पर अगर आप चाहते हैं कि जहां जहां पर application word आया है, वहां पर सब जग़ एप आ जाए, तो उसके लिए replace all पर click करें. replace all पर click करते ही, यह message आता है कि 10 जग़ यह replacement कर दिया गया है, यानि 10 जग़ पर application word था और उसकी जग़ एप word आ गया है, इसको okay कर देने पर आप वो देख सकेंगे. अब यह यहां पर जहां जहां पर application था, वहां वहां पर एप हो गया है. यदि आप किसी word, sentence या paragraph का font चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए या तो आप वो matter टाइप करने से पहले font चेंज कर लें, और यदि आपने matter पहले से टाइप कर रखा है, तो जिस भी word, sentence या paragraph का font चेंज करना हो, उसे select कर लें. जैसे हमने ये पहला paragraph select कर लिया है और हम इसका font चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए home tab में font block में जाकर यहां से आप जो भी font चाहें ले सकते हैं. जैसे ही हम किसी भी font पर mouse ले जाते हैं, उस font का preview हमें अपने selected paragraph पर नजर आने लगता है, अब preview में आपको जो भी font अच्छा लग रहा हो, उस पर आप click कर दें. हमें ये aerial font अच्छा लगा, तो इसको चुनने के लिए हम इस पर click कर रहे हैं. यदि देखिए, जो paragraph हमने select किया था, उसका font change हो गया है. इसी तरह यदि आप font size चेंज करना चाहते हैं, तो पहले matter select कर लें, फिर home tab में यहाँ पर font size option पर click करें, और जो भी size आप चाहें उस पर click करें. और यदि आप चाहें तो increase font size और decrease font size, options की सहायता से font size बढ़ा या घटा सकते हैं. यदि आप किसी text को bold करना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले उस text को select करें, फिर home tab में जाकर font block में bold option पर click करें, या फिर shortcut keys control प्लस B प्रेस करें, यह देखे, selected text bold हो गया है. अगर इसे वापस पहले की तरह normal करना है, तो दोबारा select करके font block में bold option पर click करें, या फिर control प्लस B keys प्रेस करें, यह देखे, यह text वापस normal style में आ गया है. अब यदि आप किसी text को italic style में करना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले उस text को select करें, फिर home tab में font block में italic option पर click करें, या फिर control प्लस I प्रेस करें, यह देखे, selected text italic style में आ गया है. अगर वापस इसे normal करना है, तो home tab में जाकर font block में italic option पर फिर से click करें, या फिर control I प्रेस करें, यह देखे, वापस यह normal हो गया है. यह दि आप किसी text के नीचे underline करना चाहते हैं, तो उसे select करके, home tab के font block में underline option पर click करें, या फिर control U प्रेस करें. आप चाहें तो underline की अलग-अलग styles भी use कर सकते हैं, उसके लिए इस option के पास एक drop down arrow है, इस पर click करें. अब यहां से आप जो भी underline style चाहते हैं, उसे choose कर लें, और यदि आप underline का कोई color चुनना चाहते हैं, तो वो आप यहां से चुन सकते हैं. और यदि text underline हटाना है, तो दोबारा यूपर click करें या फिर control U प्रेस कर दें. यदि आप किसी text को अनुपयोगी रूप में दिखाना चाहते हैं, यानि आपको लग रहा है वो कामका नहीं है और आप उसे काटना चाहते हैं, तो उसे select करने के बाद, strike through option पर click करें. ये देखिए, selected paragraph में जो text था वो cut गया है, अगर इसे वापस normal करना हैं, तो फिर से strike through option पर click कर दें. सामने तोर पर जब भी हम कोई text type करते हैं, तो वो एक seed में होता है, पर कभी-कभी हम उस line के नीचे की तरफ और कभी-कभी उन शब्दों के ऊपर की तरफ कुछ numbers या letters लिखते हैं, जैसा कि science formulas का उपयोग करते समय अक्सर होता है. माल लिजे हम लिखना चाहते हैं, H2O या CO2, तो इसमें 2 जो है वो line के नीचे आता है, अब ये इस तरह से जो हमने H2O लिखा है, ये सही नहीं है, ये 2 H के नीचे आना चाहिए, तो इस तरह से type करने के लिए हम subscribe option का उपयोग करेंगे. पहले हम उस letter को या number को select कर लेंगे, जो हमें नीचे चाहिए, और उसके बाद इस option पर click करेंगे. अब ये देखिए, ये 2 नीचे चला गया है, और अब हमारा ये formula जो है वो सही नज़रा रहा है. इसी तरह से maths के formula में जब हम square यानि घात लगाते हैं, तो वो शब्द के उपर की तरफ लिखा होता है. जैसे x square, y square, अगर हमने इस तरह से type किया, तो ये x2 हो गया, ये x square नहीं क्यालाएगा. x square बनाने के लिए 2 को हमको x के उपर की तरफ ले जाना होगा, तो उसके लिए हम इसको select करके superscript option पर click करेंगे. अब ये देखिए, ये 2 छोटा होकर के x के उपर आ गया है, तो ये x square हो गया. इसी तरह से मानली जी हमको लिखना है 100 degree, तो पहले तो हम 100 लिख लेंगे, इसके बाद O लिखेंगे, और इसको select करके superscript पर click कर देंगे. तो ये देखिए, ये हो गया 100 degree. मानली जीए, आपने कोई भी command दी है, या फिर गलती से कोई command देने में आ गई है, और अगर आप उस command को cancel करना चाहते हैं, तो उसके लिए undo option का उप्योग करते हैं. आईए हम इसे करके देखते हैं. मानली जीए, ये जो text है, इसका जो पहला paragraph है, इसको हमने bold कर दिया है. इसके लिए हमने पहले इसको select कर लिया, और bold पर हमने click किया. तो ये देखिए, ये bold हो गया है. पहले command हमने bold करने की दी. दूसरी जो command है, वो ये कि जो दूसरा paragraph है, इसको हम italic करना चाहते हैं. तो इसको select करके हमने italic कर दिया. और तीसरा paragraph जो है, इसको हम delete करना चाहते हैं. तो इसको select करके हमने delete कर दिया. अब ये जो तीनो commands हमने दी थी, इनको हम cancel करना चाहते हैं. Cancel करने के लिए हम Quick Access Toolbar में Undo का जो option है उस पर click करेंगे या फिर shortcut keys भी use कर सकते हैं इसके लिए shortcut keys है control plus Z पहली बार जब हमने undo किया तो सबसे last में जो command दी थी सबसे पहले वो undo होगी यानि वो cancel होगी तो हमने जो तीसरा paragraph डिलीट किया था वो वापस आ गया अगर हम फिर से undo पर click करेंगे तो दूसरा paragraph जो है वो italic से वापस normal font में आ जाएगा यह देखिए अब वापस अगर हम undo करते हैं तो पहला paragraph जो है उसके लिए हमने bold की command दी थी वो cancel हो जाएगी और यह भी normal हो जाएगा इस तरह से किसी भी command को cancel करना हो तो आप undo option का उप्योग कर सकते हैं अगर आपने एक से ज्यादा commands दे रखी हैं तो undo आप करते जाएं पर सबसे बाद वाली command सबसे पहले cancel होगी अब यह हमने सारी commands cancel कर दी थी याने undo कर दी थी पर अब हम चाहा रहे हैं कि वापस से जो commands हमने सबसे पहले दी थी यह वैसा ही हो जाए याने तीसरा paragraph delete हो जाए दूसरा paragraph italic में हो जाए और पहला paragraph bold हो जाए तो हम उन commands को वापस लाने के लिए redo पर click करेंगे या फिर shortcut keys control y का उप्योग कर सकते हैं अब यह हमने पहली बार जब redo किया पहला paragraph bold हो गया दूसरी बार में click करने पर दूसरा paragraph वापस italic में आ गया है और तीसरी बार में click करने पर जो तीसरा paragraph था वो वापस delete हो गया है तो इस तरह से आप redo और undo options का उप्योग कर सकते हैं यदि आप किसी document में लिखे text को shadow, outline, reflection, आधी effects द्वारा और अधिक आकरशक बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जिस paragraph पर भी effect यूज़ करना हो उसे select करें फिर home tab के font block में text effects and typography option में जाएं देखें जिस option पर भी हम mouse लेकर जा रहे हैं उसका effect selected paragraph पर नज़र आ रहा है यदि आप selected paragraph पर outline effect यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए outline option में जाएं और आपको जिस color के outline देना हो उसे select करें यह effect आप अच्छे से देख सकें इसलिए हम font size यहां पर बढ़ा रहे हैं और अब हम outline में जाकर के outline का color चुन लेंगे अब यह देखिए इसमें जिस भी color पर आप mouse ले जाएंगे वो color के outline आपको यहां नीचे text पर दिखने लगेगी यह जैसे हम yellow पर ले गए तो यह yellow color के outline नज़र आ रही है इसे और अच्छे से देखने के लिए हम outline की मुटाई बढ़ा लेते हैं उसके लिए weight पर जाकर के जितनी मूटी outline चाहिए वो हम choose कर सकते हैं यह हमने इसको चुना और अब हम outline का color चुन लेंगे यह दिखिए अब यह outline बहुत अच्छे से नज़र आ रही है अगर आप outline dash style में चाहते हैं तो dashes पर जाएं और यहां से आपको जिस तरह की भी outline चाहिए हो उसे चुन लें और इसको चुनने के बाद आप इसका जो color रखना चाहते हैं वो color चुन सकते हैं तो यह इस तरह से आपका text नज़र आने लगेगा outline हटाने के लिए वापस paragraph को select करें और text effects and typography option में जाकर no outline पर click करें अब हम देखते हैं कि shadow effect किस तरह से आएगा shadow पर जब आप जाएंगे तो यह यहां पर आपको अलग-अलग तरह के outer shadow दिखेंगे और यह है inner shadow यह outer shadow है जिसमें की shadow बाहर की तरफ आती है और उसके बाद inner shadow के option अगर आप लेते हैं तो इसमें shadow अंदर की तरफ आएगी और अगर आप perspective चुनते हैं तो इसमें हर letter के पीछे उसकी परचाई सी दिखेगी इसमें भी अलग-अलग options हैं पीछे या side में या आगे की तरफ आपको shadow नज़र आएगी तो इसमें से जो आप चाहें वो चुन सकते हैं और आपको shadow options चाहिएं तो उसके लिए यहां नीच क्लिक करें अब यह यहां right hand side में कुछ और option आ गए हैं यह है text fill and outline इससे आप text fill करना चाहते हैं तो वो आपको किस तरह का चाहिए solid fill, gradient fill वो आप यहां से चुन सकते हैं आपको कितनी transparency चाहिए इसमें वो आप यहां से घटाया बढ़ा सकते हैं अगर text outline चाहिए तो इसमें solid line चाहिए या gradient line चाहिए वो आप यहां से चुन लें दूसरा option text effects का है अब इसमें यह presets हैं जो पहले से दिये हुए हैं इनमें से आप directly कोई चुन सकते हैं color आप यहां से चुन सकते हैं यह हमने red color लिया तो shadow जो है वो red color में आ गई है इसमें भी आप transparency घटा या बढ़ा सक है shadow का size भी आप घटा बढ़ा सकते हैं इसको blur करना हो तो आप shadow को blur भी कर सकते हैं इसी तरह से आपको angle change करना हो तो आप इसका angle भी change कर सकते हैं distance कितनी रखनी है आपको letters से वो आप यहां से चुन सकते हैं text effects वाले option पर यहां उपर जाकर के भी आपको reflection और glow का option मिल जाएगा पर अगर आपको soft ages और 3D format चाहिए तो वो आप यहां अंदर से उस पर जा सकते हैं अब हम देखते हैं reflection वाला option इसके लिए हम text को वापस normal कर देते हैं यह देखिए यहां पर reflection variations दिये हैं यह कुछ presets हैं इसमें से आप जो चाहें वो चुन सकते हैं अगर आपको और options चाहिए हो तो आप नीचे reflection options पर जाकर देख सकते हैं इसी तरह से glow पर जाएंगे तो भी आपको यहां पर कई सारे glow variations मिलेंगे जो आप यहां से सीधे चुन सकते हैं यहां पर अलग-अलग colors भी दिये हुए हैं अगर आपको और glow colors चाहिए तो वो आप यहां से चुन सकते हैं और glow के और options के लिए आप glow options पर जाकर के click कर देए यदि आप किसी particular text को highlight करना चाहते हैं तो उसके लिए text highlight color option में जाएंगे आप text को जिस color में highlight करना चाहते हैं वो color choose करें अब जिस भी text को highlight करना हो उस पर mouse drag करें तो यह देखिए उतना पार्ट highlight हो गया है अब अगर इसे वापस normal condition में लाना है तो वापस text highlight color option में जाकर no color option पर click करें और दोबारा highlighted text पर mouse drag करें यह देखिए highlighted text normal हो गया है अब एक बार फिर text highlight color option में जाकर stop highlighting पर click करें तो यह option off हो जाएगा यदि आप किसी particular word sentence या paragraph को color करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले उस text को select करें आप font color में जाएं यहां से जो भी color आपको पसंद आए उस पर click करें यह देखिए यह font color change हो गया है अगर आपको इसमें जो colors नजर आ रहे हैं इनके अलावा कोई और colors चाहिए हो तो आप more colors पर click करके यहां से और जैसा color चाहिए हो वो चुन सकते हैं gradient में आपको अलग-अलग light variations और dark variations मिल जाएंगे अगर आप यह चुनना चाहें तो यह भी चुन सकते हैं इसको normal करने के लिए automatic पर click कर दें यदि आप internet से कोई data copy करके word मिलाएं हैं जिस पर की अलग-अलग तरह की formatting हो या फिर आपने किसी paragraph पर formatting की हो जैसे कि हम इस पहले paragraph पर कुछ formatting कर रहे हैं यह हमने text को italic कर दिया है, underline भी कर दिया है, इस तरह से हमने इस पर अलग-अलग तरह की formatting कर दी है अब अगर हम इसको normal condition में लाना चाहते हैं तो इसके लिए पहले इस paragraph को select कर लेंगे और इसके बाद clear all formatting option पर click करेंगे यह देखे, click करते ही इस paragraph पर जितनी भी तरह की formatting की गई थी वो सब हट गई है अब यह जो उपर का paragraph जो हमने select किया था वो बिलकुल normal style में आ गया है जबकि नीचे के paragraph जो है इसमें भी कुछ formatting की गई थी इनकी भी अगर formatting हटानी हो तो इनको भी select करके clear all formatting पर click कर देंगे तो यह देखे यह भी normal style में आ गया है यदि आपने कोई text type कर लिया है और type करने के बाद आपको matter के सभी words capital letters में चाहिएं या फिर आप चाहते हैं कि हर word का पहला letter capital हो या फिर सारे letters small letters के रूप में नजर आएं तो ऐसा करने के लिए हमें change case option का उप्योग करना होगा इसमें सबसे पहला option होता है sentence case का जो कि by default word में पहले से ही selected होता है जैसे जब भी आप किसी sentence का पहला word type करेंगे तो उस word का पहला letter automatically capital letter में convert हो जाता है जैसे हमने लिखा hello friends अब यह हमने hello में h छोटा लिखा है पर जैसे ही हम space देंगे अपने आप यह h capital हो जाएगा यह जैसे हमने space दी h capital हो गया यह अगले sentence में भी जैसे हमने space दिया how लिखने के बाद तो how का h capital हो गया अब अगर हमें किसी text के सभी letters को small letter में convert करना है तो उसे select करके change case option में जाएगे और यहां से lower case option चुनेंगे यह देखिए option चुनते ही selected matter के सारे words small letters में convert हो गए अगर हमें इसी matter के सभी letters को capital letter में convert करना है तो change case में जाकर के upper case option चुनेंगे अब यह देखिए यह सारे के सारे letters capital letters में convert हो गए हैं अब अगर हम चाहते है selected matter में हर word का पहला letter capital हो तो हम change case option में capitalize each word option चुनेंगे अब यह देखिए paragraph में हर word का पहला letter capital letters में convert हो गया है ऐसा हम prior titles में करते हैं जैसे कि हमारा यह जो उपर title है उसके भी हर word को हम capital letter में convert करना चाहते हैं तो change case option में हम चुनेंगे capitalize each word option अब यह देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हर word का पहला letter capital है change case option के अंतरगर्द सबसे last जो सब option है वो है toggle case अगर आप matter को select करके toggle case option चुनते हैं तो आपके matter में आपने जो भी case पहले चुना हुआ है उसको यह उल्टा कर देगा उधारन के लिए title में हमने capitalize each word case का उपयोग किया है जिसमें हर word का पहला letter capital है इस पे हम अगर toggle case यूज करेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा यानि हर word का पहला letter small हो जाएगा और small letters capital हो जाएगे यह देखिए इस तरह से अब यह जो नीचे sentences हैं इन में से एक sentence पर हमने uppercase sub option का उपयोग कर लिया है यानि यह सारे letters capital हो गए हैं और दूसरे sentence पर हमने lowercase use किया है यानि यह सारे letters small हो गए हैं अब इन पर अगर हम toggle case use करेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा uppercase lowercase में convert हो जाएगा और lowercase uppercase में यह देखिए इस तरह से तो इस तरह से आप change case option का स्तमाल करके letters को capital में या small में अलग-अलग style में change कर सकते हैं यदि आप अपने document में कोई matter point wise लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आप bullets option का उपयोग कर सकते हैं bullets insert करने के लिए home tab में paragraph block में जाकर bullets option पर click करें bullets insert हो गई हैं अब जैसे जैसे point लिखने के बाद आप enter key press करेंगे automatically bullets insert होती जाएंगी यदि आपको bullets style change करना हो तो उसके लिए bullets के पास दिख रहे drop down arrow पर click करें यहां आपको अलग-अलग style के bullets नजर आएंगी इसमें से जो भी आपको पसंद आए उस पर click करें यह देखिए bullet style change हो गई है यदि bullets की जगह आप number style चाहते हैं तो bullets option के पास ही numbering option है उस पर click करें यह देखिए जो points हमने लिखे थे अब उनके आगे number आ गए हैं और अब जब point लिखने के बाद आप enter press करेंगे तो आगे number ही आएगा यदि number भी आपको अलग-अलग style में चाहिए तो यह यहां दिख रहे drop down arrow पर click करें और यहां से जो भी style आपको चाहिए उस पर आप click कर सकते हैं और यहां से जिस भी style में sub point चाहिए उस पर click करें यहां से आपको इस भी style चुन लें अब यहां पर अगर आपको sub point देना है तो उसके लिए tap की press करें यह यहां पर sub points आना शुरू हो जाएंगे जो भी आपका point हो वो आप लिखते जाएं और enter की press करते जाएं तो यह sub points आते जाएंगे अगर आपको किसी और जगह पर sub points चाहिए हो तो वहां पर जाकर के click करें जैसे हमको file tab में sub points चाहिए तो file tab के आगे हम click करेंगे और उसके बाद enter की press करेंगे अभी यहां पर दूसरा number आया है पर जैसे ही हम tab की press करेंगे यहां पर sub points चालू हो जाएंगे जब आपको वापस main point पर आना हो तब shift और tab keys को एक साथ press करें यह देखे हम main point पर आ गए हैं पर हमारा जो अगला point था home tab वो तीसरे number पर चला गया है हम चाहते हैं कि वो वापस दूसरे number पर आ जाए तो उसके लिए delete key press करें यह देखे वापस हमारे numbers सही हो गए हैं अब अगर आपको यह bullets या numbers हटाने हो तो उसके लिए आप इस पूरे text को select करें और इसके बाद अगर आपने numbers दिये हैं तो numbering पर जाकर और अगर bullets दी हो तो bullets पर जाकर के none वाले option पर click कर दें यह देखे सारे numbers यहां से हट गए हैं कई बार हमने पहले से matter लिखा होता है और हमको बाद में bullets देना होती हैं या फिर number देना होते हैं जैसे यहां पर यह हमारे सारे points लिखे हुए हैं और अब हमको इन में numbering करना है तो उसके लिए हम पूरे matter को select कर लेंगे जिस पर हमको numbering करना है या bullets देना हो और उसके बाद bullets देनी हो तो bullets पर जाके click करेंगे और अगर numbers देना हो तो numbering पर जाकर के click करेंगे यह देखिए यह numbers आ गए by default ms word में left alignment set होता है यानि जब भी आप इसमें कुछ type करेंगे तो text left से right की तरफ type होगा इस तरह से लेकिन यदि आपको कोई heading लिखना हो तो heading हमेशा page के center में लिखी जाती है center alignment के लिए home tab के paragraph block में जाकर align center option पर click करें अब यह देखिए cursor बीच में ही है जो भी आप type करेंगे वो बीच में ही type होगा एक बात का ध्यान रखें कि या तो आप text type करने से पहले जो alignment चाहिए वो select कर लें या फिर अगर आपने text पहले से type करके रखा हो तो उसे select करके आप alignment बदल सकते हैं अब यहां पर left alignment on है तो आपका cursor left side पर ही रहेगा पर किसी letter या application को type करते समय आपको date right side में अगर चाहिए तो text right से left की तरफ type हो उसके लिए right alignment पर click करें अब यह देखिए cursor right hand side पर आगया है अब यहां पर आप date डाल दें alignment में अगला जो option है वो है justify का इसको समझने के लिए हम यहां पर एक paragraph को copy करके ले आते हैं अब यहां पर देखिए चुकि यह text left alignment में है इसलिए left side में हर letter एक सीध में है पर right side में कोई line छोटी है तो कोई line बड़ी है अगर हम इसे दोनों तरफ से equal करना चाहते हैं यानि हम चाहते हैं कि left और right दोनों side से lines एक सीध में हो तो उसके लिए हम पूरे text को select करके justify option पर click करेंगे अब यह देखिए यहां पर अब paragraph की last line छोड़ करके बाकी जो lines हैं वो दोनों तरफ से equal हैं इस तरह से आप alignment option का उप्योग करके अपने document को व्यवस्थित रूप से लिख सकते हैं यदि आप किसी paragraph में लिखी lines में या दो paragraph के बीच जो space है उसे बढ़ाना या कम करना चाहते हैं तो home tab में paragraph block में line और paragraph spacing option की सहायता से ये काम कर सकते हैं जिस paragraph की lines में space बढ़ाना या कम करना हो उस paragraph पर कहीं भी क्लिक करें और फिर line और paragraph spacing option में जाकर जितनी space आपको चाहिए वो choose करें प्रिव्यू में नीचे आप देख सकते हैं कितना space बढ़ रहा है या घट रहा है इसमें से आपको जो भी line spacing option ठीक लगे उस पर आप क्लिक कर सकते हैं अभी हमने एक paragraph में लिखी lines के बीच में space बढ़ाया इसी तरह किसी भी paragraph के पहले या बाद की space कम या ज्यादा करने के लिए भी आप in options का उप्योग कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आप वो paragraph चुन लें जिसके पहले या बाद में आपको space देना हो या हटाना हो अभी जैसे यहाँ पर हमने दूसरा paragraph चुना है फिल हाल paragraphs के बीच में हमने कोई space नहीं दिया हुआ है अब हम चाहते हैं कि इस दूसरे paragraph के पहले space आ जाए उसके लिए हम line and paragraph spacing option पर आ गए अब यहाँ पर नीचे दो options मिलते हैं add space before paragraph और add space after paragraph यह देखिए जिस भी option पर हम mouse ले जाते हैं वो हमको नीचे document पर दिखाई देने लगता है अगर हम हमारे दूसरे paragraph के पहले space चाहते हैं तो add space before paragraph पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि पहले और दूसरे paragraph के बीच में space बढ़ गया है अगर आप दूसरे और तीसरे paragraph के बीच में space चाहते हैं तो add space after paragraph पर क्लिक करें यह देखिए यहां दिखाई दे रहा है कि दूसरे और तीसरे paragraph के बीच में space आ गया है अगर इस space को हटाना है तो वापस हम इसी option पर जाएंगे और paragraph के पहले वाली space हटाना हो तो remove space before paragraph पर क्लिक करेंगे और अगर paragraph के बाद वाली space हटाना हो तो remove space after paragraph पर क्लिक कर देंगे यह देखिए वापस से paragraphs के बीच के space हट गई है अभी आपने Line Spacing और Paragraph Spacing Options का यूज करना देखा यदि आप यही काम एक साथ पूरे डेटा पर करना चाहते हैं तो पहले पूरा डेटा सेलेक कर लें और फिर इन Options का यूज करें Paragraph Block के Corner पर एक छूटा सा Arrow है इस पर क्लिक करने पर आपको Paragraph Settings के वो सभी Options मिल जाएंगे जो हमने अभी तक सीखे हैं यहां Drop Down Arrow पर क्लिक करने पर आपको Left Alignment, Center Alignment, Right Alignment, Justified यह सारे की सारे Alignments जो कि Paragraph Block में दिखाई देते हैं वो यहां पर मिल जाते हैं अब दूसरा Option है Indentation का Paragraph Block में Indentation के लिए यहां पर Options दिये हुए हैं और वो आप यहां से भी Change कर सकते हैं Indentation Change करने पर Paragraph में क्या अंतर आएगा वो आप नीचे यहां Preview में देख सकते हैं आप Left में Paragraph कहां से Start करना चाहते हैं Right में Paragraph कहां तक Type हो यह आप Indentation की सहता से Set कर सकते हैं जैसे यहां पर अभी Left और Right में यह Zero है तो हमारा जो Document है वो इस तरह से नजर आ रहा है यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि आपने जिस Paragraph पर क्लिक करके रखा हुआ है या जो Paragraph आपने Select कर रखे हैं उन पर ही यह Option अप्लाए होगा हम पहले तो Left में Indentation बढ़ा रहे हैं तो यह देखिए यह Paragraph खसकता जा रहा है अब हम अगर Right में Indentation बढ़ाते हैं तो Right से भी यह Space बढ़ती जाएगी और हम इसको अगर अप्लाए करना चाहते हैं तो उसके लिए हम OK पर क्लिक कर देंगे यह देखिए OK पर क्लिक करते ही हमारा यह Paragraph है वो जो भी Indentation हमने Set किया था उसके मताबिक Change हो गया है हम इसको वापस Normal कर देते हैं आपने Book में Newspapers इत्यादी में देखा होगा कि पहली Line थोड़ा आगे से शुरू होती है अगर आप भी Paragraph की पहली Line थोड़ा आगे से शुरू करना चाहते हैं तो Special में First Line चुनिए यह देखे प्रिव्यू में आप देख सकते हैं कि पहली Line जो है वो थोड़ा सा आगे से शुरू हो रही है और दूसरी Line वापस बाकी के Paragraph से मिलती हुई है इसे में दूसरा Option है Hanging अगर आप चाहते हैं कि पहली Line तो जहां से बाकी Line शुरू हो रही है वहीं से हो पर बाकी की सभी Lines थोड़ा आगे से शुरू हो तो उसके लिए Hanging Option का उप्यो किया जा सकता है इसको Apply करने के लिए यह Option सेलेक करके OK पर क्लिक करें यह देखिए अब हमारा जो पहला Paragraph है जो हमने चुना था उसकी पहली Line तो अपनी जगे से शुरू हो रही है पर बाकी सारी जो Lines है वो थोड़ा आगे से शुरू हो रही है इसको हम वापस Normal कर देते हैं और यह जो हम Changes कर रहे हैं Special Option में जाकर के मतलब हम पहली Lines कितनी आगे से शुरू करना चाहते हैं या बाकी के Lines कितनी आगे से शुरू करना चाहते हैं वो हम By में जाकर के चुन सकते हैं यहां से आप उस Distance को घटा या बढ़ा सकते हैं आगे Option मिलता है Spacing का यह Before और After के Option से आप Paragraphs के बीच की जो दूरी है उसको घटा या बढ़ा सकते हैं और Line Spacing में जाकर के आप दो Lines के बीच की दूरी को घटा या बढ़ा सकते हैं यह Option आपको यहां Line and Paragraph Spacing Option में मिल जाता है यहां से Paragraph सेटिंग का फायदा यह है कि आप एक ही बार में Paragraph में जो भी सेटिंग करना चाहते हैं वो कर लें और उसके बाद OK पर क्लिक कर दें जिससे कि जो जो भी चिंजिस आपने किये वो एक साथ आपको उस Paragraph पे नजर आ जाएंगे हो जाएगा चलिए गुदारन से हम इसे समझ लेते हैं हमने इस वर्ट फाइल के ऊपर के हिस्से में कुछ टेक्स लिखकर उसकी फॉर्मेटिंग की हुई है और नीचे के हिस्से में बिना फॉर्मेटिंग किया हुआ टेक्स लिखा है सबसे पहले हम उपर वाली लाइन जो की हिंदी में लिखी हुई है उसके फॉर्मेटिंग कॉपी करते हैं उसके लिए हम चाहें तो उसका एक लेटर या एक वर्ट या फिर पूरी लाइन भी सिलेक कर सकते हैं हमने यह वर्ट सिलेक कर लिया है अब इसका फॉर्मेट कॉपी करने के लिए होम टैप के अंतरगर दिख रहे फॉर्मेट पेंटर आप्शन पर क्लिक करेंगे अब नीचे वाली सेक्शन में जिस भी लाइन को वो सेम फॉर्मेट देना है उसे सिलेक करें यह देखिए हमने जिस लाइन को सिलेक किया था उस पर उपर वाला फॉर्मेट कॉपी हो गया है आईए अब हम आपको फॉर्मेट पेंटर के लिए शॉटकट की बता देते हैं फॉर्मेट कॉपी करने के लिए हमने यह संटन सिलेक कर लिया है और अब उसके बाद Ctrl, Shift और C keys press करेंगे इससे ये format copy हो जाएगा अब नीचे वाली लाइन को select करके Ctrl, Shift, V प्रेस करें यह देखिए दोनों लाइन्स के format same हो गए हैं अब यदि आपको पूरे paragraph की formatting same करना हो तो उसके लिए जिस paragraph की formatting चाहिए उससे select करें और select करने के लिए paragraph में कहीं भी तीन बार जल्दी से click करें और फिर format penter पर click करें अब जिस paragraph पर ये formatting करनी हैं उससे select करें यह देखिए उसकी formatting change हो गई है पर इस paragraph में format penter पर जो अलग type की formatting थी याने जो font color अलग था वो copy नहीं हुआ है इसके लिए इस word को select करके आपको format penter का उपयोग दोबारा करना पड़ेगा उपरवली section में आप देख सकते हैं कि last की तीन lines पर bullets लगे हुए हैं और text को bold कर रखा है यह format अगर हमको नीचे चाहिए तो उसके लिए किसी एक line या इस पूरे matter को select करें और format penter पर click करें अब यहां नीचे इन तीनों लाइन पर हमको bullets चाहिए उसके लिए इन्हें select करें यह देखिए इनकी formatting भी अब उपर वाले section की तरह हो गई है इसमें bullets भी आ गए हैं और text bold हो गया है अब हम अगर किसी और जगह पर format penter का उप्योग करना चाहते हैं तो नहीं कर सकते हैं वापस उसको use करने के लिए आपको फिर से format penter पर click करके और वही प्रक्रिया धोरानी होगी पर इसका एक और तरीका है आप चाहें तो format penter को अलग-अलग जगह कई बार use कर सकते हैं पर उसके लिए आपको format penter पर double click करना होगा यह हमारा नीचे का section में जो हमने अभी changes किये थे जो formatting की थी हम उसको हटा रहे हैं और यहां पर हम करके देखते हैं कि किस तरह से हम format penter का उपयोग एक से ज्यादा बार कर सकते हैं यह वाली formatting हमको चाहिए तो हमने इस line को select कर लिया है अब हम format penter पर double click करेंगे double click करने के बाद इसका उपयोग कितनी भी बार किया जा सकता है अब यह हमने पहली line पर इस formatting को copy किया यह देखिए यह उपर वाली formatting इस line पर आ गई है और इसके बाद भी format penter वाला option हमारा अभी भी selected है तो अब अगर हम दूसरी line को भी वैसा करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं तीसरी line को हमको अगर वैसी formatting में लाना है तो वो भी हम कर सकते हैं और भी जितनी बार चाहें आप इसका उपयोग कर सकते हैं रभी भी format penter option चालू है तो इसको cancel करने के लिए skip की दबानी होगी अब देखिए format penter वाला जो option है वो off हो गया है Microsoft Word 2016 में picture insert करने के लिए menu bar में दिख रहे insert tab पर क्लिक करें अब उसके ribbon में दिख रहे options में से pictures पर क्लिक करें अब जिस भी location पर आपने pictures रखी हुई हैं उस location पर जाएं और वहां से उसे select कर लें हमारी जो picture है वो इस picture folder में है जो picture आपको चाहिए उसको select करें और insert पर ग्लिक करें ये देखिए picture insert हो गई है आप देखेंगे जैसे ही picture insert हुई उपर menu bar में अपने आप format option खुल गया है इस option के ribbon में दिख रहे अन्य features के बारे में हम आपको अगली कुछ videos में बताएंगे अभी हम picture को resize करके दिखते हैं picture को select करने के बाद जब हम उसके corners या edges पर mouse ले जाते हैं तो arrow का shape change होकर वो double sided arrow जैसा दिखने लगता है picture के corner पर mouse ले जाकर उसे press करके अंदर की तरफ ड्रैक करें ये देखे picture छोटी हो गई है इसी तरह आप picture को अपने नुसार कोई भी size दे सकते हैं हम इसे drag करके बाहर की तरफ लेते हैं तो ये देखिए ये पड़ी हो गई है इसके अलावा आप चाहें तो ribbon की साहता से भी image को छोटाया बढ़ा कर सकते हैं यहाँ पर format option के ribbon में last में आपको size option दिखाई पड़ेगा यहाँ से आप image की height मतलब लंबाई और width मतलब चोड़ाई को घटाया बढ़ा सकते हैं upward arrows से height और width बढ़ेगी और downward arrows से height और width कम होगी यहाँ पर आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि यहाँ पर जब आप height बढ़ाएंगे तो width भी उसकी अपने आप बढ़ेगी या width बढ़ाएंगे तो height भी अपने आप बढ़ती जाएगी पर अगर आपको किसी picture में केवल height ही बढ़ानी है अगर आपको चोड़ाई बढ़ानी है तो उसके लिए vertical line के बीच में जो circle बना हुआ है उस पर mouse click करके उसे right में बढ़ाएं तो यह देखिए इसकी चोड़ाई बढ़ गई है इसी तरह से आप चोड़ाई कम भी कर सकते हैं अगर आपको इसकी height यानि लंबाई बढ़ानी हो तो उसके लिए horizontal line पर बीच में जो circle है उस पर click करके उसे नीचे की तरफ drag करें तो यह देखिए लंबाई बढ़ जाएगी इस तरह से आप picture को resize कर सकते हैं इनी दो options के पास आपको crop button दिखेगा उसी पर नीचे एक drop down arrow है हम उस पर click करते हैं open हुए drop down menu में से crop select करें उसे click करने पर यह देखिए image के edges पर black color का selection हो गया है अब आपको image को जैसे crop करना है मतलब काटना है mouse से click करके वहां तक drag कीजिए जितना पार्ट आपको काट कर हटाना है उतने पार्ट को select करके और फिर बाहर click कर दें हम picture को वापस पहले वाली स्थिति में ला रहे हैं crop के drop down menu में कुछ और options हैं जैसे crop to shape यह देखिए जैसे ही हम इस option पर गए यह इधर यहां पर कई सारे shapes की list open हो गई है अब इस में से हम जो भी shape चुनेंगे हमारी यह picture उस shape के अंदर आ जाएगी यह देखिए वो shape चुनते ही हमारी जो selected image थी वो चुने हुए shape के अंदर आ गई है अब हम इस picture को वापस normal position में ले आते हैं अब हम आपको crop option के अंतरगत aspect ratio वाले option के बारे में भी बता देते हैं इसके अंतरगत जो picture crop होगी वो यहां पर जो list खुली है उसके हिसाब से होगी जैसे अगर आप 1 is to 1 ratio चुनते हैं तो picture square आएगी याने उसकी लंबाई और चोड़ाई समान होगी यह देखिए इस तरह से और अगर हम picture को portrait size में चाहते हैं तो उसके लिए यह अलग-अलग ratios दिये हुए हैं इन में से आप कोई भी चुन सकते हैं जैसे हमने 2 is to 3 लिया यह देखिए picture portrait style में आई है याने यह vertical है अगर यह picture आप horizontal style में चाहते हैं तो उसके लिए हम चुन लेंगे landscape landscape में भी हमारे पास अलग-अलग ratios हैं इसमें से जो ratio आप चाहें वो चुन सकते हैं हम चुन रहे हैं 3 is to 2 तो यह देखिए landscape style में यह picture crop हो गई है अब हम आपको अगला option बता देते हैं picture को rotate करना यहाँ पर देखिए जब आप picture को select करते हैं तो उपर आपको एक round shape का arrow नजर आ रहा होगा इस पर click करके आप picture को clockwise या anti-clockwise घुमा सकते हैं picture को rotate करने के लिए format option के तहट ribbon में भी आपको एक option मिलता है इसकी मदद से भी आप picture को rotate कर सकते हैं पर इसकी मदद से जब आप picture rotate करेंगे तो वो 90 degree के angle से होगी तैसे हमने drop down menu पर जब click किया तो यह सी दे right side में 90 degree के angle पर rotate हो गए उसी तरह से अगर आपको picture को left में 90 degree के angle पर rotate करना हो तो आप वो भी कर सकते हैं इसको rotate करने के लिए हमने आपको तरीका बता दिया है वो आप drag कर के कर सकते हैं इस word document में हमने पहले से ही एक image डाल रखी है image में editing करने के लिए हम इस image को select करेंगे image select करते ही उपर menu बार में format tab दिखाई दे रहा है हम इस पर click करेंगे आज इस वीडियो में हम आपको format tab के adjust block के सब ही options के बारे में बताएंगे सबसे पहला option है remove background इस पर click करें इस पर click करते ही image का color कुछ इस तरह का हो जाएगा और एक अलग menu open हो जाएगा जिसमें आपको कुछ और options दिखेंगे इन में से सबसे पहला option है mark areas to keep मतलब उन areas पर click केजिए जिनें आप image में रखना चाहते हैं हम उन areas पर click करते हैं और अब इसको drag करते हुए वो वो area आप लेते जाएं जो आप रखना चाहते हैं यह हमने area select कर लिया है अब हम enterprise करेंगे यह देखिए जो areas हमने mark किये थे उनके अलावा image के दूसरे सभी parts रिमूव हो गए हैं अब हम यह change हटा देते हैं और दूसरा option देखते हैं जिस तरह से हमने इस option का उप्योग किया इसी तरह से आप दूसरे options का उप्योग भी कर सकते हैं अगला option है corrections जब हम इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने पर एक menu open होता है इसमें आपको यही image अलग-अलग color format के साथ दिखाई पड़ेगी जिन में sharpness और brightness कम या ज्यादा होगी हम जिस भी image पर mouse ले जाएंगे image में वो changes आपको दिखाई देंगे अब हम इसमें से किसी भी एक image पर क्लिक करते हैं यह हमने इस image पर क्लिक किया देखिए यह image चेंज होके ऐसी हो गई है अब हम दोबारा corrections option पर क्लिक करके आपको कुछ और options के बारे में बता देते हैं इसी menu में नीचे की तरफ आपको picture corrections options दिखेगा इस पर क्लिक करें क्लिक करते ही right side में एक menu open होगा इसमें भी picture formatting के options आपको मिलेंगे जैसे sharpness के लिए preset option भी है जैसे की उपर वाले menu में थे और उसी के नीचे slider है जिसकी सहायता से भी आप sharpness कम या ज्यादा कर सकते हैं उसी तरह आप brightness भी set कर सकते हैं अब हम आपको edges block के अने options के बारे में बताते हैं color option की सहायता से आप image को अलग-अलग color दे सकते हैं यह देखिए जिस भी option पर हम mouse ले जा रहे हैं image का color वैसा हो रहा है आपको जो भी color set करना हो उस पर click कर दें आपको इसे menu में नीचे भी तीन options दिखेंगे इनमें पहला option है more variation जिस पर mouse ले जाते ही color की list दिख जाएगी इसमें से आप चाहें तो अलग-अलग color चुन सकते हैं उसके नीचे है set transparent color जिसके सहायता से आप image के background को transparent कर सकते हैं पर एक बात का ध्यान रखें इस option के सहायता से सभी images का background transparent नहीं होता है हम इस पर click कर रहे हैं और अब हम इस picture पर click कर रहे हैं पर यहाँ पर देखिए इससे कोई फरक नहीं पड़ा है हम दूसरे picture पर यह करके देखते हैं पहले हम एक नई picture insert कर लेते हैं यह हमने नई picture insert की अब इसमें हम इस option का उप्योग करके देखते हैं set transparent color हमने चुना और अब जहां पर भी हम click करेंगे वहां से वो color हट जाएगा अब इस पूरी पिक्छर में जहां जहां पर black था वो देखिए वो सब हट गया है यह transparent हो गया है अब हमको अगर किसी और color पर यह करना है तो वापस से हम set transparent color choose करेंगे माली जे blue हमको हटाना है तो ये हमने blue पर click कर दिया तो ये देखिए blue transparent हो गया है और पुराना वाला जो black था वो अपने आप वापस आ गया है इसको हमने वापस normal कर दिया है सबसे last में picture color options हैं इस पर click करते ही right side में वही menu open होगा जो पहले हुआ था इसमें नीचे की तरफ आपको picture color वाले options दिखेंगे यहां से आप image के लिए कोई भी पसंदीता color चुन सकते हैं यहां predefined options के अलावा sliders भी दे रखे हैं जिनकी सायता से आप image में अपने अनुसार color change कर सकते हैं यहां पर नीचे आपको crop का option मिलता है यह option आपको size block में यहां पर उपर भी मिलता है जो हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और adjust block के दूसरे options देखते हैं image वैसा effect शो कर रहा है आपको जो भी effect set करना हो उस पर click कर दें इसे menu में नीचे की तरफ आपको artistic effects options दिखेगा जिसकी सायता से आप और भी effects image में डाल सकते हैं हम इस पर click कर रहे हैं click करते ही right side में ये menu open हुआ है इसमें से हम artistic effects के सामने दिख रहे arrow पर click करेंगे उस पर click करते ही एक sub option हमें दिखाई देगा हम उसके सामने दिख रहे box के drop down arrow पर click करेंगे उस पर क्लिक करते ही एक menu open होगा जिसमें से आप कोई भी effect चुन सकते हैं यहां नीचे दो sliders है उपर है transparency इस slider की सहायता से आप picture की transparency को कम्याज ज्यादा कर सकते हैं और उसके नीचे है pressure पिक्चर को वापस normal करने के लिए reset पर क्लिक कर दें चलिए अब हम आपको image को compress करके बताते हैं compress pictures हमें तब काम आता है जब हमें emails में बड़ी files भेजनी हो और वो file size ज्यादा होने के कारण ditch नहीं होती है compress pictures की सहायता से आप image की file size कम कर सकते हैं इससे image के dimension या quality पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा यानि image वैसी की वैसी दिखेगी image को select करने के बाद इस option पर क्लिक करें यह देखिए एक window open हुई है इसमें कई options हैं पहला है apply only to this picture जो की by default selected है मतलब केवल एक picture compress होगी दूसरा है delete cropped areas of picture यह भी पहले से ही selected है इसका मतलब यह कि यदि आप picture को crop करते हैं तो यह option crop किये गए area को हटा कर picture को compress करेगा उसके नीचे जो option selected है वो है use document resolution मतलब जो document का file size है वो वैसा का वैसा रहेगा और यदि आप email भेजने के लिए document की file size को compress करना चाहते हैं तो इसके उपर वाला option मतलब email select कर सकते हैं इतना करने के बाद okay पर क्लिक कर दें इस तरह आप picture का size compress कर सकते हैं compress pictures के बाद next option है change picture जिसके साहता से आप picture बदल सकते हैं इस option को क्लिक करने पर एक window open होगी जिसके साहता से आप अपने computer से या फिर online कोई भी picture select कर सकते हैं हम आपको computer से picture insert करना तो बता ही चुके हैं इस option की साहता से हम online picture insert करना भी सीख लेते हैं हम यहाँ पर दिख रहे बिंग image search option पर क्लिक करते हैं उस पर क्लिक करते हैं कुछ categories आपको दिखाई पड़ेंगी आप यहाँ से भी आपकी इच्छा नुसार category चुन सकते हैं चुकि हमें cartoon वाले खरगोश का photo यहाँ डालना है तो हम यहाँ type करते हैं rabbit इतना type करते ही देखिए यहाँ drop down menu में कुछ options दिखाई पड़ रहे हैं इसमें से हम rabbit cartoon चुनते हैं यह देखिए इस पर click करते ही यहाँ पर काफी सारी images दिखाई देने लगी हैं अब इसमें से जो भी image चाहिए उस पर click करें और फिर insert पर click करें insert पर click करते ही पुरानी image नई वाली image से replace हो जाएगी याने पुरानी image यहाँ से चली गई और यह नई यहाँ पर आ गई है अब चली हम आपको last option के बारे में बता देते हैं उसके लिए हम इस image में कोई भी effect दे देते हैं जैसे हमने यह effect दिया है अब यदि हम इस effect को या किसी भी effect या color को या फिर editing को image से हटाना चाहते हैं और चाहते हैं कि हमें वही original image मिल जाए तो हम इस image को select करेंगे और फिर reset picture के आगे दिख रहे drop down arrow पर click करेंगे उस पर click करते ही यहाँ पर दो options दिखाई पड़ेंगे reset picture और reset picture and size यदि आप केवल picture को reset करना चाहते हैं तो पहला option चुनिए और यदि picture को reset करने के साथ picture को original size में लाना चाहते हैं तो second option चुनिए यहाँ से हम पहला option चुन रहे हैं यह देखे उस पर click करते ही picture जैसी थी वैसी हो गई है इस word document में हमने पहले से ही कुछ text और एक image डाल रखी है image select करते ही देखे उपर menu bar में format tab दिखाई पड़ रहा है आज इस वीडियो में हम आपको format tab के arrange block के सभी options के बारे में बताएंगे सबसे पहला option है position इस option की सहता से आप image को word document में अलग-अलग positions में set कर सकते हैं इस पर click करें इस menu में आप देख सकते हैं text और image की अलग-अलग positions दे हुई हैं जैसे जैसे हम अलग-अलग position पर mouse ले जाते हैं preview में आप उसको देख सकते हैं अब इसमें से जो भी position आपको set करनी हो उस पर click कर दें अब हम देखते हैं अगला option wrap text यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि position वाले जो options होते हैं उसमें image जो है वो अपनी position बदलती है और जिस भी position में हम image को ले जाते हैं text उस हिसाब से adjust हो जाता है जबकि wrap text option में एक बार जहाँ पर हम image को set कर देते हैं image वही पर रहती है और बाकी options के अनुसार text अपनी जगह बदलता रहता है जैसे कि यहाँ पर पहला option है in line with text इसमें text की जो line है image उसी line के बराबर में होती है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि image के उपर भी matter आ गया है और जहाँ पर image है उसी line पर दाएं बाएं दोनों तरफ text है अब हम देखते हैं अगला option square इस option को select करने पर यह आप देख सकते हैं कि image के आसपास एक text जो है वो square form में है अब हम अगले option tight पर जाते हैं तो यह देखिए text तो image के आसपास दोनों तरफ है पर यह और ज्यादा close आ गया है square में जगा ज़्यादा चूटती है जबकि tight में text image के और पास आ जाता है through option अगर हम चुनते हैं तो image के बीच में अगर कहीं कोई जगह हो तो वहाँ पर भी text आ जाता है चूँकि हमारी image square है इसलिए वो यहाँ पर नहीं दिख रहा है top and bottom option चुनने पर image के ऊपर और नीचे दोनों तरफ text आ जाएगा और बीच में image आ जाएगी behind text option चुनने पर image text के पीछे चली जाएगी और अगर हम in front of text option चुनते हैं तो image text के आगे आ जाएगी यानि text पीछे चला जाएगा यह जो options अभी हमने आपको बताये यह option आपको image के पास एक छोटा सा square है यहाँ पर click करने पर भी मिल जाते हैं यह देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं square, tight, through, top and bottom यह सारे options यहाँ से आपको मिलते हैं आप चाहें तो उन्हें यहाँ से भी use कर सकते हैं जैसे हमने top and bottom पर click किया तो यह देखिए हमारा जो text है वो image के उपर और नीचे आ गया अब हम rep text के बाकी के option देखने के लिए वापस वहाँ चलते हैं अगला option है edit rep points इसकी सहायता से आप image को select करके और drag करके ऐसे points set कर सकते हैं जिससे text की position change हो सकती है ऐसा करने के लिए इस option पर click करें click करते ही image पर red color की outline आ गई है अब हम image के कोनों में से किसी को भी click करके drag कर सकते हैं हम mouse click करके जहां भी छोड़ेंगे text उतनी जगह छोड़कर अपने आप set हो जाएगा जहां तक हमने drag किया है उतनी जगह में कोई text नहीं है अब हम arrange block के अने options देखते हैं अगला option है bring forward इसकी सहायता से हम image में ये set कर सकते हैं कि कौन सी image आगे रहेगी इसके लिए हम एक और images document में insert कर देते हैं ये हमने एक और picture यहां पर insert कर ली है और ये जो picture है वो पुरानी वाली picture के ऊपर आ रही है अब अगर हम चाहते हैं कि खरगोश वाली जो picture है वो इस tortoise और hair वाली picture जो की हमने अभी डाली है उसके उपर दिखाई दे तो उसके लिए हम bring forward वाले option पर click करेंगे इस पर click करने पर जो पीछे वाली picture थी वो उपर आ गई है अभी हमने इस option का उप्योग दो images के लिए देखा अगर दो से ज्यादा images हों तो हम किसी image को आगे की तरफ कैसे लाएंगे ये देखने के लिए हम एक और picture यहाँ पर insert कर रहे हैं अभी देखिए तीन images यहाँ पर हैं अब मान लिजिए हम सबसे नीचे वाली जो image है उसको उपर लाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमने उसको select किया और अब bring forward option के drop down arrow पर click करके bring to front option को select करेंगे यह देखिए यह image सबसे आगे आगे है इसी तरह से यदि किसी image को पीछे की तरफ भेजना हो तो उस image को select करके send backward option पर click करें तो यह देखिए अब यह जो image है वो इस image के पीछे चली गई है उसके नीचे option है selection pan इस option के साहता से हम सभी images का order और visibility set कर सकते हैं उसके लिए इस पर click करें यहाँ पर आप देख सकते हैं picture 1 सबसे उपर है उसके नीचे है picture 2 और सबसे नीचे है picture 3 अब यदि हम picture 2 को click करके नीचे drag करेंगे तो वो picture 3 के नीचे आ गई है यह देखिए आप preview में देख सकते हैं पिक्चर सबसे पीछे चली गई है अब अगर हमको picture 1 को सबसे नीचे लाना हो तो यह उसको track करके हम नीचे ले आए तो आप यह देखिए picture 1 जो है यह सबसे नीचे चली गई है इन pictures के सामने यह आख के जैसा निशान दिख रहा है अगर आप उस पर click करेंगे तो वो निशान हट जाएगा और document में से picture भी हट जाएगी उसकी जगए एक straight line वहाँ पर आ गई है अगर हम उस पर वापस click करेंगे तो picture वापस आ जाएगी अब हमने यहां से बाकि सारी images हटा दी है एक image रखी है अब हम देखते हैं अगला option उसके लिए हमने image को select कर लिया है और अगला option है align objects इस option के सायता से आप image को document में एक predefined position पर set कर सकते हैं इसके लिए इस option पर click करें यहां पर देखिए बहुत सारे options हैं जैसे align left, align center, align top, इत्यादी इसमें से आप align के जिस भी option पर click करेंगे image उसी तरह से align हो जाएगी जैसे हमने align left पर click किया तो यह देखिए image page के left side में shift हो गई है अब यदि हम align middle पर click करते हैं तो image left side में ही page के middle में shift हो जाएगी इसी तरह से इस menu में नीचे कुछ और options हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको format tab के picture styles block के सभी options के बारे में बताएंगे सबसे पहला option है borders यहाँ पर अलग-अलग तरह की borders दे रखी हैं यह देखिए हम इन में से जिस भी border पर mouse ले जा रहे हैं image पर वैसी border दिख रही है यहाँ पर आप एक drop down arrow देख रहे हैं इसे click करने पर एक drop down menu उपन होगा यह देखिए यहाँ borders के कुछ और भी styles मिलेंगे इन में से जिस भी border पर हम mouse ले जाएंगे image पर वैसी border दिखने लगीगी हम इन में से एक border पर click करके उसे select कर लेते हैं इनी के पास आपको दूसरे options दिखेंगे पहला है picture border इस option की सहायता से हम image की border का color change कर सकते हैं यहाँ पर आपको अलग-अलग colors दिखाई पड़ेंगे अब यहाँ देखिए हम जिस भी color पर mouse ले जा रहे हैं image पर वैसी color की border दिख रही है आप इन मेंसे जो भी color पसंद हो उस पर क्लिक करके उसको select कर सकते हैं इसी menu में नीचे आपको no outline option दिख रहा होगा यदि आप इसे select करेंगे तो image से border हट जाएगी यह देखिए यहाँ पर हम mouse ले गए तो यहाँ पर आपको image की border हटी हुई नजर आ रही है इस option के नीचे more outline colors option है इसे click करने पर colors का एक menu open होगा यहाँ से आप अपनी पसंद का कोई भी color चुन सकते हैं यह color choose किया और ok पर click किया तो यह देखिए जो color हमने चुना था border उस color की हो गई है चलि हम आपको picture border menu के दूसरे options भी बता देते हैं more outline colors के नीचे weight option है जब इस option पर आप mouse ले जाएंगे तो एक और menu open होगा इसमें आप देख सकते हैं काफी सारी lines दी गई हैं इनमें से आप जिस भी size की border चाहते हैं उस पर click कर दें यह देखिए हमने जिस size पर click किया था image की border उस size की हो गई है इसे में नीचे more lines option है इसे click करने पर right side में एक window open होगी यहां से आप अपने अनुसार भी border की चोड़ाई set कर सकते हैं यह width से आप border की जो width है यानी चोड़ाई है उसको बढ़ा और घटा सकते हैं हम इसको बढ़ा रहे हैं तो border में क्या अंतर आ रहा है वो यहाँ image की border पर नजर आ रहा है अब हम image पर लगी border की अलग-अलग styles देखेंगे उसके लिए picture border option पर click करें open हुए menu में last में option है dashes इस पर mouse ले जाने पर एक और menu open हो जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं काफी सारी lines दी गई है इन में से आप जिस भी तरह की border चाहते हैं उस पर click कर दें हमने जिस border पर click किया image की border उसे साब से बदल गई है यहां भी नीचे more lines option है इसे click करने पर right side में एक window open होगी यहां से आप अपने अनुसार border का type या style set कर सकते हैं picture border के बाद अगला option है picture effects इसके सायता से आप image पर अलग-अलग effects डाल सकते हैं उसके लिए picture effect पर click करें पहला option है preset इसके उपर mouse ले जाने पर एक और menu open होगा इसमें भी आपको बहुत सारे options दिखेंगे इन में से हम जिस पर भी mouse ले जाएंगे image पर वैसा effect आपको दिखने लगेगा अब आपको जो भी effect अच्छा लगे उस पर click करके उसे select कर लें यहाँ नीचे की तरफ 3D options दिये हुए हैं इस पर click करने पर right side में एक window open होगी यहाँ से आप अपने अनुसार 3D effects में changes कर सकते हैं picture को normal करने के लिए no presets के अंदर none पर click कर दें यह देखे अब picture पे सारे जो effects हमने दिये थे वो हट गए हैं अब picture effects के अन्य options हम देखते हैं preset के बाद दूसरा option है shadow इस पर mouse ले जाते ही एक और menu open होगा इसमें आप देख सकते हैं अलग-अलग blocks हैं outer, inner, इत्यादी इसमें से आप जिस भी shadow पर click करेंगे image पर वैसी shadow दिखाई देगी इसमें भी नीचे दिये shadow options की सहता से आप अपने अनुसार shadow set कर सकते हैं shadow के बाद reflection option है इससे आप अलग-अलग तरीके के reflection सिलेक्ट कर सकते हैं इसके बाद glow option है इससे image में glowing effect डाला जा सकता है जिस भी option पर हम mouse ले जा रहे हैं उसका effect picture पर दिखाई दे रहा है इसमें से आपको जो भी पसंद हो उस पर आप click करके उसे set कर सकते हैं अगला option है soft ages यह option तब काम आता है जब ages blur करनी हो इसमें भी हम यहाँ पर जो menu खुला है उसमें अलग-अलग style दी हुई हैं इसमें से जहां-जहां mouse ले जाएंगे वो हमको दिखाई देना लगेगा इसमें से आपको जो भी style चुननी हो वो click करके चुन लें अगला option है bevel इससे भी image की border के अलग-अलग patterns बनते हैं यह देखिए हम जिस भी option पर mouse ले जा रहे हैं border में changes उसे साबसे हो रहे हैं आपको जो भी option अच्छा लगे उसपर click करके उसे select कर लें picture effects का last option है 3D rotation इसमें अलग-अलग तरह के 3D rotations दे रखे हैं आपको image के लिए जैसा भी 3D rotation effect चाहिए उसपर click करके उसे select कर लें आगे बढ़ते हैं और picture styles में हम देखते हैं last option picture layout इस option पर click करने पर एक menu open होगा जिसमें अलग-अलग तरह के graphics हैं आप जो भी graphics select करेंगे वो image पर नजर आने लगेगा यहां हमने एक document पहले से बना रखा है और अब हम इसके front page को stylish look देना चाहते हैं जिसे कि हमारा document अच्छा दिखे उसके लिए ms word में insert tab में page block में option होता है cover page इसकी मदद से हम अपने document के लिए एक खुबसूरत cover page insert कर सकते हैं जैसे यहां पर हमने choose किया filigree इस पर click करते ही यह देखिए यह cover page आ गया है इस page में आप document का title, subtitle, company का नाम, address यह सब दे सकते हैं अगर आप चाहें तो इस cover page पर कोई picture भी insert कर सकते हैं वो picture आप अपने system में से जहां पर भी pictures हों वहां से browse करके ले सकते हैं उसके लिए आपको pictures पर click करना होगा और अगर आप चाहें तो online भी picture को ले सकते हैं हम online picture ले रहे हैं इसलिए हम यहां पर click करेंगे अब यहां Bing image search पर click करें आप यहां search bar में जिस भी तरह की picture चाहिए वो title डाल करके भी picture सेलेक कर सकते हैं हम यहां पर डाल रहे हैं MS word एंटर प्रेस करें इसमें से जो picture आपको ठीक लगे वो आप सेलेक कर सकते हैं और उसके बाद insert पर click कर दें यह हमने cover page पर picture insert कर दी है अब हम इसको zoom out करके देख लेते हैं कि cover page कैसा दिखेगा यह दिखे इस तरह से cover page नजर आएगा अब अगर आप इस cover page को save करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले इससे select कर लें इस पर जो भी text है image है उसको हमने सबको select कर लिया है और अब cover page पर click करें यहां आपको सबसे नीचे option मिलता है save selection to cover page gallery इस पर click कर दें अब यह जो dialogue box आया है इसमें इस file को जो भी आप नाम देना चाहते हैं वो नाम दे दें और अगर कोई description आपको देना है तो वो description दे दें और इसके बाद ok पर click कर दें यह cover page save हो गया है अब जब आप cover page पर click करेंगे तो यह देखिए यह आपको यहां पर नजर आ रहा है अब जब भी आपको यह cover page कहीं पर insert करना हो तो आप यहां पर click करके उसे insert कर सकते हैं अगर आपको और cover pages देखना हो तो more cover pages from office.com पर click करके आप उन्हें देख सकते हैं यह यहां पर आपको cover pages और नजर आ रहे हैं इन में से आपको यह cover page चुन सकते हैं हमने जो अभी cover page बनाया है वो यहां screen पर नजर आ रहा है इसको अगर यहां से हटाना हो तो remove current cover page पर click करें यह देखिए यहां से वो हट गया है और यहां से भी अगर आपको वो cover page हटाना हो delete करना हो तो उसके लिए उस पर right click करें और फिर organize and delete पर click कर दें जिस cover page को आपको delete करना है वो आपको यहां पर selected दिखेगा delete पर click करने पर एक dialogue box में फिर से पूछा जाएगा कि क्या आप selected building block रटाना चाहते हैं yes पर click कर दें और फिर इसे close कर दें अब जब आप वापस cover page पर click करेंगे तो यहां से आप पाएंगे कि वो cover page delete हो गया है cover page के बाद next option है blank page यदि हम दो pages या फिर दो paragraphs के बीच एक नया blank page डालना चाहते हैं तो उसके लिए जिस page या paragraph के बाद नया page चाहिए वहाँ पर click करके blank page option पर click करें अब यहां पर हमने दो pages के बीच में एक blank page इंसर्ट किया है blank page के बाद अगला option है page break यदि आप किसी document में लिखे text को किसी इस्थान से अलग करके अगले page पर ले जाना चाहते हैं तो जहां से आपको text अलग करना हो वहाँ पर click करें जैसे हमको ये last paragraph जो है वो अगले page पर ले जाना है तो जहां से इसको अलग करना है वहाँ पर हम click करेंगे और page break option पर click करेंगे ये देखे ऐसा करने पर last वाला जो paragraph है वो अगले page पर आ गया है जहां से हमने click किया था वहाँ से आगे का text अगले page पर आ गया है फाइल में table insert करने के लिए insert tab के tables block में जाकर table option पर click करें आपके सामने इस तरह से insert table का option आ जाएगा इसमें यदि आप एक square पर जाएंगे तो आपके पास एक row आ जाएगी और जैसे जैसे आप नीचे की और बढ़ेंगे तो rows बढ़ती जाएंगी और यदि आप left से right की और बढ़ेंगे तो columns बढ़ते जाएंगे ये देखे इस तरह से ये आपकी table तयार हो गई है जब आपको अपने मन चाही rows और columns मिल जाएं यानि आपके मन चाही table तयार हो जाए तो आप click कर दें ये देखिए table तयार हो गई है अब table insert करने का दूसरा तरीका देखते हैं table में जाकर insert table पर click करें insert table पर click करने पर एक window open होगी यहां आपको जितनी columns और rows चाहिए वो संख्या आप खुद डाल सकते हैं या फिर in points से घटाया बढ़ा सकते हैं यहां fixed column width में auto option selected होता है यदि आप column के width में change करना चाहते हैं तो वो आप यहां से कर सकते हैं कॉलम के width अगर आपने fix कर दी है तो वो उतनी ही रहेगी चाहे text उससे बढ़ा हो या छोटा हो पर अगर आप auto fit to contents option चुनते हैं तो इसमें जितना आपका content होगा उसके हिसाब से column की width सेट हो जाएगी इसे हम उदारण से समझ लेते हैं माली जी हम 4 columns और 4 rows की table चाहते हैं तो उसके लिए हमने numbers यहां डाल दिये हैं और हमने auto fit to content कर दिया है अब हम ok पर click करेंगे यह table insert हो गई है अब जब हम इसमें type करना शुरू करेंगे तो चुकि हमने auto fit to content चुना है तो content के हिसाब से इसके columns और rows अपने आप adjust हो जाएंगे यह इस तरह से column के width content के हिसाब से adjust हो जाएगी इसी में अगला option आपको मिलेगा auto fit to window वाला इसको select करके अगर हम ok पर click करते हैं तो यहां पर जो table insert हुई है वो हमारे जो page की margin है उसके हिसाब से set हो गई है अब हम dimensions में अगर कोई भी changes करते हैं table size में या auto fit behavior में कोई भी changes करते हैं जैसे कि हमने number of columns तीन लिये और number of rows चार ले ली और column की width हमने बढ़ा दी अब हम चाहते हैं कि जब भी हम table insert करें तो यह dimension अपने आप आ जाए उसके लिए हम remember dimensions for new tables पर click कर देंगे यानि इसको select कर लेंगे और ok पर click कर देंगे तो आप जब भी हम table insert करेंगे तो यह इस तरह की table आएगी जिसमें तीन columns और चार rows होंगी और जो हमने column width set की है वो होगी यह देखिए फिर से हमने जब insert करना चाहा तो same dimensions आगए हैं अब ok पर click करते ही ऐसी के ऐसी echo table यहाँ पर insert हो गई है इसी तरह यदि आपको अपनी हिसाब से table draw करना हो तो उसके लिए table में जाकर draw table option पर click करें यह आपके पास pencil आ गई है और अब इसके हिसाब से आप अपनी table draw कर सकते हैं इसको आपको click करके drag करना है आप columns भी बना सकते हैं आप rows भी बना सकते हैं और जहां तक आप इसको drag करेंगे यह वहीं तक काम करेगी इस तरह से जैसी table आप चाहें वैसी table बना सकते हैं इसी तरह से यदि आपने सिर्फ text लिखा है और उसे table में convert करना है तो उसके लिए convert text to table option का उप्योग किया जाता है उधारन के लिए यहाँ पर हमने name लिखा फिर tab की press करके class लिखी फिर tab की press करके subject लिख दिया अब यह cable text है हम इसको table में convert करना चाहते हैं तो पहले हम इसको select करेंगे और उसके बाद insert tab में टेबल में जाकर के convert text to table यह देखे यह option पहले बन था अब हमने जैसी text select किया तो यह चालू हो गया है इस पर click करेंगे अब चुकि हमने tab देख करके text लिखा था इसलिए separate text 8 में tabs वाला option पहले से selected है अब चुकि यहाँ पर हमने तीन अलग अलग words लिखे हैं तो यह इसने अपने आप यहाँ पर तीन columns ले लिए हैं और अब जैसे ही हम ok पर click करेंगे तो यह यहाँ पर एक table अपने आप आ गई है ओकी पर click करते ही इसने text को table में convert कर दिया है इसी तरह यदि आपको excel spreadsheet insert करना हो तो excel spreadsheet option पर click करें यह देखिये spreadsheet यहाँ पर insert हो गई है अब इसमें जो भी कारी करना हो वो करने के बाद बाहर click करें और इसे दोबारा active करने के लिए इस पर double click करें तो यह activate हो जाएगी यदि आपको बनी-बनाई table चाहिए तो quick tables option में जाएं यहाँ अलग-अलग तरह के formats आपको दिखाई देंगे जो भी format चाहिए उस पर click करें यह देखिये यह table यहाँ पर insert हो गई है इसमें आप कोई भी changes कर सकते हैं जैसे हमने college की जगह heading डाल दिया name और यह जो colleges के नाम है इसके जगह पर हमने प्यक्ति का नाम डाल दिया इस तरह से आप इसमें पूरे changes अपने हिसाफ से कर सकते हैं यदि आपने कोई table बना रखी है और आप चाहते हैं कि आपका presentation दिखने में सुन्दर हो और समझने में आसान हो तो उसके लिए table को अपनी पसंद का कोई look दे सकते हैं table style बदल सकते हैं और cell के color बदल कर उन्हें highlight कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे पिछली वीडियो में हमने आपको table insert करना बताया था अब सीखते हैं table में किस तरह से move किया जा सकता है मानलीजे आपने पहले कॉलम में serial number डाल दिया है अब आपको इस कॉलम में जाना है उसके लिए आप यहां पर क्लिक करें यह देखे आप इस कॉलम में आ गए हैं इस तरह से आप mouse की साहता से table में उपर नीचे जहां भी जाना चाहें जा सकते हैं दूसरा तरीका है आपके keyboard पर जो arrow keys होती है उनकी मदद से आप उपर नीचे दाएं भाएं मूव कर सकते हैं अपवर्ड की के साहता से आप उपर की तरफ मूव कर सकते हैं लेफ्ट की का प्रयोग करके लेफ्ट में आ सकते हैं राइट की की मदद से राइट में आ सकते हैं और डाउन की का प्रयोग कर आप नीचे की तरफ मूव कर सकते हैं इस तरह आप पूरी टेबल में मूव कर सकते हैं, अब आप यहां देख सकते हैं कि हमारे सामने यह पूरी टेबल बनी हुई है, जिसमें सीरियल नंबर, नेम, क्लास और परसंटेज है, यह अलग-अलग कॉलम्स हैं, यदि आप टेबल की स्टाइल चेंज करना चाहते हैं, त को नजर आएगा, यहां पर डाउनवर्ड एरो पर क्लिक करने पर आपको और भी स्टाइल्स मिल जाएंगी, इसमें से जो भी स्टाइल आपको पसंद हो, उसे सिलेक्ट कर ले, टेबल स्टाइल्स ब्लॉक के पास टेबल स्टाइल ऑप्शन्स मिलते हैं, इसमें अलग-अल करेंगे, उस पर special formatting हो जाएगी, जैसे अभी आप देख सकते हैं कि यहां पर पूरी यह जो हमारी टेबल है वो एक सरी की नहीं है, इसमें header row, banded rows और first column यह selected हैं, तो यहां पर जो first column है और जो head row है, वो आप देख सकते हैं कि यह अलग formatting में हैं, इसका जो color है वो अलग है, यह dark है, अगर हम इसको deselect कर देते हैं, जैसे हमने header row को deselect किया, तो यह देखिए header row जो है, यह normal हो गई है, पर चूंकि first column अभी भी हमारा selected है, इसलिए header row का इतना जो हिस्सा है, वो special formatting में है, अब अगर हम first column को deselect कर देते हैं, तो यह देखिए यह भी अब बाकी क columns जैसा हो गया है, अब इसमें हमने banded rows वाला option जो है, उसको भी select करके रखा है, उसी के कारण यह जो हमारी table है, इसमें एक row थोड़ी dark और दूसरी row light दिख रही है, अगर हम इसको deselect कर देते हैं, तो यह देखिए सारी rows जो हैं, वो एक ही color की हो गई है, अगर हम banded columns को select करत हैं, तो columns जो हैं, वो एक column dark color का और दूसरा column light color का हो जाएगा, जिस तरह से रोज एक dark और एक light थी, उसी तरह से columns भी एक dark और एक light हो जाएगे, अगर आप last column के लिए special formatting चाहते हैं, तो इसको select कर लें, तो यह देखिए last column जो है, वो पूरा ज्यादा dark हो गया है, और blue करने के बाद आप उसमें कोई और special formatting करना चाहते हैं, तो वो इस तरह से कर सकते हैं, अब हम इस table को वापस normal कर देते हैं, अगर आप table में अपनी पसंद का कोई color भरना चाहते हैं, तो जिस row, column या cell में आप color करना चाहते हैं, उसे select करें, और shading option में जाएं, और जो भी color देन हो, उसे select कर लें, जैसे यहां पर हमने सबसे ज्यादा percentage वाले cell को green कर दिया है, अब मान लीजिए हम सबसे कम percentage वाले cell में अलग color करना चाहते हैं, तो यह जो colors हैं, इन में से हम कोई color ले सकते हैं, और अगर हम को इसके अलावा और colors चाहिए हो, तो more colors पर click करके, यहां से हम, या तो standard में जाकर के कोई color चुन ले, या फिर custom में जाकर के, यहां से कोई color हम ले सकते हैं, और उसको अपने हिसाब से हम light या dark कर सकते हैं, color चुनने के बाद, okay पर click कर दें, इस तरह से आप, अलग-अलग cells या columns या rows में color कर सकते हैं, यदि color हटाना हो, तो shading option में जाकर के, no color पर click कर दें, अब यह देखिए, जिस cell को हमने select किया था color हटाने के लिए, वहां पर जो हमने color दिया था, वो भी हट गया, और table में जो color था पहले, वो भी हट गया है, अब वो white हो गई है, यदि आपने कोई table बना रखी है, और आप चाहते हैं कि आपका presentation दिखने में सुन्दर हो, तो आप उसकी border style अपने आवशक्ता अनुसार बदल सकते हैं, border का color, line weight बदल सकते हैं, table में अलग-अलग तरह की border दे सकते हैं, और हटा भी सकते हैं, आईए देखते हैं कैसे, अगर आप border style चेंज करना चाहते हैं, तो border styles आप्शन में जाएं, यहां से आप जिस style में border चुनना चाहते हैं, वो चुन सकते हैं, style चूज करने पर आपको mouse ब्रश के रूप में नजर आएगा, अब जिस भी column या row पर आप mouse ड्रैक करेंगे, border उस style में बन जाएगी, यह देखें, यहां पर वो border आ गई है, जहां जहां पर आप mouse ड्रैक करेंगे, वहां वहां पर यह border बनती जाएगी, अगर आप border की width घटाना या बढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए borders में line weight option पर जाएगे, यहां से आप border की width घटा या बढ़ा सकते हैं, यह जैसे हमने थोड़ी और मोटी border ले ली है, और अब जब हम mouse को ड्रैक करेंगे, यह देखें, अब यह border मोटी हो गई है, इस option को बंद करने के लिए border penter option पर क्लिक करें, या फिर keyboard में skip की प्रेस करें, अब यह जो mouse brush की रूप में नजर आ रहा था, वो वापस से normal हो गया है, अगर आपको screen पर से कोई border pick करना हो, तो उसके लिए border styles में border sampler option दिलता है, इस पर क्लिक करने के बाद, आपकी screen पर जो भी table है, या कुछ भी अगर है, उसमें कोई border है, same border आपको चाहिए, आप वहाँ जाकर, यानि उस border पर जाकर के क्लिक करें, ये उस border को pick कर लेगा, और अब आप जहाँ पर भी mouse को drag करेंगे, वहाँ वैसी की वैसी border बनती जाएगी, ये हमने चोड़ी वाली border pick की, अगर हम पतली वाली border pick करते हैं, जैसे हमने इसको pick किया, अब हम जहाँ पर भी mouse drag करेंगे, वहाँ पर ये वाली border आ जाएगी, color option में जाएं और जो भी color border पर देना हो उसे select करें अब आपको वापस mouse brush के रूप में दिखाई देगा इसे जिस भी row या column पर आप drag करेंगे उस row या column की border का color change हो जाएगा यदि border की line style change करना हो तो आप line style option में जाएं यह देखिए यहाँ पर अलग अलग तरह की Lines तैप्ट हैं, कोई dotted है कोई जिग-जग है, कोई double है इस तरह से इसमें से आप कोई साभी Lines style चुन सकते हैं उस पर click करने पर फिर से यह mouse brush की style में आ गया है अब इसे आप ज़िजबी row ya column पर drag करेंगे, उस row ya column की Lines style change हो जाएगी यदि आप border को remove करना चाहते हैं या table में सिर्फ outline देना चाहते हैं तो ये सब आप borders option में जाकर कर सकते हैं Borders option को समझने के लिए हम पहले हमारी table को पुरानी वाली city में ले आते हैं अब हम इस table को select कर लेते हैं और borders option पर click करेंगे इसमें अलग-अलग option दिये हुए हैं हम जिस भी option को चुनेंगे वो preview में हमको नजर आ जाएगा जो भी line style हमने चुनी हैं हमारी border उसी line style में आएगी अब यहाँ पर आप देख सकते हैं bottom border, top border, left, right ये सब अलग-अलग हैं bottom में border cable नीचे आएगी, top में cable उपर आएगी, left में cable left में आएगी, right में cable right में आएगी no border अगर आप select करते हैं तो पूरी table में कोई border नहीं आएगी all borders लेने पर पूरी table में हर cell में border आएगी और अगर आप केवल outline चाहते हैं केवल table की बाहर की lines चाहते हैं तो आप outside border select कर सकते हैं आपको बाहर नहीं चाहिए केवल अंदर की जो borders ने वो चाहिए तो inside borders आप select कर सकते हैं इसी तरह आप बाकी के options भी यूज कर सकते हैं अब अगर आप हमने अभी उपर जितने भी options देखे थे border style, line style, width, shading, pen color, इत्यादी इन सब को एक साथ आपको apply करना है तो यहाँ पर नीचे option है borders and shading इस option का उप्योग करने के पहले हम अपनी table को plane कर लेते हैं उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करके एक plane table ले लेंगे अब इस पर हम बाकी सारी चीज़ें apply करके देखेंगे borders and shading पर क्लिक करें अब यहाँ पर आपको अलग-अलग तरह की borders मिलती हैं borders में हमको सारी lines चाहिए तो हमने यहाँ से all ले लिया और यहाँ से हम border style चुन सकते हैं यह हमने border style चुन ली है यहाँ पर color आप चाहें तो automatic रख सकते हैं और चाहें तो आप चुन सकते हैं यह color हमने चुन लिया width आप यहाँ से चुन लें प्रिवियू में अगर आपको लग रहा है कि यह border आपको अच्छी नहीं लग रही color आपको ठीक नहीं लग रहा तो वह आप वापस change भी कर सकते हैं यहाँ से हमने line style change कर दी है color बदलना चाहें तो आप color भी बदल सकते हैं हमने all borders चुनी थी वह यहाँ पर preview में नजर आ रही है अगर all borders हमें नहीं चाहिए और हम कोई भी particular border इसमें से हटाना चाहते हैं इसी तरह से हम बाकी options का उप्योग भी कर सकते हैं अब हम shading option में जाएंगे यहाँ से हमको color अगर fill करना है तो वो color हम choose कर लेंगे यह देखिए आपको preview में नजर आ रहा है कि वो कैसा दिखेगा यहाँ से patterns में आप style चुन सकते हैं आपको clear चाहिए या solid चाहिए और अब इसको apply करने के लिए okay पर click कर दें यह देखिए border row shading हो गया है इस वीडियो में आप देखेंगे कि अगर आपने कोई table बना रखी है तो उसे या फिर उसकी किसी भी row, column या cell को कैसे select करें table में अपनी आवश्यक्ता के अनुसार कुछ rows, columns या cells कैसे insert करें या फिर उन्हें कैसे delete करें table की bodies को कैसे erase करें इत्यादी layout tab में table block में पहला option है select इस पर click करने पर आपको select cell, select column, select row और select table options दिखाई पड़ते हैं मानलीजे हमें पहली row select करनी है तो उस row में click करके हम select option में जा करके select row पर click करेंगे यह देखिए row select हो गई है इसी तरह आप चाहें तो कोई cell या फिर column या फिर पूरी table select कर सकते हैं और फिर उन्हें cut, copy या delete कर सकते हैं अगला option है view grid lines इसको समझने के लिए पहले हम design tab में जाकर table style change कर लेते हैं देखिए हमने यह style चुनी है अब इसमें आपको beach की rows की border तो नजर आ रही है लेकिन पहली row की border और पहले और आखरी column की borders नजर नहीं आ रही हैं तो उन्हें देखने के लिए आप layout tab में table block में जाकर view grid lines पर click करें तो देखिए यहाँ पर आपको blue color में यह lines नजर आ रही हैं अब आप देख सकते हैं कि जहाँ border नहीं दिखाई पढ़ रही थी वो यहाँ पर दिखाई पढ़ रही है अब हम table को normal कर देते हैं अगला option है properties इस पर जब आप click करेंगे तो यह window open होगी इसकी सहायता से आप table का size, alignment, इत्यादी change कर सकते हैं इन सभी options को हम बाद में समझेंगे draw block में draw table जो option है यह हम आपको पहले ही बता चुके हैं अगला option है eraser eraser option की सहायता से आप rows और columns के border को erase कर सकते हैं अब जब रो या column को erase करना हो उस पर click करें यह देखिए click करते ही serial number और name के बीच का जो column था या जो line थी वो erase हो गई अब दोनों heading एक ही cell में आ गए हैं इस तरह से आप जहां जहां पर click करते जाएंगे वहां से table की line erase होती जाएगी अगर आपको पूरी row की border या पूरे column की border erase करना हो तो आप उस पर click करके drag कर दें यह देखिए यह पूरी row की line erase हो गई इसी तरह से आप column की line भी erase कर सकते हैं यदे आपको table में किसी column के पहले या बाद में एक column और insert करना हो तो उसके लिए column की line के उपर mouse ले जाएं plus का निशान दिखाई देने पर उस पर click करें यह देखिए एक column insert हो गया है इसी तरह से अगर आपको table की आखिर में column insert करना हो तो वो भी आप इसी तरह से कर सकते हैं इसको हम वापस normal कर देते हैं अब हम आपको column insert करने का दूसरा तरीका बता देते हैं आप जिस column के left या right side में column insert करना चाहते हैं उस पर click करें और rows and columns block में जाकर insert right या insert left जो भी option आप चुनना चाहें चुन लें हमने चुना insert right यह देखिए उस column के right में एक column insert हो गया है अगर आप left चुनेंगे तो उसके left में column insert हो जाएगा इसी तरह row insert करने के लिए आप किसी भी row की line पर जाएं और plus का निशान दिखाई देने पर उस पर click करें यह देखिए row insert हो गई है दूसरा तरीका है जिस row के ऊपर या नीचे row insert करनी हो उस row पर click करें और फिर rows and columns block में जाकर insert below या insert above option चुन लें यह देखिए हमने above चुना था तो जिस row पर हमने click किया था उसके ऊपर एक row insert हो गई है हमने अभी जो तरीके बताए उनके अलावा भी एक और तरीका है आप जहां भी row या column insert करना चाहते हैं पहले उस इस्थान पर click करें और फिर right click करके insert option में जाएं यहां से आप जो option चाहें चुन सकते हैं यहीं पर आपको सबसे नीचे insert cells का option मिलता है इस पर click करके आप cell insert कर सकते हैं हमने जब उस पर click किया तो यह एक window open हुई इसमें cell right में shift करना है या नीचे shift करना है जैसा आप चाहें वैसा select कर सकते हैं हमने shift cells right चुना है और फिर ओके पर click कर देंगे तो यह देखिए जो cell हमने चुनी थी उसमें cell shift हो गया है जिस पर हमने click किया था वो आगे चली गई है और यहाँ पर यह एक नया cell आ गया है इससे हमारी table गड़ बड़ा रही है हमको यह cell नहीं चाहिए तो हम इसको delete कर सकते हैं अब अगर आपको यह cell delete करना है तो उसके लिए यहाँ पर delete का option है इस पर click करें और delete cells पर click कर दें वापस से यह window open हुई है अब इसमें shift cells left पर click करके ok कर दें तो यह देखिये वापस हमारी जो cell खसकी थी वो अपनी जगह पर आ गई है और जो add किया हुआ cell था वो delete हो गया इसी तरह से आप add किये हुई rows और columns को भी delete कर सकते हैं यह हमने यहाँ पर एक column add किया हुआ था इसको delete करना है तो इसके लिए भी हम इस पर click करके delete पर click करेंगे यहाँ पर delete columns पर click कर देंगे तो देखिये पूरा column delete हो गया इसी तरह से आप rows को भी delete कर सकते हैं सेल रो या कॉलम को डिलीट करने का एक और तरीका है, जिस भी सेल रो या कॉलम को डिलीट करना हो, उस पर राइट क्लिक करें, फिर डिलीट सेल अप्शन पर क्लिक करें, अब ये एक विंडो आई है, इसमें आप सेल डिलीट करना चाहते हैं, या पूरी रो डिलीट करना चा देंगे तो यह देखिए नीचे की पूरी रो डिलीट हो गई है अगर आपको पूरी टेबल ही डिलीट करना है तो टेबल पर क्लिक करके डिलीट वाले आप्शन में जाएं सबसे नीचे आप्शन है डिलीट टेबल इस पर क्लिक कर दें यह देखिए पूरी टेबल डिलीट ह यह ज़िए आप MS Word में किसी टेबल पर कारे कर रहे हैं और आप उसमें सेल्स को मर्ज करना चाहते हैं या टेबल के किसी सेल को सब्टाइटल के लिए रो और कॉलम में विभाजित करना चाहते हैं या किसी टेबल की रो और कॉलम की साइज चेंज करना चाहते हैं या फिर आपने कोई बड़ी टेबल तयार कर ली है और उसे सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग छोटी-छोटी टेबल में बाटना चाहते हैं तो यह सब कैसे कर सकते हैं वो हम आपको बता रहे हैं यहां हमने पहले से एक टेबल बना रखी है और उसको हमने नाम दिया है मार्क्स टेबल चुकि यह टेबल का हैडिंग है इसलिए हम चाहते हैं कि यह नाम एक ही रो में यहां पूरा नजर आए तो उसके लिए इस रो को सिलेक्ट करेंगे और ले आउट टैप के मर्ज ब्लॉक में जाकर मर्ज सेल्स उप्शन पर क्लिक करेंगे देखे इस रो के सभी सेल्स मर्ज होकर एक रो में कनवर्ट हो गए है यहां इस टेबल में हमने स्टूडेंस को जो मार्क्स प्राप्त हुए हैं वो लिखे हैं पर हम यह लिखना भूल गए हैं कि यह मार्क्स उन्हें कितने मार्क्स में से प्राप्त हुए हैं उसके लिए पहले हम सबजिक्ट वाली रो सिलेक्ट कर लेते हैं अब हम स्प्लिट सेल्स पर जाकर क्लिक करेंगे अब यह देखिए एक विंडो ओपन हो गई है अब आपको सेल में कितने कॉलम और रोज इंसर्ट करनी हैं वो आप यहां से चुन सकते हैं हमने एक कॉलम और दो रोज चु क्लिक करेंगे यह देखिए सेल को स्प्लिट करने के पाद सभी सबजिक्ट के नीचे एक रोग इंक हो गई है अब यहां पर हम पर के टोटल माक्स लिख देंगे जितने marks का paper था वो सब हमने यहाँ पर डाल दिये हैं हर paper 100 marks का था और total हुए 500 इन total marks में से students को जो marks मिले हैं वो नीचे लिखे हुए हैं अभी हमने एक से ज्यादा cells select करके उनमें split cell की सहायता से एक row insert की इसी तरह हम एक से ज्यादा cells select करके split cell की सहायता से उनमें columns insert कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे इसके लिए जो भी columns हमको split करना हैं पहले उनको select कर लेंगे और उसके बाद हम split cells option पे जाएंगे अब यहाँ से चूकी हमको number of rows तो बढ़ाना नहीं है यह एक ही रखना है इसको हमने एक कर दिया और number of columns हमको दो चाहिए इसको हमने दो कर दिया और अब merge cells before split को deselect करके okay पर click कर देंगे यह देखिए जतने columns हमने select किये थे वो सभी split हो गए है और हर column दो columns में बढ़ गया है अब यहाँ पर यह हमने एक table ली है जो कि class 10th की marks table है माल लेजिए कि हमने 10th class के students की इस marks table में गलती से 11th class का data भी fill कर दिया है ऐसी इस्थिती में आप इने अलग-अलग table में बाट सकते हैं इसके लिए जहां से भी आपको table को split करना हो या बाटना हो वहाँ click करें और split table पर click करें यह देखिए यहां से यह table अलग हो गई है अब यदि आपको किसी row की height बढ़ानी या घटानी हो तो उस row में click करें और layout tab के cell size block में जाकर यहां से आप इन arrows की मदद से height बढ़ा या घटा सकते हैं row की height बढ़ाने का एक तरीका और है जिस row की height बढ़ाना हो उसकी line पर click करके drag करें और जितनी भी height चाहिए अपने आवशक तानुसार आप उतनी height उसकी बढ़ाया घटा सकते हैं यह हमने कुछ rows की height यहां पर बढ़ा कर बताई है अब आप यहां देख रहे हैं कि किसी row की height कम है तो किसी की ज्यादा इन्हें एक समान करने के लिए distribute rows option पर click करें यह देखिए अब सभी rows की height एक जैसी हो गई है जिस तरह हमने आपको rows की height बढ़ाना या कम करना बताया उसी तरह आप columns की width याने चोड़ाई भी बढ़ा या कम कर सकते हैं जिस column की width चेंज करना हो उसमें click करें और फिर layout tab के cell size block में जाकर यहाँ से arrow के द्वारा आप width को बढ़ाया घटा सकते हैं दूसरा तरीका है कि आप column की line पर click करके drag करें और आपको जितनी भी width चाहिए अपनी आवशिकता नुसार उसे उतना बढ़ा ले या घटा ले अब आप यहाँ देख रहे हैं कि हर column के width अलग-अलग नजर आ रही है हम इने एक समान करना चाहते हैं तो distribute column option पर click करेंगे यह देखिए अब सभी columns की width एक जैसी हो गई है cell size block में last option है autofit इस पर click करने पर आपको autofit contents, autofit window और fixed column width यह options मिलते हैं जिनने हम insert table वाली वीडियो में बता चुके हैं मान लीजिये हमने कोई table बना रखी है और हम चाहते हैं कि वा देखने में सुन्दर हो और समझने में आसान इसके लिए table में हम अपनी जरूरत की अनुसार अलग-अलग alignment उप्योग कर सकते हैं जैसे हम किसी table में text लिख रहे हैं तो वो prior left alignment से शुरू होता है और यदि हमने कहीं numbers लिखे हैं तो वो prior right alignment में होना चाहिए इसी तरह हम चाहते हैं कि हमारे subheadings stylish दिखें या हम किसी table में सभी cells का margin set करना चाहते हैं तो ये सभी काम आप कैसी कर सकते हैं वो हम इस वीडियो में देखेंगे यदि आपको किसी cell, row या column में लिखे text का alignment चेंज करना हो तो उस cell, row या column को select करके layout tab के alignment block में जाएं और यहां से आपको alignment के अलग-अलग options मिलेंगे आपको अपनी आवशक्ता अनुसार जो भी alignment चाहिए वो आप यहां से चुन सकते हैं जैसे यहां alignment block में align top left option पर क्लिक करने पर text top में left align हो जाएगा इस तरह से align top center चुनने पर text top में center align हो जाएगा यह जो सारे options हैं इसमें आप देख सकते हैं कि यह सब left right और center के हैं अंतर इसमें यह है उपर वाले जो options हैं वो top के हैं जैसे अभी हमने देखा top में left top में center और top में right बीच वाले जो हैं जो text है वो उपर वाली line और नीचे वाली line से बराबर gap छोड़ करके बीच में आएगा जैसे हम इसमें लेते हैं align center इसमें आप देख सकते हैं कि जो text है वो left corner और right corner से भी बीच में हैं और top line और bottom line से भी बीच में हैं हर तरह से ये center में हैं अगर हम इसको left align करते हैं तो ये top और bottom line से तो center में रहेगा पर left corner पर आ जाएगा इसी तरह से right align करने पर ये right में आ जाएगा नीचे के जो तीन options हैं इसमें भी left, right और center रहेगा पर ये नीचे की line के करीब रहेगे जैसे इसमें अगर हमने right लिया तो हमारा जो text है वो अभी बीच में था, right में ही था पर बीच में था, अब ये नीचे की line के पास आ गया है इसको अगर हम center लेंगे तो ये नीचे की line में center में आ जाएगा और अगर left लेंगे तो नीचे की line के करीब ही ये left में आ जाएगा तो इस तरह से आपके पास ये अलग-अलग options हैं text को align करने के अब इसी तरह से हम हमारे जो sub-headings हैं उनको center में ले लेते हैं और जो marks हैं उनको right align कर देते हैं नाम तो already left alignment में है ही अब ये देखिए ये हमारी जो पूरी table है वो proper हो गई है अब यदि आपको किसी cell, row या column में लिखे text का direction चेंज करना हो तो उस cell, row या column को select करके layout tab के alignment block में जाएं और यहां text direction option पर click करते जाएं ये देखिए text vertical position में आ गया है इसी तरह अगर आप दोबारा click करेंगे तो text का direction चेंज हो जाएगा यहां पर हमने जो heading है उनका font बदल दिया था ताकि आप इसको अच्छे से देख सकें इन में से जो भी direction आपको पसंदा है वो आप select कर सकते हैं जिस तरह से हम page margin set करते हैं जिसमें कि हम ये set करते हैं कि page के top में कितनी जगाच चूटनी चाहिए, bottom में कितनी जगाच चूटनी चाहिए left और right में कितनी जगाच चूटनी चाहिए और उसके बाद जब हम type करते हैं तो अपने आप system जो है वो उतनी जगाच छोड़ करके text लिखना शुरू करता है उसी तरह आप cell margins option द्वारा cell का margin set कर सकते हैं उसके लिए आप किसी भी cell में क्लिक करें और उसके बाद cell margins पर क्लिक करके इस window में आप set कर सकते हैं कि आपको top में कितनी margin चूड़ना है, bottom में कितनी चूड़ना है, left और right में कितनी margin चूड़ना है अभी यहाँ पर यह 0 है इसको हम change कर देते हैं हमको जो भी cell margin set करनी है वो हम यहाँ पर set कर देते हैं यह हमने top margin set कर दिया है अब हम left margin भी set कर देते हैं यहाँ से हमने left वाला margin जो है वो बढ़ा दिया है और जो भी हमको setting करना है वो करने के बाद अब हम ok पर click कर देंगे यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो cell margin रखा है उसके हिसाब से यहाँ पर margin set हो गया है और यह जो अभी text center में था वो अब left से ज्यादा दूर हो गया है और towards right खसक गया है यह जो सबसे उपर heading वाला cell है यह भी यहाँ पर जो marks table heading डली है यह center में था पर अभी आप देख सकते हैं चुकि हमने cell margin में top margin भी set किया है इसलिए थोड़ा सा नीचे की तरफ नजर आ रहा है अगर हम इसे वापस कोशिश करें align top center करने की तो भी यह उपर वाली line से जाकर के चिपका नहीं है यह इसमें जो margin maintained है वो इसलिए क्योंकि हमने वो margin set किया है इसी तरह से अगर हम इसको left align करने की कोशिश करेंगे तो भी जितना हमने left में margin set किया है उतना margin यह छोड़ेगा यह पूरा left वाली line पर जाकर के नहीं जिपकेगा यदि आपके पास table में कोई data है और आप उसे ascending या descending order में sort करना चाहते हैं या फिर किसी table में कारे करते हुए table एक से ज्यादा page की हो गई है और आप उस table के प्रतेक page पर heading देना चाहते हैं या फिर आप table के data को table के स्थान पर text के रूप में देखना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे आए देखते हैं अब इस table में जो data है हम उसे ascending order में जमाना चाहते हैं यानि हम हमारी जो नाम है उनको A से Z की तरफ ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए table में कहीं भी क्लिक करके layout tab के data block में जाकर sort option पर क्लिक करें यह एक window open हो गई है यहां sort by के नीचे दिख रहे drop down arrow पर क्लिक करने पर आपको अपनी table में दिये गए सभी headings के नाम दिखाई पड़ेंगे आप जिस भी heading के अनुसार sorting करना चाहते हैं वो चुने हम नाम के अनुसार sorting करना चाहते हैं इसलिए यहां पर name चुन रहे हैं चुकि अभी हमने name चुना है जोकि एक text है इसलिए type के सामने वाले box में text लिखा हुआ आ रहा है यदि हम serial number वालम चुनते तो यहां पर देखे नंबर लिखा हुआ आता और यदि date वाला कोई कॉलम होता उसको हम चुनते तो यहां पर देख लिखा हुआ आता अब यहां इस तरफ आपको दो options दिखाई पड़ रहे होंगे ascending और descending इनमें से ascending by default selected ही है अब OK पर क्लिक करें देखिए नाम के अनुसार हमारा पूरा data ascending order में sort हो गया है और नाम में change आया है वो आप serial number से देख सकते हैं 123 तो already order में थे और पाँचवा वाला चार के पहले आ गया है क्योंकि वो R है और R के बाद ऐसा आता है यह अभी हमने नाम के अनुसार sorting की थी जो की text है अब हम आपको नंबर के हिसाब से भी sorting करके बता देते हैं मालीजे हम हिंदी subject के जो marks हैं उनको हम descending order में यानि घटते हुए करम में sort करना चाहते हैं इसको करने के लिए हम टेबल में कहीं पर भी click कर देंगे उसके बाद sort option पर click करेंगे यहाँ sort by में हम हिंदी चुन लेंगे अपने आप यहाँ पर नंबर आ गया है यहाँ से हम चुनेंगे descending ओके पर click कर देंगे अब यह देखिए अब जो पूरा data है वो हिंदी marks के हिसाब से sort हो गया है यहाँ पर घटे क्रम में marks आ गये हैं मालीजे हम किसी टेबल पर कारी कर रहे हैं और उसमें data डालने के लिए हम रोज बढ़ाते जाते हैं और धीरे धीरे इस तरह से हम अगले page पर चले जाते हैं अगले page पर जाने पर उस table पर heading नहीं होती यह देखिए यह आगे हमारी जो rows हैं वो अगले दो pages तक चली गई है पर उसमें ऊपर heading नहीं है अब या तो हमें उस table में फिर से heading डालना होंगे या फिर इस कारी को हम repeat header rows option की सहायता से असानी से कर सकते हैं इसके लिए पहले page पर जहां हमने heading लिख रखे हैं उस row में क्लिक करके layout टैब में जाएं और repeat header rows option पर क्लिक करें अब यह देखिए अगले page पर हमारी table के heading दिखाई पढ़ने लगे हैं इस तरह जो इसको अब हम undo कर देते हैं और अगला option समझते हैं मान लिजे हमने कोई table बना रखी है और हम चाहते हैं कि हमारा presentation table रूप में दिखाई ना पढ़ते हुए simple data के रूप में दिखाई पढ़े तो ये काम हम convert to text option की सहायता से कर सकते हैं इसके लिए table में कहीं पर भी क्लिक करें और convert to text option पर क्लिक करें ये एक window open हो गई है अब आप अपने data को paragraph, tabs, commas जिस तरह भी set करना चाहते हैं वो option चुने यहां हम tabs ही selected रहने दे रहे हैं ओके पर क्लिक करें यह देखिए table चली गई है और चुंकि हमने tabs option चुना था तो उसके अनुसार table का data नजर आ रहा है याने tabs में जो gap हमने दी थी वो gap यहां पर भी maintained है अगर हम इस table में commas चुनते तो क्या होता यह हम ok करके देखते हैं अब यह देखिए table चली गई है और जो पूरा हमारा data है वो हर cell के data के बाद एक कॉमा हुआ आ रहा है बीच में जो gap थी वो भी इसमें से हट गई है यदि आपने table में कुछ values लिखी हैं और आप उन values का sum या average निकालना चाहते हैं या फिर उन values में से सबसे बड़ी या छोटी value निकालना चाहते हैं या अन्य कई formula हैं जिनका आप उप्योग करना चाहते हैं और इसके साथ ही आप ये भी चाहते हैं कि formula लगाने पर जो भी उत्तर आए वो percentage, decimal या अन्य किसी format के साथ दिखाई दे तो वो कैसे कर सकते हैं आईए देखते हैं इस data में आप देख सकते हैं students को अलग-अलग subjects में जो marks आए हैं वो दिखाई पड़ रहे हैं अब last वाले column में हम हर student के total marks निकालना चाहते हैं तो उसके लिए पहले student के सामने दिख रहे total वाले cell में क्लिक करेंगे और formula option पर क्लिक करेंगे यह formula की window open हो गई है और यहां आपको formula के नीचे दिखाई पड़ रहे box में sum का formula दिखाई पड़ रहा है चूंकि हम left side में लिखी value का total निकालना चाहते हैं इसलिए यहां bracket में left अपने आप लिखा हुआ आ गया है अब ok पर क्लिक करें देखिए पहले वाले student के marks का total यहां पर आ गया है अब दूसरे student के marks का total निकालने के लिए दूसरी cell में क्लिक करें और formula option पर क्लिक करें अब देखिए यहां left के जगह above लिखा हुआ आ रहा है चूंकि हम left side में लिखे हुए marks का total करना चाहते हैं इसलिए above को हटा कर यहां पर left टाइप करें और फिर ok पर क्लिक कर दें यह देखिए दूसरे student के marks का total भी आ गया है इसे तरह आप सभी students के total marks निकाल सकते हैं अभी हमने देखा कि हर student के total marks हमने निकाले अब मालेजे आप जाना चाहते हैं कि हिंदी में सारे students को मिलाकर के total marks कितने आये हैं तो उसके लिए यहां नीचे हम total निकालेंगे उसके लिए हमने हिंदी वाले column में last cell पर क्लिक किया अब हम formula पर क्लिक करेंगे अब चुकि हमको ऊपर वाली जो values हैं उनका sum निकालना है इसलिए यहां पर above लिखा हुआ आ रहा है हम okay पर क्लिक कर देंगे तो यह उपर वाली जितनी भी values थी वो जुड़ करके उनका total आ गया है अब माली जी आप English subject में students को जो marks है उसका average क्या है यह देखना चाहते हैं तो average निकालने के लिए English subject वाले column में last cell पर हमने क्लिक किया और अब हम formula पर जाएंगे यहां पर अभी भी sum वाला formula है तो हम इसको delete कर देंगे और जो formula चाहिए उसके लिए best function में downward arrow पर click करेंगे और यहां से average पर click कर देंगे तो देखिए उपर formula आ गया है अब चूंकि हमको उपर वाली values में से average निकालना है इसलिए bracket के अंदर हमने above लिखा अब यहां से number format आप चुन सकते हैं कि आपको जो numbers बताने हैं वो decimal में चाहिए, percent में किस तरह से चाहिए हम decimal में चाहते हैं तो हमने यह option चुन लिया और आब ok पर click कर देंगे यह देखिए English subject में जो students को marks मिले हैं उनका average आ गया है और जो number format हमने चुना उसमें आया है यदि आपका document कई page का है और आप चाहते हैं कि books या magazine की तरह आपके document का नाम हर page पर उपर या नीचे या दोनों तरफ दिखाई दे तो इसके लिए आप header और footer option का उप्योग कर सकते हैं इस option के विशेष्टा ये है कि यदि आपने एक बार header या footer insert कर दिया है तो आपको हर page पर आपके चाहे अनुसार नाम दिखाई देगा और यदि आप चाहते हैं कि books या magazine की तरह ही आपके document में भी page नंबर दिखाई पड़े तो वो आप page नंबर option की सायथा से कर सकते हैं आए देखते हैं इन options का उप्योग कैसे करते हैं document में header और footer insert करने के लिए insert टैब में header and footer block में जाएं और header option पर क्लिक करें यह देखिए यहां पर अलग-अलग तरह की header styles भी हुई हैं इनने से जो भी style आपको पसंद आए आप उसे चुन सकते हैं हम यह blank style चूज कर रहे हैं यहां पर आपको जो भी text header के रूप में हर page पर चाहिए वो डालें हमने यहां डाला MS Word 2016 अब यदि आप footer भी insert करना चाहते हैं तो उसके लिए go to footer option पर क्लिक करें अब यहां page के bottom में आपको जो भी footer देना हो वो दे दें हमने यहां पर pto type किया है अब page पर कहीं पर भी double click करें इस page पर हमने जो header और footer डाले हैं वो दिखाई पड़ रहे हैं अब हम अगले page पर चलकर दिखते हैं यह देखिए अगले page पर भी header और footer आ गये हैं अमाल लेजे आप इसमें कोई change करना चाहते हैं जैसे आप header बदलना चाहते हैं या उसमें कुछ add करना चाहते हैं तो आप यहां पर double click करें और जो भी changes आपको करना हो वो कर लें यह हमने अपना header change कर दिया है आप चाहें तो header में date और time भी डाल सकते हैं इसके लिए जिस स्थान पर आप date और time डालना चाहते हैं वहां पर click करें और इसके बाद date और time option पर click करें एक window open होगी इसमें आपको date और time के अलग-अलग format मिलेंगे इनमें से आप जो भी format लेना चाहें ले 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 उसको select करके ok पर click कर दें यह देखिए यहां पर date और time दोनों आ गए हैं इसी तरह आप header में picture insert करना चाहें तो वो इस option से कर सकते हैं मान लेजिए आप पहले page पर अलग header चाहते हैं और बाकी के pages पर अलग header देना चाहते हैं तो उसके लिए different first page option select करें अब यहां first page पर आप जो भी header देना चाहते हैं वो डाल दें अब यह हमारे first page का header हो गया है how to use header and footer और बाकी के pages पर पूर्बान उसार हमारा header है Microsoft Word 2016 अगला option है different odd and even pages मालीजे आप चाहते हैं कि हर odd page पर header अलग हो और even page पर header अलग हो मतलब आमने सामने के pages में एक page पर अलग header हो दूसरे page पर अलग header हो तो उसके लिए different odd and even pages पर क्लिक करें अब आप odd page पर जो header डालेंगे वो ही header सभी और pages पर आएगा और जो header even pages पर डालेंगे वो सारे even pages पर आएगा यहां पर odd page पर हमने how to use header and footer यह header रखा है और even page पर MS Word 2016 अब हम देख लेते हैं कि आगे यह odd page पर how to use header and footer header आगया और even page पर MS Word 2016 अगर आपको header footer का format change करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं उसके लिए header पर क्लिक करें अब यहां से यह जो भी आपको style दिख रही है यह अलत format दिख रहे हैं इसमें से जो की चाहिए हो वो आप चुन लें यह यहां पर हमारा चुना हुआ format आ गया है इसमें हम यहां पर document title डाल सकते हैं और आगे इसमें date का option है यहां पर हम date डाल सकते हैं यह header का format change हो गया यदे आपको header और footer नहीं चाहिए तो आप इने delete भी कर सकते हैं उसके लिए header और footer के block में जाकर के double click करें और उसे delete कर दें यह header और footer दोनों delete हो गये हैं header and footer block में अगला option है page number यदि आप document में page number insert करना चाहते हैं तो इस option पर click करें इसमें कुछ sub options हैं यदि आप top of page option में जाएंगे तो आपको page के top में number insert करने के लिए अलग-अलग options मिलेंगे उसी तरह bottom of page में जाने पर आपको page के bottom में page number insert करने के लिए अलग-अलग options मिलेंगे हम page के top में right side में page number डालना चाहते हैं उसके लिए हमने यह option चुना यह देखे page के top में right side में page number insert हो गया है अब आगे आप जितने भी pages पर जाएंगे आप देखेंगे उन सभी पर page numbers आ गये हैं अब अगर आप page number की जगर change करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले page number में जाकरके remove page numbers पर click करके इसे हटा दें इमाल लिजे हम page के bottom पर page number चाहते हैं तो इस पर mouse रख करके इसमें से जो भी style हमको चाहिए वो हम चुन लेंगे हम bottom में center में page number चाहते हैं इसले हमने यह style चुन ली यह दिखिए page number अब bottom पर आ गया है और यह इस तरह सारे pages पर आप देख सकते हैं page number bottom center पर आ गया है यदे आप page numbers के format को change करना चाहते हैं यानि आप चाहते हैं कि 123 इस तरह से numbers की जगह पर ABC, I या फिर Roman लिपी में page number लिखे हुए आए उसके लिए page number option में जाकर format page numbers option पर क्लिक करें अब यहां से जो भी format चाहें उसे choose करके ok पर क्लिक कर दें चोकि हमने numbers bottom में डाले हुए थे तो यह bottom में format change हो करके page number आ गया है MS Word में एक बहुत ही अच्छा option है जिसका नाम है quick access toolbar इस toolbar की सहायता से हम तुरंत किसी भी option का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके लिए आपको किसी भी tab में जाने के जरुरत नहीं होती इस toolbar में आप वो commands रख सकते हैं जिनके आपको अक्सर जरुरत पड़ती है इसके साथ ही आपने इसमें जो भी command add की हो उसे shortcut की द्वारा भी use कर सकते हैं quick access toolbar menu bar के उपर left side में होता है जैसा कि इसका नाम है quick access मतलब जिसे हम तुरंत इस्तेमाल कर सकें या जिस पर हम तुरंत पहुँच सकें इस toolbar में वो commands रखी जाती हैं जिनकी हमें अक्सर जरुरत पड़ती है इसमें by default तीन commands होती हैं save, undo और redo इन commands के बाद आपको एक downward arrow दिखेगा जिसके मदद से आप quick access toolbar में उप्योगी commands एड़ कर सकते हैं हम इस पर click करते हैं ये देखें drop down menu open हो गया है अभी इसमें केवल तीन commands के सामने टिकमाक लगा हुआ है इसका मतलब है कि ये quick access toolbar में पहले से ही हैं अब बाकी commands में से जो भी command आप यहाँ पर add करना चाहते हैं उन पर click कर दें जब अगर आपको इस option को use करना है यानि अगर आपको कोई नई file लानी है तो उसके लिए file में जाकर के new पर click करने की बजाए आप सीधे quick access toolbar में new पर click कर दें ये देखिए ये नई file आ गई है अगर हमको इसे हटाना हो तो वापस new पर click करके ये tick हटा देंगे तो ये यहाँ से हट गया आईए अब हम quick access toolbar के कुछ अन्य options देखते हैं इसके लिए हम इसे दोबारा open करेंगे इसमें more commands option पर click करें click करते ही एक नई window open होगी चूंकि हमने quick access toolbar के लिए ये window open की है तो यहाँ पर quick access toolbar selected है आपको इस list में कई सारे commands दिखाई दे रहे हैं इन में से आप कोई भी command select करके add कर सकते हैं उधारन के लिए हम इन commands में से copy command add करना चाहते हैं तो हम उस पर click करेंगे और फिर add button पर click करेंगे उस पर click करते ही ये देखिए copy command इस list में add हो गया है जिस तरह हमने एक command add किया है उसी तरह आप इस list में से और भी commands add कर सकते हैं जिस तरह से हमने ये commands add किये हैं उसी तरह से इन्हें remove भी किया जा सकता है उदारन के लिए हम new file command को remove करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके remove बटन पर क्लिक कर दें यह देखे new file command यहां से remove हो गया है इसके अलावा यहां दिये गए upward और downward arrows की सहायता से अब यह set कर सकते हैं कि कौन सा command आपको पहले चाहिए और कौन सा बाद में उदारन के लिए हमें copy command save से पहले चाहिए तो हम copy command को select करेंगे और इस upward arrow पर तब तक क्लिक करेंगे जब तक यह command सबसे उपर ना आ जाए इसी तरह से downward arrow की सहायता से आप किसी भी command को नीचे की तरफ shift कर सकते हैं उदारन के लिए हम save command को redo के बाद चाहते हैं यह देखिए यह redo के नीचे आ गया है अब इससे save करने के लिए ok पर click कर दें अब यह देखिए जो भी setting हमने की थी वो यहाँ उपर आपको नजर आ रही है यह copy command सबसे पहले आ गई है और save command redo के बाद में आ गई है और जो भी नए commands हमने add किये हैं वो भी यहाँ पर नजर आ रहे हैं quick access toolbar में commands add करने का एक और तरीका है हम insert tab के ribbon में दिख रही text box command को quick access toolbar में add करना है तो हम text box command पर right click करेंगे ऐसा करते ही देखिए एक menu open हुआ है इसमें सबसे पहले option है add to quick access toolbar हम इस पर क्लिक करते हैं यह देखिए text box command quick access toolbar में add हो गया है अब इस drop down menu में सबसे आखिरी option है show below the ribbon इस option को क्लिक करने पर quick access toolbar ribbon के नीचे आ जाएगा यह देखिए quick access toolbar ribbon के नीचे shift हो गया है इसे वापस उपर shift करने के लिए quick access toolbar पर right click करें और show quick access toolbar above the ribbon पर क्लिक कर दें आप quick access toolbar में दी गई commands को shortcut keys से भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको अपने keyboard की alter key प्रेस करना होगी उसे प्रेस करते ही आपको quick access toolbar में number और tabs पर alphabets दिखने लगेंगी इन numbers और alphabets को प्रेस करने पर ये option apply हो जाएंगी मान लिजे हम print preview का option यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो number दिया है वो है 7 तो हम keyboard पर 7 number वाली की प्रेस कर देंगे यह देखे print preview आ गया है इसी तरह जब भी आपको यहाँ दी गई commands shortcut की द्वारा यूज़ करना हो तो alter की प्रेस करें सारे numbers और ये alphabet वापस यहाँ आ जाएंगे फिर आप इस में से जिसका भी उप्योग करना चाहें कर सकते हैं Quick Access toolbar में जितने भी commands add होते जाएंगे number इस तरह से बढ़ते जाएंगे जैसे 9 के बाद 090807 इत्यादी यदि आप word में किसी particular page या paragraph का print निकालना चाहते हैं या आप print निकालते समय page का margin या orientation बदलना चाहते हैं या आप एक से अधिक copies प्रिंट के रूप में निकालना चाहते हैं तो ये सभी कारे आप कैसे करेंगे आएए इस वीडियो में देखते हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे like करें अन्य लोगों के साथ इसे share करें और नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें यहाँ पर हमने एक file खोल कर रखी हुई है अब हम इस document का print निकालना चाहते हैं प्रिंट निकालने के लिए file में जाएं और print option पर click करें यहाँ से आप अपने document को zoom in या zoom out करके यानी छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं आप document की कितनी copies print करना चाहते हैं वो in up and down arrow की साहता से select कर सकते हैं या फिर आप वो संख्या यहाँ पर type कर दें यहाँ से आप जिस printer द्वारा print लेना चाहते हैं वो printer select कर सकते हैं यदि आप यहाँ से print all page चुनते हैं तो document के सभी pages print हो जाएंगे यदि आप print selection option चुनते हैं तो document में जो matter आपने select किया होगा सिर्फ वही print होगा उदारन के लिए हम यह अपने document पर आए और यहाँ पर माली जी हमने इतना matter select करके रखा हुआ है अब हम वापस file में जाएंगे print पर click करके settings में print selection पर जाएंगे अब इस पर जब हम click करेंगे तो केवल उतना ही matter print होगा जितना की हमने select किया हुआ है इसे में यदि आप print current page option चुनते हैं तो document में जिस page पर cursor होगा सिर्फ वही page print होगा माली जी हम page 3 को print करना चाहते हैं और यह हमारा cursor जो है वो page 3 पर है तो अब अगर हम जाकर के print current page option पर जाएंगे तो केवल वो page print होगा जिस पर हमने cursor रखा हुआ है यदि आप किसी particular page से किसी particular page तक print चाहते हैं तो वो custom print option की सहायता से निकाल सकते हैं जैसे आपके document में 10 pages हैं और आप 5 से लेकर 10 page तक print निकालना चाहते हैं तो उसके लिए 5-10 टाइप करें और यदि आप page 1, page 3 और page 5 से लेकर 7 तक के print निकालना चाहते हैं तो उसके लिए इस तरह से type करें सिंगल page के लिए कॉमा लगाना होगा और अगर continuation में हम 2-3 page चाहते हैं तो जिस page से लेकर जिस page तक हमको print चाहिए उनके बीच dash लगा कर लिखेंगे यदि आप सिर्फ odd pages जैसे 1, 3, 5, 7 इत्यादी या फिर even pages जैसे 2, 4, 6, 8 इत्यादी का print निकालना चाहते हैं तो इन options को use कर सकते हैं यहाँ से आप page का orientation चेंज कर सकते हैं यानि आपको page horizontal चाहिए या vertical वो आप यहाँ से चुन सकते हैं यहाँ पर अभी portrait orientation selected है इसमे page vertical होता है अगर आपको horizontal page चाहिए तो उसके लिए landscape orientation चुन लें यह देखे page horizontal प्रिंट होगा यहाँ से आप page का size change कर सकते हैं Normally offices में A4 size का page यूज किया जाता है यहाँ से कुछ set margins हैं जो आप ले सकते हैं margin change करने का मतलब है कि किसी भी page पर उपर नीचे दाएं और बाएं कितनी जगह छूटेगी यह आप decide कर सकते हैं अगर हम narrow margin यूज करते हैं तो चारों तरफ बहुत कम जगह छूटती है इसी तरह से आप moderate, wide या mirrored margins चुन सकते हैं और अगर आप margin अपने हिसाब से रखना चाहते हैं तो custom margins में जाकर के आप यहां पर top में, bottom में, left में, right में कितनी जगह छोड़ना चाहते हैं वो अपने हिसाब से set कर सकते हैं जैसे यहां पर हम अपने हिसाब से margin set कर रहे हैं और जब हम यहां पर ऊपर कोई भी changes करते हैं तो यहां नीचे preview में आप देख सकते हैं कि वो changes नजर आते हैं document किस तरह का दिखेगा वो हमको नीचे दिखने लगता है अगर orientation change करना चाहें तो वो भी आप यहां से कर सकते हैं setting कर लेने के बाद ok पर click कर दें यह देखिए यह page के margin में changes हो गए हैं अब यहां पर यह सारी settings कर लेने के बाद उपर print के button पर click करें आपने जो भी option select किये होंगे उनके अनुसार print निकल आएगा सामानित हम word में काम करते समय कई बार cut, copy और paste का उप्योग करते हैं किसी भी text को paste करने के बाद जब हम कोई नया text cut ya copy कर लेते हैं तो पहले वाला text जो हमने cut ya copy किया था वो चला जाता है और उसकी जगह नया text हमारे पास रह जाता है यानि अब यदि हम paste करेंगे तो नया text paste होगा पुराना नहीं word में एक बहुत ही अच्छा function है clipboard इसमें cut ya copy किये हुए 24 text अपने आप अस्थाई रूप से store हो जाते हैं फिर से paste कर सकते हैं एक बात का ध्यान रखें कम्प्यूटर को बंद करने पर clipboard में stored पूरा data चला जाता है तो आएए देखते हैं हम clipboard को कैसे use कर सकते हैं ओधारण के लिए ये हमारे पास एक data है जिसमें हम कुछ lines को cut कर लेते हैं उसके लिए जो भी text आपको cut करना है उसको select कर लें और उसके बाद इसे cut कर लें अब जहां पर भी ये data paste करना हो वहां पर click करें और paste कर दें ये देखिए अभी हमने simply data cut किया और उसे paste कर दिया इसे तरह से हम कुछ और text को copy कर लेते हैं अब इसको हम यहां पर paste कर देते हैं जैसा कि हमने आपको शुरू में बताया था कि ये cut और copy किये हुए matter clipboard में automatically आ जाते हैं अब ये clipboard में आए हैं या नहीं ये हम clipboard में चलकर देखते हैं उसके लिए clipboard के पास arrow के निशान पर click करें ये देखिए जो data हमने cut or copy किया था वो यहां clipboard में automatically आ गया है इनने से आपको जो भी data कहीं paste करना हो पहले उस इस्थान पर आप click करें और फिर उस data पर click करें इसे तरह आप यहां से जितनी भी बार चाहें data को paste कर सकते हैं अब हम एक पूरा paragraph copy कर लेते हैं ये देखिए copy किया हुआ paragraph भी clipboard में आ गया है अब हम clipboard की मदद से इनने एक साथ paste कर सकते हैं उसके लिए हमें जहां ये data paste करना हो वहां पर click करने के बाद paste all option पर click करेंगे ये देखिए ये पूरा data एक साथ यहां पर आ गया है अब हम एक नई file open कर लेते हैं अभी हमने जिस file में clipboard पर काम किया था मान लेजिए हम उस clipboard का data इस file में भी यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए clipboard के arrow पर click करेंगे ये देखिए clipboard में cut और copy किया हुआ data दिखाई पड़ रहा है अब हमें इस file में जहां भी data के जरुवतों वहां पर click करें और फिर इन में से जो data चाहिए उस पर click करें और यदि पूरा data चाहिए तो paste all पर click करें हमें पूरा data चाहिए इसलिए हम paste all पर click कर रहे हैं ये देखिए पूरा की पूरा data यहाँ पर आ गया है अगर हमें कोई data clipboard में से delete करना हो तो उसके लिए data के सामने जो downward arrow है उस पर click करें और फिर delete पर click कर दें देखिए वो data यहाँ से delete हो गया है यदि clipboard के पूरे data को delete करना हो तो उसके लिए clear all पर click कर दें ये देखिए clipboard से पूरा data चला गया है illustrations block में उपलब्ध commands का उपयोग word document में graphics insert करने के लिए किया जाता है यदि आप अपने word document में विभिन प्रकार के shapes insert करना चाहते हैं या फिर text को smart art में convert करना चाहते हैं तो ये सब कैसे कर सकते हैं आईए देखते हैं पहले हम word document में shapes insert करना देखते हैं इसके लिए insert app पर क्लिक करें यहां ribbon में दिखाई दे रहे shapes बटन पर क्लिक करें open हुए menu में आपको अलग-अलग तरह के shapes नज़र आएंगे जैसे कि lines, rectangles, basic shapes, block arrows, etc आपके document में जैसा भी data या text हो उसके अनुसार आपको जो भी shapes चाहिए वो आप यहां से चुन सकते हैं मानलेजे हमें किसी project के लिए plant का life cycle दर्शाना है तो वो हम shapes के माध्यम से कैसे कर सकते हैं आएए देखते हैं इसके लिए हम oval shape पर क्लिक कर रहे हैं shape चुनने के बाद document में जहां भी वो shape ड्रॉ करना चाहते हैं माउस की साहता से ड्रैक करते हुए वहां पर क्लिक करके छोड़ दें यह देखिए यहां पर हमने oval shape इंसर्ट कर दिया है जब ही हम कोई shape इंसर्ट करते हैं तो उपर format tab दिखाई देने लगता है और जब भी कभी यह tab दिखाई नहीं पढ़ रहा हो तो shape पर क्लिक करें ऐसा करते ही format tab आ जाएगा इस tab के माध्यम से shape की पूरी formatting की जा सकती है चलिए हम आपको कुछ formatting करके बता देते हैं shape fill option के drop down menu से आप shape को अलग-अलग color दे सकते हैं हम इन colors में से green color पर क्लिक कर रहे हैं shape outline option के drop down menu से आप shape को अलग-अलग color की outline दे सकते हैं अब हम इस outline का design भी change करके देख लेते हैं उसके लिए हम shape outline option के drop down menu में weight option में जाएंगे और यहां से border की width यानी चोड़ाई बढ़ा देंगे और फिर उसी के नीचे दिखाई दे रहे dashes option से border का design चुन लेंगे आप जिस भी border पर mouse ले जाएंगे पीछे उसका preview आपको दिखाई देगा preview में जो भी design आपको अच्छा लगे वो वाला design आप चुन सकते हैं अब हम इस shape की तीन और copies बना लेते हैं Ctrl C और Ctrl V की साहता से हमने इसकी तीन copies और बना ली हैं अब हम इन्हें circular form में arrange कर देते हैं इन्हें arrange करने के बाद इनमें हम plant की life cycle लिख देते हैं यह हमने हर शेप के अंदर plant life cycle की process लिख दी है अब हमें cycle दर्शाना है उसके लिए हम arrows लगाएंगे वो भी हम shapes option की साहता से insert कर लेते हैं insert tab में जाकर shapes option क्लिक करेंगे यहां drop down menu में अलग-अलग तरह के arrows दिये हुए हैं हम यह arrow का निशान चुन रहे हैं अब document में जहां भी arrow insert करना हो माउस की साहता से drag करते हुए वहां पर click करके छोड़ दें यह देखिए यह arrow हमने यहां पर insert कर दिया है हम arrow की भी formatting करके उसका color वगेर change कर देते हैं अब चुकि हम cycle दर्शाना चाहते हैं तो इस arrow की भी हम 3 copies बना लेंगे पहले एक copy बनाते हैं इस arrow को हम second position पर set कर देते हैं यह देखिए arrow की position तो set हो गई है पर इसकी direction गलत है इसकी direction change करने के लिए यहां उपर दिखाई दे रहे curved arrow पर click करते हुए shape को जस direction में मोड़ना हो उस direction में मोड़ा जा सकता है यह देखिए हमने arrow को set कर दिया है अब हम बागी के दो arrows भी इसी तरह से copy करके set कर लेते हैं यह देखिए हमने shapes की सहयता से plant का life cycle बना लिया है पहले seed मतलब beach फिर उससे seedling बनेगा यानि वो अंकुरित होगा उसके बाद mature plant बनेगा फिर उसमें से flower बनेगा और flower से फिर seed बनेगा इस तरह आप भी shapes का उप्योग करके अलग-अलग आकार बना सकते हैं यह तो हमने manually shapes का उप्योग करके life cycle बनाया पर यदि आप चाहें तो smart art option द्वारा पहले से ही तयार किये गए cycles या flow charts में से कोई भी art चुन सकते हैं चलिए हम आपको smart art option के बारे में बादेते हैं smart art डालने के लिए insert tab पर click करें अब यहां दिखाई पढ़ रहे options में से smart art पर click करें यह देखें आप पर smart art का menu open हो गया है इसमें आपको कई तरह के smart art मिलेंगे जैसे कि list hierarchy cycle लित्यादी cycle पर click करने पर आप देख सकते हैं यहां पर कई सारे cycle के patterns दिखाई दे रहे हैं यह basic pattern है जिसे हमने अभी थोड़ी देर पहले manually बनाया था हम इस पर click करते हैं अब हम okay पर click करते हैं यह देखिए यह cycle यहां पर आ गया है अब इसमें text की जगह आप जो भी चाहें वो type कर सकते हैं अब हम इसे यहां से हटा देते हैं और एक नया smart art एड़ करके आपको example देते हैं smart art वाले menu में हम pyramid पर जाएंगे यहां से हम basic pyramid select कर रहे हैं अब okay पर click करेंगे यह देखिए okay पर click करते ही यह pyramid document में insert हो गया है यहां पर हम text की जगह कुछ और type कर देते हैं हम एक school का example ले लेते हैं जैसे सबसे पहले school का principal उसके बाद teacher और उसके बाद आता है student अब हम text की थोड़ी formatting कर लेते हैं जब भी हम कोई shape insert करते हैं तो formatting के लिए format tab आ जाता है उसी तरह smart art insert करने पर भी format tab आ जाता है और साथ ही design tab भी आ जाता है design tab में आपको smart art के लिए अलग-अलग तरह की designs के option मिलेंगे जैसे कि आप smart art का color change कर सकते हैं मान लेजिए हमने ये color select किया smart art style से आप smart art की style change कर सकते हैं चले हम आपको कुछ और options के बारे में बता देते हैं add shape से आप pyramid में और blocks जोड सकते हैं यहां पर ये चार options दिये हुए हैं जो भी block आपका selected होगा उसके बाद में या पहले उसके ऊपर या नीचे ये block जुड जाएगा जैसे हमने सबसे नीचे वाला block select किया अब हम add shape after पर जब click करेंगे तो इसके बाद में एक और block यहां पर आप देख सकते हैं जुड गया है Ctrl Z से हम इसे वापस normal कर रहे हैं अगर आप add bullet option चुनते हैं तो इस smart art के side में bullets आ जाएंगी और आपको जो भी यहां पर text लिखना हो वो आप लिख सकते हैं इसको हम फिर से normal कर रहे हैं और अब आपको बताते हैं अगला option text pen इससे आप art में text insert कर सकते हैं Move up और Move down options की सहायता से पिरामिट के किसी भी block को उपर या नीचे खिसकाया जा सकता है Move down पर क्लिक करने पर आप देख सकते हैं हमारा जो पिरामिट था उसमें second number का जो block था teacher वो उपर चला गया है और उपर वाला block प्रिंसिपल नीचे आ गया है Demote option से आप selected shape या smart art के part को side में खिसका सकते हैं यह देखिए last वाला जो block हमारा selected था वो demote option पर क्लिक करने पर इधर side में आ गया है अब यह जो block है जो demote करने पर smart art के side में आ गया है इसे आपको smart art के left में रखना है या right में रखना है वो आप right left option के मदद से चुन सकते हैं यह देखिए इस पर हमने click किया तो अब यह इसके right में आ गया है वापस click करने पर इस shape के left में चला गया है अगर आप इसको वापस smart art में जोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए promote पर click करें यह देखिए यह block वापस से pyramid में जुड़ गया है अब यदि आप smart art पर की गई पूरी formatting हटाना चाहते हैं तो वो reset graphic option की सहयता से कर सकते हैं यह देखिए इस smart art की पूरी formatting हट गई है इस तरह आप smart art का उप्योग करके एक अच्छा presentation बना सकते हैं यदि आपके पास कोई data है और आप उसे चार्ट के रूप में present करना चाहते हैं या आप अलग-अलग वर्ष या department इत्यादी द्वारा की गई cell की तुलना चार्ट के रूप में देखना चाहते हैं या फिर आपने कोई चार्ट इंसर्ट किया है और आप उसकी style और color बदलना चाहते हैं या document में कोई screenshot इंसर्ट करना चाहते हैं तो ये सब काम आप कैसे कर सकते हैं आएए देखते हैं इंसर्ट टैप पर क्लिक कीजिए यहां दिखाई दे रहे options में से chart option पर क्लिक करिए यहां आपको अलग-अलग तरह के charts दिखाई पड़ेंगे जैसे की column, line, pie, bar, इत्यादी यहां पर हमने column chart पर क्लिक किया उपर भी कुछ अलग-अलग styles यहां पर नजर आ रही हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हैं, हमने यह पहला वाला clustered column लिया है अब हम OK पर क्लिक कर देंगे यह देखिए, chart के साथ एक Excel sheet भी open हो गई है पर Excel sheet में पहले से ही कुछ data है इस data को हटाकर हमें जो data इस chart में present करना है वो डाल देते हैं जैसे हमने यह data लिया है, इसमें हमने साल 2015, 2016 और 2017 में हुई scooter, car, truck और cycle की cells लिखी हैं Excel sheet में data change करते ही पीछे chart में भी वो ही data दिखाई देता है अब हम Excel sheet को close कर देते हैं आप चाहें तो इस chart की अलग तरह से vomiting भी कर सकते हैं यहां से आप chart का color change कर सकते हैं यहां से आप chart को अलग-अलग styles दे सकते हैं add chart element के अंतरकत भी आपको कई सारे options मिलेंगे जैसे की data labels center अगर आप चुनते हैं तो जो data है वो columns के center में दिखाई देगा inside end चुनने पर columns में अंदर की तरफ जो data है वो आपको उपर वाले end पर दिखाई देगा inside base चुनने पर column के अंदर data column के base में दिखाई देगा outside end चुनने पर column के बाहर उपर की तरफ data दिखाई देगा और data call out चुनने पर यह आपको इस तरह से दिखाई देगा इसी तरह से grid lines से आपके chart में grid lines दिखाई देगी अगला option है quick layout इसकी साहता से आप chart का layout change कर सकते हैं इस option को click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको अलग-अलग layouts दिखाई देंगे देखे हम जिस भी layout पर mouse ले जा रहे हैं उसका preview chart में दिखाई दे रहा है यदि आप chart के data को edit करना चाहते हैं तो आप edit data option की साहता से कर सकते हैं यहां पर यह दो options दिए हुए हैं दोनों में ही excel sheet open होगी पहले option के excel sheet इसी document के अंतरगत open होगी इस तरह से और दूसरे option के excel sheet अलग से open होगी इस तरह से अब हम data में जो भी changes करें वो chart में अपने आप दिखाई देंगे जैसे हमने scooter की cell 2015 में बढ़ा दी तो यह देखिए chart में भी वो अंतर दिखाई पड़ रहा है यहां पर आखिरी option है change chart type इसे क्लिक करने पर charts वाला menu open होगा जिसमें से आप इसी data के लिए नया chart चुन सकते हैं जैसे यहां से हमने चुन लिया line ओके पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए इसी data के लिए अलग तरह का chart आ गया है अब हम इस chart को यहां से हटा देते हैं और आपको document में screenshot insert करना बताते हैं insert tab पर क्लिक करें यहां दिखाई दे रहे options में से screenshot option पर क्लिक करें उसे क्लिक करने पर एक menu open होगा जिसमें available windows दिखाई देंगी यह वो screens होगी जो इस समय आपके computer पर open हैं इन में से जिस भी screen का screenshot आप document में insert करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दें तो वो screenshot आपके document में insert हो जाएगा और यदि आप manually कोई screen कट करके वो part document में insert करना चाहते हैं तो screenshot option पर क्लिक करें open हुए menu में से screen clipping पर क्लिक करें और जिस भी screen का clip या part insert करना चाहते हैं mouse की सहयता से उतने part को select कर लें यह देखिए जैसे हमने mouse का क्लिक छोड़ा यह जितना part हमने select किया था वो यहां पर insert हो गया है यदि MS word में काम करते वक्त किसी particular word की बार बार आवशकता पड़ती है तो उसके लिए word में हम short forms बना सकते हैं जब भी हम वो short form type करेंगे तो वो automatically full form में convert हो जाएगा यह सब आप auto correct option की सहता से कर सकते हैं आएए देखते हैं कैसे मालीजे उदारन के लिए हमें कुछ text यहां पर type करना है जिसमें की हमको बार बार Microsoft word और यह जो address दिया हुआ है mobile number दिया हुआ है और video tutorial in Hindi इनका उपयोग करना है यह बार बार लिखने में आएंगे और हम इनको बार बार इतना लंबा लिखें इसकी बजाए हमने इनके कुछ short form बना लिये हैं हम चाहते हैं कि जब भी हम MSW लिखें तो Microsoft word आ जाए ADRS हम जब भी लिखें तो यह पूरा address अपने आप आ जाए MO लिखने पर यह mobile नंबर आ जाए और VTS लिखने पर video tutorial in Hindi अपने आप लिखा हुआ आ जाए क्योंकि इनका repetition कई बार होना है तो उसके लिए हम file option पर जाकर click करेंगे यहां left side में दिखाई दे रहे options में से सबसे नीचे जो दिया है options इस पर click करेंगे इस पर click करते ही यह एक word options का dialogue box open हो गया है इसमें proofing option पर click करेंगे यहां पर आपको auto correct options का button दिखाई देगा उस पर click करें यह एक और dialogue box open हो गया है इसमें replace के नीचे वाले box में हम short form type करेंगे यह हम short form बनाया था MSW value और अब with के नीचे जो box है इसमें हम इसका full form type कर देंगे Microsoft word अब add पर click कर देंगे यह देखिए वो word यहां नीचे इस list में add हो गया है इसी तरह हमें जो भी words add करने हो वो हम यहां पर add करते जाएंगे यह जो पूरा address है उसके लिए हमने short form लिखा है ADRS और अब जब भी हम ADRS लिखेंगे तो वो replace हो जाएगा इस address से इसको हमने add कर दिया और जो जो हमको short form चाहिएं वो हम यहां पर लिख करके उनको add कर लेंगे उसके बाद ok पर click कर देंगे इस dialogue box में भी ok पर click कर देंगे अब हम देखते हैं कि यह कैसे काम करता है तो यहां पर हमने सबसे पहले short form type किया यह MSW type करके जैसे ही हम enter press करेंगे यह देखिए यह अपने आप उसका full form यहां पर आ गया है हमको यह पता लिखना है तो हम type कर देंगे ADRS ADRS type करने के बाद चाहें तो enter press करें नहीं तो आप space bar अगर press करेंगे तो भी यह पुरा की पुरा address देखिए यहां पर आ गया है तो इस तरह से हम जो ज्यादा repeat होने वाले words हैं उनका short form दे करके typing को आसान बना सकते हैं अमाली जीए जो भी matter आपको type करना था वो आप कर चुके हैं और अब आपको इन short forms की जरूरत नहीं हैं आप इनको delete करना चाहते हैं तो उसके लिए वापस file option में जाएं यहां से options में जाएं इस dialogue box में proofing पर क्लिक करें यहां पर auto correct options पर क्लिक करें अब इस dialogue box में replace के नीचे वाले box में जो भी short form आपको हटाना है वो type कर दें जैसे हम MSW हटाना चाहते हैं तो MS type करते ही यह देखिए यहां उपर वो आ गया है इस पर क्लिक करें और उसके बाद delete पर क्लिक कर दें तो यह देखिए यह हट गया है मालीजे आपको address वाला short form भी हटाना है तो ADRS type किया यह यहां पर यह इसका full form आ गया है इसको भी delete कर दें और ऐसा करने के बाद OK पर क्लिक करें इस dialogue box में भी OK पर क्लिक करें अब अगर आप वो type करेंगे और space देंगे या फिर enterprise करेंगे तो कोई भी full form यहां पर इसका नहीं आया है यदि आप MS Word में लिखे हुए text को अलग-अलग design देना चाहते हैं तो ये काम आप word art की सहयता से कर सकते हैं और drop cap की सहयता से अपने word document को एक अच्छा लुग दे सकते हैं आईए देखते हैं document में word art और drop cap कैसे insert किया जाता है फाइल में word art insert करने के लिए insert tab में जाएए यहां text block में दिखाई दे रहे options में से word art option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने पर आपको अलग-अलग style के word art दिखाई देंगे इन में से जिस भी style का word art आपको insert करना हो उसको select कर लें अब आपको यहां पर जो भी text type करना हो वो type कर दें अगर आप इसका font size बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो उसके लिए इसको select करके home tab में font size पर जाकरके आप इसको बढ़ा या घटा सकते हैं यह हमने word art का size बढ़ा लिया है अमा लिजे आप word art की style बदलना चाहते हैं उसके लिए text पर कहीं पर भी click करें यह देखिए ऐसा करते ही format tab active हो जाएगा format tab में word art styles block में जाएं यहाँ पर quick styles वाला जो arrow है उस पर जब आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको अलग-अलग style के word art मिलेंगे जिस भी text की word art style आपको change करना हो अगर वो selected होगा तो आपको यहाँ पर preview दिखेगा जैसे ही आप mouse जिस भी style पर ले जाएंगे नीचे preview में आप देख सकते हैं वो कैसी नजर आएगी जो भी style पसंद आए उस पर click कर दें यदि आपको word art का color change करना हो तो text fill option में जाएं और यहां से जो भी color लेना चाह रहे हो वो आप ले लें इसी तरह word art की border का color अगर आपको change करना हो तो text outline में जाकर आप border का color भी change कर सकते हैं इसी तरह यदि आप इसमें कोई effect देना चाहते हैं तो यह text effects option में जाकर के वो कर सकते हैं यहां पर आपको shadow का option मिलता है उसी तरह से अगर आपको reflection चाहिए तो आप reflection यूज़ कर सकते हैं हर option पर mouse ले जाने पर sub option आपको यहां पर नजर आते हैं इसमें से आपको जो भी चुरना हो वो आप चुन सकते हैं अगर आपको 3D rotation चाहिए हो तो वो भी आप ले सकते हैं और अगर आपको इसको transform करना हो तो लिखे हुए text को आप यहां जो styles दी हुई हैं उसमें transform कर सकते हैं यह अभी आपने word art insert करना देखा अब हम आपको drop gap insert करना बता देते हैं आपने अक्सर अखबारों और किताबों में देखा होगा कि जो भी text होता है उसका जो पहला अक्षर होता है वो बाकी text के मुकाबले काफी बड़ा होता है इस option को insert करने के लिए आप insert tab के text block में drop gap पर जाएं अब यहां पर आपको arrow पर क्लिक करने पर अलग-अलग options दिखेंगे मान लिजे आप ये dropped वाला option यूज़ करना चाहते हैं तो ये कैसा दिखेगा ये आपको कहा नीचे preview में नजर आ जाएगा अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये option यहां पर insert हो जाएगा ये देखिए यहां पर जो सबसे पहला word था if उसका आई यहां तीन लाइन में आपको नजर आ रहा है यदि आप drop cap का size बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो उसके लिए corner पर जो dot दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करें और फिर drag करें ये देखिए drop cap का size बढ़ा हो गया है पहले ये 3 lines में आ रहा था अब ये 4 में आ रहा है drop cap का font size बदलने का एक और तरीका है यदि आप इसका font style और size दोनों बदलना चाहते हैं तो उसके लिए आप वापस drop cap पर जाएं सबसे नीचे आपको drop cap options लिखा हुआ दिखाई देगा इस पर क्लिक करें यहां आप font वाले box में drop down menu पर क्लिक करके यहां से जो भी font आपको चुनना है वो चुन सकते हैं अभी इसका जो size है वो 5 line तक आ रहा है मान लिजिए हम इसे छोटा करना चाहते हैं हम इसे 3 lines मिलेना चाहते हैं या इसे बढ़ाना चाहते हैं तो वो हम यहां से कर सकते हैं हमने इसको घटा करके 3 कर लिया है इसके नीचे option है distance from text अब इस letter से बाकी के text की कितनी दूरी रहेगी इस option से हम वो निश्यक कर सकते हैं अभी यह 0 है अगर इसे बढ़ाना हो तो हम इसे बढ़ा सकते हैं और अगर इसको घटाना हो तो वो हम घटा भी सकते हैं हमने इसको 0 की बजाए 2 point बढ़ा दिया है अब सारी setting के बाद okay पर click कर देंगे यह देखिए यहां पर font बदल गया है font size बदल गया है यह पहले 5 lines तक था अब 3 में आ गया है और इस i से यानि इस letter से text की जो दूरी है वो हमने 2 point बढ़ाई थी तो वो देखिए वो gap आपको यहां पर निज़र आ रहा है drop cap के menu में next option है in margin इसको select करने पर drop cap document की margin के साथ set हो जाएगा कि देखिए आप preview में देख सकते हैं कि margin वाला जो हिस्सा है वहां पर यह आई आ गया है अब यदि आप इस drop cap को हटाना चाहते हैं और text को normal mode में लाना चाहते हैं तो उसके लिए यहां उपर जो none का option है उस पर click कर दें कि देखिए text normal हो गया है यदि आप MS Word में रहते हुए अलग-अलग softwares पर काम करना चाहते हैं जैसे कि powerpoint presentation insert करना चाहते हैं या फिर excel sheet insert करना चाहते हैं या फिर कोई video insert करना चाहते हैं तो यह सब आप insert object option की साहता से कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे इंसर टैब में जाकर object option पर क्लिक करें ओपन हुए menu में से object पर क्लिक करें उस पर क्लिक करते ही एक dialogue box उपन होगा इसमें आपको कई सारे objects type दिखाई देंगे यदि आप इन सभी objects के icon भी देखना चाहते हैं तो display as icon पर क्लिक करें यह देखिए जो भी object selected होगा उसका icon आपको यहाँ पर दिखाई देगा अब हम document में कोई object insert करके देखते हैं उसके लिए पहले display as icon वाले check box को deselect कर दें अमान लिजिए हम document में powerpoint presentation insert करना चाहते हैं तो उसके लिए Microsoft powerpoint presentation पर या तो double click कर देंगे या फिर उस पर click करके ok पर click करेंगे ऐसा करते ही Microsoft powerpoint presentation MS word document के अंतरगती open हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं कि यह MS word का title bar है और यहां पर powerpoint खुला हुआ है अब इसमें आप जो भी presentation बनाना चाहें बना सकते हैं प्रेजंटेशन बनाने के बाद जब भी आप इसका slide show चलाना चाहें इस पर double click करें यह देखें double click करने पर यह पहली slide आ गई है और right arrow key पर जैसे हम click करते जाएंगे आगे की slides आती जाएंगे प्रेजंटेशन को edit करने के लिए इस पर right click करें ओपन हुए menu में से presentation object पर mouse ले जाएं फिर sub menu में से edit पर click करें और जो भी changes आपको करना हो वो कर लें एडिट करने के बाद जैसे आप बाहर क्लिक करेंगे तो जो PowerPoint ओपन हुआ था वो चला जाएगा हम बापस से MS Word पर आ गए हैं चली आगे बढ़ते हैं और document में अब आपको वीडियो insert करना बताते हैं वापस से object option में जाकर के object पर क्लिक करें डैलोग बॉक्स में से create from file टैप पर क्लिक करें browse option पर क्लिक करें अपने computer में से जो वीडियो आप document में insert करना चाहते हैं उसे select कर लें उसके बाद insert पर क्लिक कर दें यह देखिए यहाँ पर उस file का path आ गया है अब ok पर क्लिक कर दें यह देखिए वीडियो यहाँ पर insert हो गया है इसे चलाने के लिए इस पर double क्लिक करें और यहाँ open पर क्लिक करें यह देखिए यह वीडियो open हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और इस option के अंतरगर जो अगला option है वो समझ लेते हैं वो है text from file इस option के सहयता से आप अन्य किसी भी document, report, presentation इत्यादी का text directly MS Word में insert कर सकते हैं उसके लिए इस option पर क्लिक करें अब वो file select करें जिसका text आप इस MS Word document में insert करना चाहते हैं और फिर insert पर क्लिक कर दें यह देखिए हमने जो file या document select किया था उसका text यहाँ पर वैसा की वैसा copy हो गया है यदि आप किसी भी word, sentence या paragraph को format करना चाहते हैं तो ये काम आप shortcut menu और mini toolbar की सहता से आसानी से और शिक्रता पुर्वग कर सकते हैं आए देखते हैं shortcut menu और mini toolbar का उप्योग करना जिस भी word, sentence या paragraph को mini toolbar की सहता से format करना है उससे select करें और उसके बाद mouse से right click करने पर आपको दो menu दिखाई पड़ेंगे ये जो उपर वाला है ये कहलाता है mini toolbar और ये जो नीचे वाला है ये कहलाता है shortcut menu जैसा कि आप देख सकते हैं mini toolbar में formatting के options हैं जैसे font, font size, font style, इत्यादी और shortcut menu में commands दी गई हैं जैसे cut, copy, paste, इत्यादी चलिए हम आपको mini toolbar और shortcut menu यूज़ करके बता देते हैं मान लीजे हमें selected text का color बदलना है तो हम mini toolbar में font color option पर click करेंगे और इसमें से अपना पसंदीदा color select कर लेंगे ये देखे हमने इस text का color बदल दिया है इसे तरह यदि आपको किसी word, sentence या paragraph को highlight करना हो तो उसके लिए पहले उस word, sentence या paragraph को select करें और उस पर right click करके text highlight color option में जाएं और जिस color में आपको text को highlight करना हो वो color select करें देखिए ये paragraph highlight हो गया है इसे तरह आप mini toolbar के बाकी options का उप्योग भी कर सकते हैं अब आपको बताते हैं shortcut menu का उप्योग करना अब यहाँ पर हम पूरे text को select करके right click कर रहे हैं अब इस shortcut menu में आपको cut, copy, paste, font इत्यादी options दिखाई दे रहे हैं माली जे हमें paragraph की setting करना है तो paragraph option पर click करेंगे यहाँ पर हमें alignment, indentation, spacing, line spacing इन सभी के options मिल जाते हैं इन options को कैसे use करते हैं यह हम आपको पहले भी सिखा चुके हैं इनकी सहायता से आप selected paragraph की setting कर लें जो भी alignment रखना है, indentation आपको left right में क्या रखना है, spacing कितनी देनी हैं यह सब setting करते हैं और उसके बाद okay पर click कर दें यह देखिए setting के बाद हमारा जो पूरा text है वो इस तरह से नजर आ रहा है इस तरह से आप shortcut menu के और भी जो बाकी options हैं उनका उप्योग कर सकते हैं MS Word में काम करते वक्त जब भी किसी data को select करते हैं तो ठीक उसके उपर की तरफ mini toolbar का pop-up आ जाता है कई बार हमें इस toolbar की जरूरत होती है और कई बार यह उप्योग में नहीं आता है जब हमें इसके जरूरत नहीं होती है तब भी data select करते ही यह दिखाई देने लगता है और यही कारण है कि यह हमें एक समस्या लगने लगता है और बार बार pop-up आने के कारण हम परिशान होते हैं इस वीडियो में हम इसी समस्या का समाधन बता रहे हैं इस word document में हमने कुछ text लिख रखा है देखिए जैसे ही हम इस text में से कुछ भी select करेंगे तो यह mini toolbar दिखाई देने लगेगा data select करने पर हर बार mini toolbar ना दिखे उसके लिए file tab पर क्लिक करें यहां दिखाई दे रहे options में से options पर क्लिक करें ऐसा करते ही एक dialogue box उपन होगा इसमें आपको कई सारे options दिखाई देंगे यहां पर एक option है show mini toolbar on selection यह by default selected रहता है इसे uncheck करने के लिए यहां पर क्लिक कर दीजिए और ok पर क्लिक कर दीजिए अब यदि हम कोई data select करते हैं तो यह देखिए mini toolbar का pop-up नहीं आया यदि आपको mini toolbar चाहिए तो data select करने के बाद उस पर right click कर दें तो यह देखिए mini toolbar shortcut menu दोनों आ गए हैं और यदि आप दोबारा mini toolbar का pop-up चाहते हैं तो इस option को on करने के लिए वापस file tab में जाएं यहां पर options के अंदर जाकर के show mini toolbar on selection वाले option को टिक कर दीजिए इसके बाद ok पर क्लिक कर दें अब फिर से जब दे आप data select करेंगे mini toolbar का pop-up अपने आप आ जाएगा Microsoft Word में अक्सर हमें date और time insert करने की आवश्यक्ता होती है तो उन्हें document में कैसे insert कर सकते हैं Automatically उन्हें update कैसे कर सकते हैं और document के हर page पर उन्हें automatically कैसे insert कर सकते हैं आएए दिखते हैं insert tab पर क्लिक करें यहां text block में दिखाई दे रहे insert date and time option पर क्लिक करें यह date and time वाला dialogue box open हो गया है इसमें आपको कही तरह के formats दिखाई देंगे जैसे कि यह यहां पर ऊपर की तरफ date के formats हैं और यह नीचे जो है यह time के format है अगर आपको केवल time चाहिए हो तो आप इन में से कोई format चुन सकते हैं हमको date भी चाहिए और time भी चाहिए इसलिए हम इस format को चुन रहे हैं इस पर क्लिक करके अब हम okay पर क्लिक कर देंगे यह देखे date और time document में insert हो गया है आप चाहें तो हिंदी भाषा में भी date और time insert कर सकते हैं उसके लिए भी insert tab में जाकर insert date and time option पर क्लिक करें open हुए dialogue box में language option के drop down menu पर क्लिक करें यहां से हिंदी सिलेक करें हिंदी सिलेक करते ही देखिए सभी dates और time हिंदी में दिखाई दे रहे हैं यहां पर तारीख और समय हिंदी में आप देख सकते हैं इसमें से आप जो भी format चाहें उस format को चुन सकते हैं यह इसको सिलेक करके ok पर क्लिक कर दें यह देखिए date और time document में insert हो गया है अब यदि हम इस document को save करके computer बंद कर देंगे और उसके बाद जब भी इस document को खोलेंगे तो हमको यही time और यही date दिखाई देगी जो हिसमें हमने अभी डाली है पर अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप document खोलें तो date और time updated मिलें यानि जिस दिन और जिस समय आपने document खोला हो तो यहां पर आपको वही time और वही date नजर आए तो उसके लिए insert date and time वाले option पर क्लिक करके dialogue box में जो format चुनना है उसको चुने और उसके बाद update automatically वाला जो check box है उस पर क्लिक कर दें और फिर ok पर क्लिक कर दें अब यह अभी हमने जो date और time चुना है वह यह format है 16 जैन 18 और time है 4-7 pm अब इस document को हम save करके close कर देते हैं उस file को हमने close कर दिया था अब हम वापस से उस document को open करते हैं यह देखिए अब यहां पर आप देख सकते हैं उपर के जो दो formats हैं वो हमने update automatically बाला जो option था उसको चालू करने के पहले insert किये थे इसलिए देखिए उसमें कोई भी change नहीं है जिस समय हमने यह किया था उस समय चार बचकर 7 minute थे पर आप देखिए जैसे हमने document खोला है तो इस समय जो time हो रहा है वो यहां पर दिखाई दे रहा है यह चार बचकर 9 minute यहां पर नजर आ रहा है अब हम इन सारे formats को delete कर रहे हैं और हम आपको time और date insert करने का एक और तरीका बता देते हैं अभी जो हमने date or time insert करने का तरीका आपको बताया उससे आप केवल current page पर ही date or time insert कर सकते हैं अब अगर आप चाहते हैं कि हर page पर automatically date or time insert हो जाए तो उसके लिए header वाले part में double click करें यह double click करते ही एक नया design tab active हो गया है और इसके ribbon में कई सारे options दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर date and time option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने पर भी वही dialogue box open हो गया है जो पहले हुआ था अब इसमें से अपनी इच्छा नुसार date or time का format चुन लें और okay पर क्लिक कर दें यह देखिए यह date or time header में insert हो गया है अब आप page में नीचे matter पर कहीं बर भी क्लिक कर दें यह हमने double click किया आपको दिखाई देगा कि हर page पर date or time manually insert करने की ज़रूत नहीं है date or time हर page पर अपने आप insert हो गया है कई बार MS Word में काम करते वक्त हमें कुछ symbols insert करने के आवश्यक्ता होती है पर keyboard में वो symbols नहीं होते हैं और हमें वो symbols कहीं से copy करने पड़ते हैं आपको MS Word में ही यह symbols मिल सकते हैं आएए देखते हैं कैसे यहां document में आप देख सकते हैं कि कुछ text लिखा हुआ है जिसमें ग्यान यग्य का address है और नीचे यहां पर एक phone number है अब हमें यहां phone का symbol insert करना है तो उसके लिए insert tab के symbols ब्लॉक में जाएंगे और यहां symbol option के arrow पर क्लिक करेंगे यहां हमें कुछ symbols दिखाई दे रहे हैं और symbols देखने के लिए more symbols पर क्लिक करें उस पर क्लिक करते ही यह dialogue box open हो गया है इसमें आपको fonts दिखाई दे रहे हैं और उनके symbols दिखाई दे रहे हैं अभी जो font हमने select किया है उसमें designer symbols नहीं है अगर वो आपको चाहिए तो उसके लिए हम font change कर लेते हैं designer symbols के लिए हम यहां से webdings font चुन लेंगे यह देखिए इसमें धेर सारे symbols हैं हमको चुकि mobile phone का symbol चाहिए तो यहां पर हमको mobile का symbol मिल जाएगा इस पर click करके insert पर click कर देंगे और close कर देंगे यह देखिए mobile नंबर के सामने के mobile का symbol आ गया है अब अगर इसका size बड़ा करना हो तो उसके लिए इस symbol को select करें और home tab में जाकर font size पर जाएं और यहां से जो भी size आपको चाहिए हो वो select कर लें यह देखिए सिंबल का size पढ़ गया है MS Word में हमें कुछ themes मिलती हैं जिनमें font, font style अलग-अलग तरह से set होती हैं इन themes की साहता से आप document को एक अच्छा लुप दे सकते हैं चलिए हम आपको document में theme set करना बता देते हैं यहां हमने कुछ text लिखा हुआ है इस text को पहले कुछ styles दे देते हैं जिससे की theme अच्छे से समझ में आए यह हमारा title है तो इसको select करके हम home tab के styles block में से जो भी title style चाहें वो select कर सकते हैं हमने यह title style ले ली अब यह title के बाद के जो line है इसको हम heading बना देते हैं इसको भी select करके हम styles block में जाकर के यह अलग-अलग heading दी हैं उसमें से कोई एक heading चुन लेंगे यह हमने heading 1 ले ली अब उसके नीचे वाले paragraph को subtitle बना देते हैं यहां से हम कोई भी subtitle style चुन लेंगे यह कुछ styles हमने चुन ली हैं अब दिखते हैं कि document में theme कैसे set करते हैं उसके लिए design tab पर क्लिक करें यहां आपको themes और document formatting options दिखाई देंगे themes के drop down arrow पर क्लिक करें यह देखिए यहां पर काफी सारी themes दिखाई दे रही हैं आप जिस भी theme पर mouse ले जाएंगे उसका preview पीछे आपको document पर दिखाई देगा इसमें से जो भी theme आपको अच्छी लगे वो आप चुन सकते हैं themes के drop down menu में आपको कुछ और options दिखाई देंगे Reset theme from template option की सहायता से आप document को दोबारा normal कर सकते हैं जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए जो document है वो normal हो गया है हम वापस से वही theme चुन लेते हैं इसके नीचे एक option है browse for themes यदि आपने internet से कोई theme download की है तो इस option की सहायता से वो theme अपने computer में आपने जहां भी save की हो वहां से document में set कर सकते हैं इसके बाद option है save current theme जो भी theme आपने select की है उसको अगर आप save करना चाहते हैं तो इस option की मदद से आप उसे save कर सकते हैं हमको यह theme save नहीं करना है इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं और document में formatting करके आप आपको बता देते हैं document formatting में यह आपको कुछ templates दिखाई दे रहे हैं इन में से आप जिस पर भी mouse ले जाएंगे उसका preview आपको document में दिख जाएगा इसके drop down arrow पर क्लिक करने पर आपको सभी templates दिखाई देंगे इन में से जो भी template आप चाहें वो चुन सकते हैं साथ ही इस menu में नीचे कुछ और options दिए हुए हैं यदि आप document में से template हटाना चाहते हैं तो आप document को reset to default style set option की साहता से दोबारा normal कर सकते हैं और अगर आपको इसको save करना हो तो save as a new style set के मदद से आप इसे save कर सकते हैं अब हम आपको बताते हैं theme का color change करना उसके लिए colors option के drop down arrow पर क्लिक करें यहां से आप जो भी color चाहें वो चुन लें यह देखिए theme का color change हो गया है इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको theme set करना document formatting में अलग-अलग templates लगाना और theme का color change करना बताया था अब अगर आप theme के fonts बदलना चाहते हैं या paragraph setting करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं आये देखते हैं यहां हमने पहले से ही एक theme set करके उसमें template लगा रखा है और color भी change किया हुआ है हम इसमें fonts change करके देख लेते हैं उसके लिए design tab में fonts option के drop down arrow पर click करें यहां आपको काफे सारे fonts के list दिखाई देगी इसमें से जो font आप चाहें वो चुन सकते हैं यदि आप अपने अनुसार fonts को customize करना चाहते हैं तो उसके लिए इसे option में नीचे customize fonts option पर click करें उसपर click करते ही यह dialogue box उपन हो गया है इसमें कई सारे options आपको दिखाई देंगे यहां से आप heading के लिए अलग font चुन सकते हैं और body के लिए अलग font चुन सकते हैं यह देखिए इसका जो preview है वो आपको यहां इस चोटी से window में नजर आ रहा है यहां पर नीचे लिखा है complex script यह portion हिंदी भाशा के लिए है अगर आपका document हिंदी भाशा में हो तो उसके fonts को आप यहां से customize कर सकते हैं और इस window में यहां पर आप उसका preview देख सकते हैं यदि इस customization को आप कुछ नाम देना चाहते हैं तो वो आप यहां पर दे सकते हैं नहीं तो पहले से ही यहां पर एक नाम by default होता है हम इसको इसी नाम से save कर रहे हैं अब यह देखें यहां पर आप देख सकते हैं कि जो heading है मतलब title है, subtitle है वो तो अलग font में है और जो body text है वो अलग font में आ गया है इस तरह से जो customization हमने किया था वो document में set हो गया है अब हम paragraph spacing के बारे में समझ लेते हैं इसको समझने के लिए हम document में थोड़ा नीचे की तरफ जाते हैं जहां पर body text है अब हम paragraph spacing के drop down arrow पर click करेंगे तो एक menu open होगा इसमें पहले से ही set कुछ paragraph spacing दे रखी है जैसे पहला है no paragraph space तो इसमें आप देख सकते हैं एक के बाद एक paragraphs आते जा रहे हैं अगर आप compact लेंगे तो कैसा दिखाई देगा और बाकी भी जो options दिये हुए हैं उन पर जब आप mouse ले जाएंगे तो क्या changes आएंगे वो आपको यहां नीचे document में preview में दिख जाएंगे इसमें से आपको जिस भी तरह की paragraph spacing रखनी हो उस पर आप click कर सकते हैं और अगर आप अपने अनुसार spacing करना चाहते हैं तो custom paragraph spacing option पर click करें यह एक dialogue box उपन हो गया है इसमें आप अपने अनुसार spacing set कर सकते हैं यहां से आप paragraph position को set कर सकते हैं कि left से कितना margin होना चाहिए right margin से कितना space होना चाहिए paragraph का alignment क्या होना चाहिए पहली line कहां से शुरू हो paragraph के बीच में कितनी space होना चाहिए यानि paragraph के पहले कितनी space हो, बाद में कितनी space हो, line spacing कितनी हो, यह सारी चीज़ें आप यहां से set कर सकते हैं इस box में निए तरफ आपको दो और options दिखाई देंगे पहला है only this document यह option by default selected होता है इस option के selected होने से आप जो भी customization करेंगे वो केवल इसी document पर लागू होगा दूसरा option है new documents based on this template यदि आप इस option को select करेंगे तो जब भी आप ये theme किसी document में लगाएंगे तो paragraph spacing यही रहेगी हम केवल इसी document में ये paragraph spacing चाहते हैं इसलिए पहले वाले option को हम selected रहने दे रहे हैं और अब okay पर click कर देंगे अब ये देखिए जो भी changes हमने किये थे वो यहाँ पर set हो गए है कई लोग अपने word document में अपनी पहचान और copyright बताने के लिए watermark का स्टमाल करते हैं watermark एक तरह की digital seal यानी मोहर है जिसका उपयोग users अपने document या photos को इंटरनेट पर copy होने से बचाने के लिए करते हैं word document में watermark insert करने के लिए design टैब में जाएए यहाँ दिखाई दे रहे watermark option पर click करें click करने पर आपको यहाँ कुछ predefined watermarks के samples दिखाई देंगे इन में से किसी पर भी click करने पर वो document में insert हो जाएगा यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह watermark इस page पर आ गया है यदि आप अपनी इच्छा नुसार कोई watermark लगाना चाहते हैं तो उसके लिए watermark option के अंदर ही नीचे की तरफ custom watermark option मिलता है इस पर click करें यह देखिए एक छोटी सी window खुल गई है यहाँ पर text watermark by default selected है और इसे लिए इसके जो नीचे के सारे options हैं वो भी चालू है इसमें सबसे पहला option है language का आप जिस भी language में watermark चाहते हैं इस drop down arrow से वो language चुन सकते हैं जो भी language आप चुनेंगे उसके कुछ predefined watermark आपको यहाँ text के drop down arrow में मिल जाएंगे जैसे हमने हिंदी चुना तो यहाँ पे हिंदी भाशा में कुछ predefined text दिये हुए हैं हमको हमारा watermark English में चाहिए इसलिए हम English language चुन रहे हैं और यहाँ से हम इसके कुछ edefined text टेख लेते हैं जो भी text आपको चाहिए वह आप चुन सकते हैं पर अगर आपको अपना कोई text लिखना हैं तो इस box में क्लिक करके यहाँ पर वह text लिखते हैं अगला option font का है यहाँ drop down arrow से आप font चुन सकते हैं और यहाँ से आप font size चुन सकते हैं अगर आप auto चुनते हैं तो page के हिसाब से watermark का font size अपने आप set हो जाएगा इसके बाद नीचे है color का option यहाँ से आप जो भी color लेना चाहते हैं वह color चुन सकते हैं इसके बाद है layout option इसके मदद से आप यह select कर सकते हैं कि नीचे जो watermark दिखाई दे रहा है वो diagonal हो यानी तिर्चा हो या फिर horizontal हो यानी आढ़ा हो हम इसको diagonal रहने दे रहे हैं यहाँ पर नीचे आपको तीन options मिलते हैं apply, ok और cancel अगर यह setting आपको cancel करनी हैं तो cancel पर click कर दें और अगर आप इसको set करना चाहते हैं तो OK पर click करें पर अगर आप इसको set करने के पहले यह कैसा दिखेगा, यानि इसका preview देखना चाहते हैं तो apply पर click कर दें यह देखिए apply पर क्लिक करने पर हमको यह यहां पर अपना watermark नजर आ रहा है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका जो font size है वो इस page के हिसाप से छोटा लग रहा है अगर हम size को auto करते हैं और फिर apply पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए यह page के हिसाप से set हो गया है यहां पर semi transparent का जो option है by default selected होता है जिसके कारण जो watermark है उसमें जो भी color हमने चुना है वो हलका दिखाई देता है अगर हम इसको de-select कर देंगे और apply पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए आप देख सकते हैं कि यह काफी dark हो गया है dark होने के कारण जो text इस पर लिखा होता है कई बार उसको पढ़ने में परिशानी होती है इसलिए हम इसको वापस select कर रहे हैं और अब यह जो पूरी setting है वो हमको रखनी है इसलिए हम okay पर क्लिक कर देंगे यह देखिए जो text हमने लिखा था वो watermark की तरह यहाँ पर insert हो गया है अब हम आपको picture watermark insert करना बता देते हैं उसके लिए watermark option में जाकर custom watermark में जाए यहाँ पर उपर option है picture watermark का इस पर click करें यह select हो गया और इसी के साथ इसके options active हो गए है select picture पर click करें यहाँ पर आपको दो options मिलते हैं इस option की सहता से आप अपने computer में saved कोई picture watermark में लगा सकते हैं और इस दूसरे option की सहता से आप online कोई भी picture search कर सकते हैं हम अपने computer से कोई picture लेना चाहा रहे हैं इसलिए पहले option में browse पर click करेंगे अब जो भी picture आपको चाहिए उसको select करके insert पर click कर दें अगला option scale का है इसके वदद से आप picture की size set कर सकते हैं यहाँ पर अलग-अलग percent दिये हैं या तो आप उसके हिसाब से size चुन लें या फिर यहाँ पर भी आपको auto का option मिलता है अगर आप इस option को चुनते हैं तो page के हिसाब से picture का size अपने आप set हो जाएगा यहाँ पर हमने auto चुन लिया है और अब हम इसका preview देखना चाहते हैं इसलिए apply पर click करेंगे आप देख सकते हैं page के हिसाब से जो picture हमने select की थी वो watermark की तरफ set हो गई है अगर हम इसका कुछ और size चाहते हैं हमको यह बड़ी लग रही है तो हमने 100% इसको किया और फिर apply पर click किया तो यहाँ पर यह देखिए जो इसका size है वो size यहाँ पर नजर आ रहा है अगर आपको यह और छोटी चाहिए तो आप 50% भी इसको कर सकते हैं यहाँ पर एक option है wash out का जो की by default selected है यह text watermark में जो semi transparent option होता है उसी की तरह का है यह by default selected है इसकी वज़ा से यह जो picture है इसका color हमको धुनला या यूँ कहें हलका दिखाई दे रहा है अगर हम इसको deselect कर देते हैं तो जो भी इसका original color होगा वो दिखाई देगा apply पर click करने पर हमको उसका preview दिख जाएगा यह देखिए यह picture इतनी dark आपको दिखाई देगी इसलिए इस option को हम वापस select कर देते हैं और यह setting हमको रखनी है तो उसके लिए okay पर click कर देते हैं अब यदि आप किसी भी document से watermark हटाना जाते हैं तो वापस watermark option में जाकर remove watermark पर click कर दें यह देखिए watermark remove हो गया है document को सुंदर बनाने के लिए उसमें pages का background बदल कर उनको colorful बना सकते हैं उसमें कोई picture set कर सकते हैं, texture दे सकते हैं, pattern, border set कर सकते हैं जिसे की document अच्छा दिखे चलिए आपको बता दें कि यह सब आप कैसे कर सकते हैं उसके लिए page color option पर click करें यहां से आप जो भी color select करना चाहें वो कर सकते हैं यदि आपको और color options चाहिए तो more colors पर click करें यहां पर आपको कुछ standard colors मिल जाएंगे और custom option में आप अपने हिसाब से color को dark या light कर सकते हैं जो भी color चाहिए वो चन करके ok पर click कर दें यह देखिए यह color पूरे page पर set हो गया है अब अगर आप कोई effect देना चाहते हैं तो page color option पर click करें open हुए menu में से fill effects option पर click करें यहां पर पहला option है gradient इसके मदद से आपने जो भी color set किया है आप उसमें shedding दे सकते हैं इसमें आप कितने colors use करना चाहते हैं इसकी choice आपको मिलती है पहला option है one color अगर आप यह चुनते हैं तो इसी को आप dark या light कर सकते हैं और अगर आपको color change करना हो तो यहां से भी आपको color change करने का option मिलता है इसी एक color के अंदर ही light और dark shading आपको कैसी दिखेगी वो नीचे नजर आ रहा है अगर आप दो अलग-अलग color में shedding चाहते हैं तो उसके लिए two colors को आप select कर सकते हैं color one में हमने एक तो यह color लिया और color two में हमको यह दूसरा color चुन सकते हैं यहां पर नीचे shading styles दी हुई हैं colors चुनने के बाद आप shading style चुन सकते हैं अगर आपको horizontal चाहिए तो shading horizontal होगी और उसमें भी यह अलग-अलग 4 variants दिये हुए हैं इनने से आपको जो पसंद हो उस पर जब आप click करेंगे तो वह sample में आपको दिखाई देगी अगर लेंगे तो shading vertical होगी इसी तरह से diagonal up, diagonal down यह अलग-अलग तरह की shading styles हैं और उसके variants हैं colors में तीसरा option है preset का drop down arrow पर जाने पर आपको यह अतने सारे options मिलते हैं यह अलग-अलग आप देख सकते हैं कैसे लगेंगे और इसमें भी shading styles आप change कर सकते हैं अगला option इसमें है texture का अगर आपको page का texture बदलना है तो वो आप यहां से ले सकते हैं जो texture आपको पसंद हो वो आप चुन सकते हैं यहां पर यह already कुछ textures दिये हुए हैं इनमें से पसंद है तो आप इसमें से चुन लें और अगर आपको कोई दूसरा texture लेके आना है online या फिर अपने computer में से ही तो other texture पे जाकर के वो आप लेकर आ सकते हैं pattern अगर आपको page पर डालना हो तो जो color हमारा selected है उसी के अंदर यह अलग-अलग patterns आ रहे हैं अगर आप यहां पर color change करना चाहते हैं तो उसका color change कर सकते हैं यह देखिए हमने color change किया तो patterns का color भी change हो गया है color में भी foreground और background दो अलग-अलग options हैं यहां पर background हमारा white है foreground का हमने color change किया है अगर आप background का color भी दूसरा रखते हैं तो वो भी change हो जाएगा यह देखिए अब background का color भी बदल गया है अब अगर आप page पर कोई picture set करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं अगला option वही है picture पर click करने के बाद select picture पर click करें और जैसा कि हमने आपको picture को watermark के रूप में set करना बताया था उसी तरह से आप computer से या फिर online picture सर्च करके लेकर करके आ सकते हैं हमने अपने computer में से saved picture select कर ली है insert पर click करते ही वो page पर set हो जाएगी यहाँ पर आप preview देख सके हैं अब अगर हमको यह picture चाहिए तो उसके लिए हम ok पर click करेंगे इसी तरह से जिस भी option पर जाकर के आप कोई setting करेंगे उसको apply करने के लिए आपको ok पर click करना होगा यह देखे हमारे page पर background के रूप में यह picture set हो गई है अब हम आपको page पर border set करना बता देते हैं उसके लिए page borders पर click करें यह एक window open हुई है इसमें पहले setting के नीचे दिखाई दे रहे types में से border का type चुन लेंगे यहां से हमने box type चुन लिया है अब यहां से border की line style आप चुन सकते हैं कि किस तरह की line आपको चाहिए इसके बाद यहां से आपको अगर border में color देना है तो वो color आप चुन सकते हैं इसके बाद अगर आपको उसकी width घटानी या बढ़ानी है तो वो आप इस option के साहता से कर सकते हैं यहां पर preview में आप देख सकते हैं जो भी changes आप कर रहे हैं या जो भी setting आप कर रहे हैं वो यहां पर दिखाई दे रही है जब setting हो जाए तो आप ok पर click कर दें अगर आप line style नहीं चाहते हैं उसकी बज़ाए art यूज़ करना चाहते हैं तो यहां drop down arrow पर click करें अब यहां पर अलग-अलग art आपको मिलते हैं इसमें से जो भी आप चुनना चाहें वो चुन सकते हैं अब यह सारी setting हमने कर दी है अब हम ok पर click कर देंगे तो यह देखिए वो border यहां हमारे page पर set हो गई है अब यह जो border हमने set की थी वो यहां पूरे document पे हर page पर आ गई है अगर आप चाहते हैं कि वो किसी एक ही page पर आये या दूसरे page पर ही आये तो यहां पर आपको option मिलता है apply to का यहां पर आपको अलग-अलग options मिलते हैं आप border को पूरे document में रख सकते हैं केवल first page पर रख सकते हैं पर छोड़कर के बाकी पर रख सकते हैं यह सारे options यहां हैं आपको इसमें से जो चाहिए हो आप चुन लें जैसे हमने पहले page को छोड़कर के बाकी सारे pages पर border चाही है वो हमने यहां पर सेट कर दिया है अब okay पर क्लिक करेंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं first page पर border नहीं हैं बाकी के pages पर border सेट हो गई है आपने अक्सर अखबारों में dictionaries में देखा होगा कि text दो या तो से ज्यादा columns में लिखा होता है आपको भी अगर किसी document में columns की जरूरत हो तो वो आप कैसे insert कर सकते हैं या already लिखे text को columns में convert करना हो या फिर दो या दो से अधिक columns में एक साथ काम करने के लिए columns break करना हो तो ये सब आप कैसे कर सकते हैं आए दिखते हैं यहां पर हमने एक file ली है जिसमें की पहले से ही matter type किया हुआ है अब इस matter को हम column में convert करना चाहते हैं तो उसके लिए हम layout टैड में जाएंगे और यहां से columns option में सबसे नीचे option मिलता है more columns इस पर जाएंगे यहां पर भी उपर जो आपको options मिलते हैं वो सारे हैं presets में एक column, दो columns, तीन columns, left और right यह पाचों आपको मिलते हैं इसके अलावा और अगर आपको columns चाहिए तो वो number आप यहां से भी चुन सकते हैं मालेज़े आपको चार columns चाहिए तो आप यहां से उसको set कर सकते हैं columns के बीच में अगर आप lines चाहते हैं तो यहां पर line between बाले checkbox पर click कर दें यह देखिए preview में आप देख सकते हैं दोनो columns के बीच में यह line आ गई है इसके साथ ही आप columns के width और spacing भी set कर सकते हैं by default यहां पर नीचे equal column width को option selected होता है याने जो भी width होगी या जो भी width यहां पर आप लेंगे वो सारे columns में equally आएगी पर अगर आप अलग-अलग columns की width अलग-अलग चाहते हैं तो उसके लिए इस checkbox पर click कर दें याने इस option को deselect कर दें अब यहां पर आप देख सकते हैं कि चुकि हमने दो columns चुने हैं तो यह दोनों options यहां पर चालू हो गए हैं अगर हम three columns चुनेंगे और इस option को deselect कर देंगे तो यह देखिए width के लिए तीनों जो columns हैं वो यहां पर active हो गए हैं यह देखिए preview में आप देख सकते हैं कि जैसे हमने width change की है उस हिसाब से यहां पर अलग-अलग columns अलग-अलग चुड़ाई के नजर आ रहे हैं अगर आप columns के बीच की spacing भी अलग-अलग रखना चाहते हैं तो वो spacing आप यहां से घटा बढ़ा सकते हैं अलग-अलग columns की spacing अलग-अलग करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं यह देखिए दूसरे और तीसरे column के बीच की जो spacing है वो बढ़ गई है अभी हम इसको equal कर रहे हैं अब यहां पर apply to में आपको option मिलता है कि आप ने यह जो setting की है वो पूरे document पर apply करना चाहते हैं या फिर जहां पर भी आपका cursor है उसके आगे आपको यह apply करनी है अभी हम चुन रहे हैं whole document और उसके बाद हमने ok पर click कर दिया अब यहां पर आप देख सकते हैं पूरे document में यह 3 columns आपको नजर आएंगे हमारा पूरा text तीन columns में बढ़ गया है और उसके बीच में चुकि हमने line चुनी थी इसलिए वो line भी दिखाई दे रही है अब हम इसको वापस normal कर देते हैं मान लीजे हमको शुरू के 3-4 paragraphs के बाद का जो matter है उसको column में convert करना है यह हमने यहां पर cursor रख दिया जहां से भी इसको column में convert करना है वहां cursor रखें अब यहां से उपर का जो matter है वो हम columns में नहीं चाहते इसके आगे का जो matter है वो हम columns में चाहते हैं तो यह हमने cursor उस point पर रख दिया है अब हम वापस columns वाले option में जाएंगे more columns वाले option में जाकर के सबसे पहले 3 columns चाहिए तो 3 columns ले लेंगे line हमको बीच में चाहिए तो हमने line between भी चुन लिया और अब apply to में हम चुनेंगे this point forward अब हम जैसे ही okay करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जहां पर हमारा cursor था यह उपर का matter तो वैसा ही है normal जहां हमारा cursor था उस point से आगे का जितना भी matter है वो 3 columns में convert हो गया है हम इसको वापस normal कर रहे हैं अब यहां पर जाकर हम फिर से देखते हैं यहां पर देखिया जब whole document selected है तब start new column वाला एक जो option है वो अभी active नहीं है जैसे ही हम this point forward वाला option चुनते हैं तो यह option active हो जाता है अगर हम इसको select करते हैं तो जो हमारे columns आएंगे वो नए page से आएंगे हम okay करके देखते हैं अब यह देखिये नए page से यह columns आना शुरू हुए हैं और पहला हमारा जो page था उस page जिस list को हमने normal रखा था वो वैसा ही normal है और बाकी के columns अगले page से आना शुरू हुए हैं हम इसको फिर से normal करते हैं और दूसरे और जो options हैं आपको वो भी बता देते हैं अब अगर आप चाहते हैं कि इस पूरे text में से आपको कुछ selected part को ही columns में convert करना है तो उसके लिए आप उतना पार्ट चुल लें हम अपने पूरे text में से बीच के दो तिन paragraphs चुन रहे हैं हम चाहते हैं कि बस ये जो दो paragraphs हैं ये column में convert हो जाएं तो इसके लिए हमने इनको select कर लिया है अब हम वापस columns वाले option में जाएंगे यहां से more columns में जाएंगे हम चाहते हैं ये दो columns में आएं बीच में line आ जाए तो line between चुन लिया अब यह देखिए जैसे हमने matter select किया apply to में selected text का option आ गया है अब हम ok पर click कर देंगे अब आप यहां पर देख सकते हैं केवल selected part ही columns में convert हुआ है उसके उपर का matter और जो नीचे का matter है वो normal है ये तो आपने देखा कि अगर आपके पास पहले से matter लिखा हुआ हो तो उसको किस तरह से आप columns में convert करें अब हम देखते हैं कि अगर हमको कोई matter type करना है यानि खाली document है हमने कोई नई फाइल ली है और नए सिरे से हमको चीज़े उसमें type करनी है और matter को type करने के पहले ही हम column insert करना चाहते हैं तो उसके लिए हम एक नई फाइल ले लेते हैं अब यहां पर कुछ भी type किया हुआ नहीं है हम चाह रहे हैं कि जो भी type हो वो columns के अंदर आए तो उसके लिए हम layout option में जाएंगे अब यहां से आपको एक दो तीन जो भी columns चाहिए वो चुन सकते हैं यहां पर left option भी है इसमें आप देख सकते हैं अगर आप left चुनेंगे तो left वाला column छोटा रहेगा बाकि दूसरा column बढ़ा होगा अगर right चुनेंगे तो right वाला column छोटा रहेगा और दूसरा column बढ़ा रहेगा यहां से हम चुन रहे हैं two हमको तो columns चाहिए यह two हमने चुना और अब जब हम यहां पर matter type करेंगे तो matter पहले वाले column में type होता जाएगा अभी आप यहां पर देख सकते हैं कि यह पूरा जो matter है यह पूरे page पर ना करके एक ही column में type होता जा रहा है और जब तक यह पहले page पे पहला column पूरा नहीं भर जाएगा तब तक matter दूसरे column में नहीं जाएगा यह देखे हम इस तरफ click कर रहे हैं पर यह cursor यहां पर नहीं आ रहा है अब यह देख सकते हैं आप यहां पर पहले page पर हमारा पहला column जो है वो पूरा भर गया है अब इसमें हम अगर कुछ भी type करेंगे तो वो अपने आप अप second column में type होना शुरू हो जाएगा अगर तीन columns होंगे तो पहले पहला वाला column भरेगा फिर तूसरा और उसके बाद फिर आप तीसरे column में type कर सकते हैं पर मान लीजिए कि आपको document में verbs type करनी हैं और आप एक साथ तीन columns में उनको type करना चाहते हैं सबसे पहले आपको first form type करना है फिर second form फिर third form और यह काम आप एक साथ करना चाहते हैं कहने का ताद पर यह है कि आप type करते समय तीनों columns में एक साथ काम करना चाहते हैं यानि first form आपने पहले column में type किया, second form आपने दूसरे column में type किया और third form आपने तीसरे column में type किया तो उसके लिए आपको columns को break करना पड़ेगा उसके लिए हम एक नई file ले ले लेते हैं अब यहाँ पर हमको तीन columns में matter type करना है तो सबसे पहले हम चुनेंगे तीन कॉलम्स हमको लाइन चाहिए बीच में तो हमने ये भी ले ली सबसे पहले ये हमको टाइटल डालना है पहले कॉलम में हमने लिखा First Form और अब हमको तूसरे कॉलम में जाना है तो उसके लिए हमको कॉलम ब्रेक करना पड़ेगा उसके लिए layout tab में कि यहाँ पर option मिलता है breaks इस पर click करके हम column पर click कर देंगे अब यह देखिए अपने आप line आ गई है और दूसरे column में हम आ गए हैं यहाँ पर हमने लिखा second form अब हमको जाना है तीसरे column में तो वापस हम breaks में जाएंगे और यहाँ से चुनेंगे column यह हम आ गए हैं तीसरे column में यह हमने column break कर लिए हैं तो अब आगे हम जो भी type करते जाएंगे वो इसी तरह से पहले column में फिर दूसरे column में फिर तीसरे column में type हम कर सकते हैं उसके लिए पर आपको यह ध्यान रखना है कि करसर वहां ले जाना पड़ेगा अब जैसे यहां पर हमने वर्प्स लिखना शुरू की सबसे पहले लिखा गो यहां से हमने क्लिक किया second column में एंटर करके अगली लाइन पर आए और यहां पर लिख्या वेंट इसके बाद हम तीसरे column में जाएंगे एंटर करके अगली लाइन पर आकर हमने लिख दिया gone इसी तरह से आप एक साथ तीनों columns में टाइप कर सकते हैं आपने कई बार देखा होगा कि अखपारों में या किताबों में किसी शब्द के आगे star लगा हुआ होता है और नीचे की तरफ उसका अर्थ दिया होता है उसे footnote या endnote कहा जाता है आईए देखते हैं इसे कैसे insert किया जाता है footnote और endnote से आप अपने file में लिखे गए किसी भी शब्द का मतलब उसी page पर नीचे या फिर file के end में लिख सकते हैं इससे ये फायदा होगा कि जब आप अपनी file किसी को mail करेंगे या किसी दूसरे व्यक्ति को पढ़ने के लिए देंगे तो वो उस शब्द का मतलब नीचे पढ़ सकता है या फिर जब वो उस शब्द पर mouse का arrow लेकर जाएगा तो उसे उस शब्द का मतलब लिखा हुआ दिख जाएगा चलिए पहले हम footnote insert करना बता देते हैं यहाँ इस page पर कुछ text लिखा हुआ है अमाल लेजिए यहाँ पर PC जो लिखा हुआ है हमको इसका मतलब समझाना है इसके लिए footnote insert करना है तो उसके लिए PC जहाँ लिखा है उसके आगे क्लिक करें या फिर आप इसे select भी कर सकते हैं अब reference टैब में जाकर insert footnote पर क्लिक करें यह देखिए हम page के end में आ गये हैं यहाँ पर one लिखा हुआ है अब हम यहाँ पर PC का मतलब लिख देते हैं यह हमने meaning लिख दिया अब हम वापस document में उपर की तरफ चलते हैं यह देखिए यहाँ पर PC के आगे भी one लिखा हुआ आ गया है अब हम चाहें तो page के end में जाकर इसका meaning देख सकते हैं कि यहाँ पर या फिर जब भी हम माउस का arrow इस पर ले जाएंगे तो इसका मतलब एक छोटे से box में लिखा हुआ दिखाई देगा यह यहाँ आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है personal computer अब हम इसको डिलीट कर देते हैं डिलीट करने के लिए इसके आगे माउस से क्लिक करेंगे और फिर keyboard पर डिलीट की दबा देंगे यह यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा और नीचे फुटनोट से भी डिलीट हो जाएगा देखिए अब यहाँ पर भी वो नजर नहीं आ रहा है यह तो हमने अभी आपको फुटनोट के बारे में बताया अब हम आपको end note के बारे में बता देते हैं पर पहले हम फुटनोट और end note में क्या अंतर है यह आपको बता देते हैं जैसे कि अभी हमने देखा फुटनोट का उपयोग पेज के आखिर में शब्दों का मतलब लिखने के लिए किया जाता है जबकि end note का उपयोग फाइल के last में यानि हमारा जितना भी text फाइल में लिखा हुआ है वो जहां पर खतम हो रहा हो जस्ट उसके नीचे शब्दों का मतलब लिखने के लिए किया जाता है चलिए हम आपको end note इंसर्ट करना बता देते हैं एंड note इंसर्ट करने के लिए भी जिस भी शब्द पर आपको end note लगाना हो उस शब्द के आगे क्लिक करें या फिर उसे सिलेक कर लें हम PC के आगे ही क्लिक कर रहे हैं अब reference टैब में जाकर insert end note पर क्लिक करेंगे यह देखिए हम जहां पर भी हमारा पूरा text खतम हुआ है उसके नीचे आ गए है यह यहां पर one लिखा हुआ आ गया है यहां पर हम PC का मतलब लिख देंगे यह देखिए यहां पर PC के आगे one लिखा हुआ आ गया है और जब हम mouse यहां पर ले जाते हैं तो छोटे से box में उसका meaning personal computer लिखा हुआ दिख जाता है और जैसा कि आपने यहां पर देखा कि जब हमने footnote डाला था तो वो इसी page पर यहां नीचे PC का मतलब लिखा हुआ आया था पर अब जब हमने end note डाला है तो वो पूरा document खतम होने के बाद यानि पूरा text खतम होने के ब बाद end में आया है अगर आपको end note को भी delete करना हो तो इसे भी आप footnote की तरह delete कर सकते हैं यदि आपको किसी लिफाफे पर address प्रिंट करना हो या फिर कई ऐसे लेबल्स या स्टिकल्स प्रिंट करने हो जिन पर आपको एक समान address चाहिए जिनने आप envelops पर या कहीं और भी चिपका सकें तो ये envelops और labels options की सहता से किया जा सकता है तो आएए देखते हैं कि आप MS Word में किस तरह से envelops पर address प्रिंट कर सकते हैं और labels बना सकते हैं इसके लिए mailings tab के अंतरगत create block में जाएए यहां आपको दो options मिलेंगे envelops और labels अगर आपको किसी को envelop भेजना है और उस पर आपको sender और receiver यानि envelop भीजने वाले और प्राप्त करने वाले दोनों विक्तियों का address प्रिंट करना है तो उसके लिए आप इस option का उप्योग कर सकते हैं इस option पर click करने पर एक dialogue box open होगा इसमें आप दो options देख सकते हैं यहाँ पर आप delivery address लिख सकते हैं मतलब जिसे भी आपको envelop भेजना है उसका address यहाँ पर लिख दीजिए नीचे यहाँ पर written address लिखते हैं यानि अगर या letter या envelope deliver नहीं हो पाता है तो वो किस address पर वापस आए वो address हो गया written address यहाँ पर यह envelope का size दिया हुआ है और इस तरह से इसमें यहाँ पर written address आएगा और यह यहाँ पर delivery address आएगा अगर आपको envelope का size कुछ और रखना है तो options में जाएं यहाँ पर यह अलग-अलग sizes दिये हुए हैं इसमें से जो size आपको चाहिए वो आप चुन सकते हैं नीचे preview में आपको दिखता जाएगा कि वो size कितना बढ़ाएगा और कैसा आएगा जो भी size आपको ठीक लगे उसे आप यहाँ से देख लें एक बात का ध्यान रखें कि जब भी आप size select करेंगे तो ही वो preview में आपको दिखाई देगा केवल माउस ले जाने पर दिखाई नहीं देगा size select करने के बाद okay पर click कर दें अब add to document पर जाकर click करें यहाँ पर यह आपसे पूछेगा कि आपने जो return address दिया है वो आप as a default set करना चाहते हैं यानि कि जब भी आपको envelope भेजना हो तो return address हमेशा यही आए अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो yes पर click करें और अगर नहीं तो फिर no पर click करें यह देखिए यह envelope आ गया है इसमें यह delivery address है जहां पर की हमको envelope भेजना है और यह है written address जहां पर अगर envelope deliver नहीं होता है तो वो वापस आ जाएगा अब आप इनका print ले सकते हैं चलिए अब labels option का उपयोग सीख लेते हैं इसका उपयोग हमें तब करना होता है जब माल लीजे आपके पास envelops हैं और आपको उन पर या कहीं और addresses चिपकाने हैं और उसके लिए labels बनाने हैं या फिर आप cds या dvds या फिर files पर चिपकाने के ल stickers बना सकते हैं इसके लिए आप इस option पर जाएं यहां पर labels option खुला हुआ है अब आपको labels पर जो भी लिखना हो वो यहां लिखते हैं माली जी हमें address के labels बनाने हैं तो हम यहां पर वो address डाल देंगे अब अगर आपको size में कुछ change चाहिए तो आप options में जाएं अभी जो size है वो यह है और यहां पर आपको कई सारे options मिलते हैं जब आप यहां से कोई साभी size चुनेंगे तो यहां पर label information आ जाएगी यानि यहां पर उसकी height और width आपको change होती हुई नजर आएगी जैसे हमने यह option चुना तो देखिए यहां पर height और width चेंज हो गए हैं हमने लिए 30 पर page तो उसकी height यह रहेगी और width यह रहेगी अब जो भी size चाहिए उसको select करके okay पर click कर दें हमने जो size select किया है उसमें इस तरह का label बनेगा इसके बाद हम new document पर click कर देंगे यह देखिए हमने 30 पर page चुना था तो पूरे page पर 30 essay stickers आ जाएंगे यह सभी stickers एक ही नाम और address के हैं अगर आपको अलग अलग नाम और address के stickers चाहिए तो यहां इनमें आपको manually सबमें चिंजिस करना होंगे mail merge सुविधा से हम व्यक्तिकत पत्र, पत्रों के लिफाफों पर address और mailing list में लिखे प्रतिक व्यक्तिके mailing labels तयार कर सकते हैं कई बार हमें एक जैसे पत्र अनेक नामों और पत्रों के साथ भीजना होते हैं हमारी समस्या का समाधान mail merge सुविधा में है ये excel में हमारे पास उन लोगों की list है जिनको joining letters भेजना है इन लोगों को जो letter भेजना है उसमें लगभग सारा matter एक जिसा ही है केवल व्यक्ति का नाम, उसकी profile, joining city, reporting person इत्यादी अलग है और ये देखिए, इस list में हमारे पास हर व्यक्ति के बारे में ये सब जानकारी है अब हम 100 व्यक्तियों के लिए अलग-अलग letter टाइप करने से तो रहे हम चाहते हैं कि एक हे बार में इन सभी के लिए एक साथ letters तयार हो जाएं तो उसके लिए mail merge option का उप्योग कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे उसके लिए MS Word में mailing tabs में start mail merge option के drop down arrow पर क्लिक करें ये एक drop down menu open हो गया है जिसमें अलग-अलग format दिये हुए हैं जैसे कि letters, email messages, envelopes, labels, अत्यादी इन में से आप अपने text के हिसाब से format चुन लें हमें चुकि letter भेजना है इसलिए हम यहाँ से letters चुन रहे हैं अब हम जो letter भेजना चाहते हैं वो type कर लेते हैं ये देखिए हमने joining letter का पूरा format बना लिया है जिसमें हमने उस वक्ति का नाम, उसकी profile, joining city इत्यादी नहीं लिखे हैं multiple letters प्रिंट करने के लिए start mail merge block में select recipients option पर क्लिक करें open हुए menu में से use an existing list option पर क्लिक करें हम ये option इसलिए select कर रहे हैं चुकि हमने लोगों की list अल्रेडी बना रखी है अगर आपके पास list बनी हुई ना हो तो MS word में ही वो list कैसे बनाई जा सकती है ये हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे फिलहल हमारे पास list अल्रेडी तयार है इसलिए हम use an existing list option पर क्लिक करके आगे की process बता रहे हैं ओपन हुए dialogue box की साहता से वो sheet चुने जिसमें आपने employee के list बनाई हो उसके बाद open पर क्लिक करें open पर क्लिक करते ही select table का dialogue box open होगा इसमें उन sheets के नाम होंगे जो आपके Excel workbook में होंगी हमारे Excel workbook में दो sheets है जिस sheet में वो list है हम वो sheet select करके ओके पर क्लिक कर रहे हैं ओके पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि write and insert fields block के options active हो गए हैं और एक एक करके जहां जहां जो जो fields enter करनी है drop down menu से वो चुनते जाएंगे यहां पर हम आपको बता दें कि drop down menu में यह जो आपको fields नजर आ रही हैं यह हमने जो आपको Excel sheet बताई थी उसके headings हैं अब यहां पर हम dear के आगे recipient का नाम लिखना चाहते हैं तो यहां पर क्लिक करके insert merge field option के drop down menu से हम चुनेंगे name वैसे ही profile के लिए drop down menu से profile चुनेंगे और जहां जहां जो जो fields insert करनी है वहां क्लिक करके drop down menu से उस उस field पर क्लिक करते जाएंगे हमने सारी field center कर दी हैं अब उन्हें देखने के लिए preview results option पर क्लिक करेंगे यह देखिए recipient का नाम प्रोफाइल त्यादी आ गया है ऐसे ही यदि आप आगे के recipients देखना चाहते हैं तो आगे वाले arrow पर क्लिक करके देख सकते हैं हमने 100 recipients के list बनाई थी इन 100 recipients के joining letter एक साथ print करने के लिए finish and merge option पर क्लिक करेंगे और open हुए drop down menu से print documents पर क्लिक करेंगे इस option को क्लिक करने पर एक dialogue box open होगा इसमें आपको तीन options दिखाई देंगे इसमें all by default selected रहता है यदि आप जितने भी recipients हैं उन सभी के joining letters को print करना चाहते हैं तो all selected रहने दें यदि आप केवल इसी letter जोकि अभी खुला हुआ है उसको print करना चाहते हैं तो current record को select करें और यदि आप कुछ particular range के letters को जैसे की आपकी list में serial number जो दिये हैं उसमें 50 serial number से 15 serial number तक या फिर 20 से 50 तक के letters को print करना चाहते हैं तो यह option select करके यहां पर range डाल दीजिए और ok पर click कर दीजिए आप range अपने हिसाब से कुछ भी चुन सकते हैं हम सभी letters को print करना चाह रहे हैं इसलिए all को selected रहने देंगे और ok पर click करेंगे इस window पर भी ok पर click करके सभी prints निकाल लेंगे अब मान लीजिए इन सभी letters के लिए हमको envelops पर addresses print करना हैं तो आप start mail merge option से envelop चुने envelops पर address print करना हम आपको पहले सिखा चुके हैं पर उसमें एक समय में एक ही address print किया जा सकता था पर इस option के मदद से आप एक ही बार में एक साथ अलग अलग लोगों के addresses print कर सकते हैं envelops option चुनने पर ये dialogue box open हो गया है इसमें से आप अपने अनुसार envelope की size select कर सकते हैं आप drop down menu में से जो भी size select करेंगे उसका preview नीचे देख सकते हैं आप चाहें तो font option की सहायता से envelope पर लिखे जाने वाले address का font style, size, color सब change कर सकते हैं हम इस option पर click करेंगे आप यहां पर काफी सारे options देख सकते हैं English text के fonts आप Latin text के नीचे दिखाई दे रहे options से change कर सकते हैं और Hindi text के fonts आप complex scripts के नीचे दिखाई दे रहे options से change कर सकते हैं All text के नीचे कुछ effects दे रखे हैं, इन में से आप text को जो effect देना चाहते हैं, वो select कर सकते हैं। आप जो भी style, color, effects इत्यादी select करेंगे, उसका preview नीचे देख सकते हैं। सारी setting कर लेने के बाद OK पर click करें। ये देखें, document का look envelope की तरह हो गया है। अब start mail merge block में select recipients option पर click करें। open हुए menu में से use an existing list option पर click करें। अब इस dialogue box की साहता से वो sheet चुन लें, जिसमें उन लुगों की list बनी है, जिन्हें joining letter भीशना है। open पर click करें। open पर click करते ही select table का dialogue box open होगा। इसमें उन sheets के नाम होंगे, जो आपकी excel workbook में होंगी। हमारी excel workbook में दो sheets हैं, तो जिस भी sheet में वो list है, उसे हम select कर लेंगे। और अब ok पर click करेंगे। return address के लिए यहां पर हम fields enter कर देंगे। उसके लिए insert merge field के drop down arrow पर click करेंगे। और जहां जहां जो जो fields enter करनी है, drop down menu से वो चुनते जाएंगे। और यहां पर delivery address के लिए यानि जिसको हमें joining letter भिजना है, उसके लिए हम fields enter कर देंगे। यह हमने सारी fields enter कर दी हैं, अब उन्हें देखने के लिए preview results option पर click करेंगे। ऐसे ही यदि आप आगे के recipients देखना चाहते हैं, तो आगे वाले arrow पर click करके देख सकते हैं। अब इन envelops को एक साथ print करने के लिए finish and merge option पर click करेंगे। और open हुए drop down menu से print documents पर click करेंगे। अब इस dialogue box से अपनी आवशक तानुसार्ट option चुन कर okay पर click करें। अब यहां okay पर click करके print निकाल लें। पिछली वीडियो में हमने आपको mail merge option का उपयोग करके पहले से बनी हुई list की सहायता से एक साथ कई लोगों के लिए letters तयार करना और envelops प्रिंट करना बताया था। इस वीडियो में हम आपको labels तयार करना और साथ ही उनके लिए word में ही list बनाना बता रहे हैं। तो सबसे पहले हम start mail merge के drop down menu में जा करके label का format select कर लेते हैं। यहां से label का size select करेंगे या फिर type select कर सकते हैं। यहां पर हमने 30 पर page चुना है। ओगे पर click कर दें। यह देखिए document label के format में आ गया है। आगे बढ़ते हैं और उन लोगों की list बना लेते हैं जिनके addresses के labels हम बना रहे हैं। उसके लिए select recipients option पर click करके drop down menu में से type a new list option select करें। यह new address list वाला dialogue box open हो गया है। इसमें आपको कई fields दिखाई देंगी जैसे की first name, last name, इत्यादी। इन में से जो field आप भरना चाहें वो भर दें। यह देखिए हमने एक entry कर दी है। इसमें हमने लगबग सारी fields भर दी है। अब यह तो हमने एक entry की नई entry करने के लिए new entry option पर click करें। यह देखिए नई row add हो गई है। इसमें आपको जो entries करनी हैं वो कर दीजिए। ऐसे ही आप जितनी चाहें उतनी rows add कर सकते हैं और उतनी entries करते जा सकते हैं। यह हमने कुछ entries कर दी हैं। अब दी गई fields के अलावा अगर आपको अपने अनुसार कोई field add करनी हो तो उसके लिए customize columns पर click करें। उपन हुए dialog box के साहता से आप कोई field add, delete या rename कर सकते हैं। किसी भी field को delete करने के लिए उसे select करें और delete option पर click कर दें। ओपन हुए dialog box में yes को select करें। ऐसा करते ही selected field delete हो जाएगी। किसी भी field को rename करने के लिए उसे select करें और rename option पर click करें। अब उस field के नाम में जो changes करना हों को कर दें। और okay पर click कर दें। यह देखिए field का नाम change हो गया है। यदि कोई नई field add करना चाहते हैं तो add option पर click करें। यहां पर field का नाम enter करें। और okay पर click कर दें। यह देखिए वह field list में दिखाई दे रही है। move up option की सहायता से आप selected field को उपर सरका सकते हैं जिससे कि वह field list में आगे दिखेगी। वैसे ही move down से आप किसी field को नीचे सरका सकते हैं जिससे कि वह field list में पीछे की तरफ दिखाई देगी। ओगे पर click करके हम इस dialogue box को बंद कर देते हैं। इस list को save करने के लिए ओके पर click कर दें। ओके पर click करते ही एक dialogue box open होगा। इसकी सहायता से आप address list को जहां भी save करना चाहते हैं वहां save कर सकते हैं। जिस तरह हमने labels के लिए list बनाई है उसी तरह आप letters, envelops, इत्यादी के लिए भी word में काम करते हुए ही list बना सकते हैं। अब हम पहले label पर insert merge field option की सहायता से जो field जहां चाहिए वहां enter कर देते हैं। यह देखिए हमने पहले label में fields एंटर कर दी हैं। अब हमें दूसरे labels में एक एक करके manually fields एंटर करने की जरूरत नहीं है। उसके लिए हम update labels option का उप्योग कर सकते हैं। इस पर click करने पर automatically सभी labels में आपके द्वारा बनाई गई fields एंटर हो जाएंगी। अब हम preview देख लेते हैं। आपने जितने भी लोगों की list बनाई हुई होगी उतने labels यहां पर दिखाई देने लगेंगे। उधारन के लिए हमने 5 लोगों की list बनाई थी तो यहां पर केवल 5 labels ही नजर आ रहे हैं। पर हमारी लंबी list होगी तो चुकि हमने 30 labels पर page चुना है तो यह पूरा page जो है वो 30 labels से भर जाएगा। अब माल लेजिए प्रिंट आउट निकालने से पहले आपको जो आपने list बनाई है उसमें कुछ changes करना है। जैसे यहां पर जो company के नाम हमने डाले हैं उधारन के लिए जिसको हमने XYZ, PQR यह नाम दिया है हमको यह company के नाम बदलने हैं। तो बनी हुई list में अगर हमको कुछ edit करना है तो उसके लिए edit recipient list पर क्लिक करेंगे। यहां से जिस भी list को edit करना है उसे select कर लेंगे। फिर edit पर क्लिक करेंगे, अब अपने अनुसार जो भी changes करना है वो करके OK पर क्लिक करें। यहां पर हमको एक recipient का company का नाम change करना था, वो हमने change कर दिया है, अब हम OK पर क्लिक कर देंगे। इस dialog box में yes पर क्लिक करेंगे और अब OK पर क्लिक कर देंगे। अब हम preview देख लेते हैं आप देख सकते हैं कि जो changes हमने list में किये थे वो यहाँ पर भी दिखाई दे रहे हैं अब आप इन labels का print out निकाल सकते हैं मानली जी आप कोई report बना रहे हैं या फिर कोई document चेक कर रहे हैं और उसमें आपको किसी भी चीज के details देखनी हैं चाहे वो कोई प्रसिद व्यक्ति हो, स्थान हो, कोई नियम हो या फिर कोई word ही क्यों न हो ऐसे में यदि आप MS word छोड़कर online search करते हैं तो कई बार लिखने या पढ़ने का flow तूट जाता है हम disturb होते हैं और इसमें काफी समय लग जाता है ऐसे में smart look up option की सहायता से आप word में ही किसी भी चीज के बारे में वेब से पूरी जानकारी निकाल सकते हैं चलिए आपको smart look up option का उपयोग बता देते हैं यहां पर हमने कुछ text लिखा हुआ है माल लिजे इसमें हमने Constitution of India के बारे में जानकारी चाहिए हम इसको select कर लेंगे अब या तो review tab में जाकर smart look up option पर क्लिक करें या फिर selected word पर right click करके open हुए menu में से smart look up option चुन लें यह देखिए एक side bar search results के साथ खुल गया है इसमें आपको selected text से संबंधित धेर सारी जानकारी मिल जाएगी जैसे हम Constitution of India के बारे में जानना चाहते थे तो यहां पर देखिए उसके बारे में जानकारी है यह Wikipedia की जानकारी है और more पर क्लिक करने पर आपको कुछ और web search results मिल जाएंगे यह India government की एक website खुल गई है आप चाहें तो दूसरे links को भी खुल करके देख सकते हैं यह हमने यहां पर click किया और यह india.gov.in website उपन हो गई है यहां पर आप देख सकते हैं भारतिय संभिधान की पूरी जानकारी दी हुई है अब हम यहां से इस web page को close कर देते हैं और यह देखिए वापस हम word document में आ गए हैं इसी तरह से माले जीए आप government of India act 1935 देखना चाहते हैं तो इसको select करके review tab में smart look up पर हमने click किया अब यह देखिए side bar में इस act के बारे में जानकारी आ गई है और बहुत सारी links यहां पर दी हुई है अगर आपको detail में इसके बारे में जानना हो तो कोई भी link खोल करके आप पढ़ सकते हैं जिस तरह से यह हमने अलग-अलग topics के बारे में जानकारी प्राप्त की इसी तरह से अगर आपको यहां किसी particular शब्द के बारे में जानना है उसकी definition या उसका meaning जानना है तो आप वो भी पता कर सकते हैं मान लेजे हमने यहां से honors शब्द को चुना इसको select करके smart look up पर click किया अब यहां पर side bar में explore के पास में define tab दिया हुआ है इस पर click करने पर यह हमको इस word के बारे में पूरी जानकारी यहां पर मिल जाएगी इसकी definition मिल जाएगी क्यानि यह word verb है या noun है या क्या है इसका मतलब क्या है उसका synonym क्या है यह सारी जानकारी आप देख सकते हैं यहां पर आपको नजर आ रही है इसका origin और यह सब दिया हुआ है और अगर आप चाहें तो यहां उपर इसे कैसे pronounce करना है इसका उचारण कैसे करना है आप चाहें तो यहां पर click करके उसका उचारण सुन भी सकते हैं इस तरह से अगर आपका कोई document अंग्रेजी में है और आपको अंग्रेजी समझने में थोड़ी दिक्कत आती है और आपके पास ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो की आपको उसे समझा सके तो आप MS Word के translate option की मदद ले सकते हैं हाला कि यह translation उतना सटीक नहीं होता है पर काफी हद तक आपको बात समझने में मदद मिल जाती है केवल अंग्रेजी ही नहीं बलकि इस option की साहता से आप किसी भी भाशा के matter को किसी दूसरी भाशा में translate कर सकते हैं उन languages में जो की इस option में available हूँ यहाँ पर हमने कुछ matter ले रखा है यह matter इंग्लिश में है इसको हम हिंदी में translate करना चाहते हैं इसको translate करने के लिए हम review tab के language block में translate option पर जाएंगे इस option पर क्लिक करते ही एक menu open होगा इसमें आपको कुछ और सब options दिखाई देंगे यदि आप पूरा document ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो पहला option सिलेक करें यहाँ पर इस dialogue box में yes पर क्लिक करें यह दिखें वे ब्राउजर में translator open हो गया है अब यहाँ से जिस भी भाषा में आप paragraph को translate करना चाहते हैं वो सिलेक कर लें यहाँ आपने सिलेक किया हिंदी इसके बाद इस arrow पर क्लिक करने पर यह पूरा की पूरा जो document है हमारा वो हिंदी में translate हो गया है जिस तरह से अभी हमने अंग्रेजी के matter को हिंदी में translate किया उसी तरह से जैसे यह हिंदी का matter है इसको अगर अंग्रेजी में या किसी दूसरी language में translate करना हो तो वो भी कर सकते हैं उसके लिए यहाँ पर हिंदी में अगर matter है तो हिंदी चुने और जिस language में translate करना है वो यहाँ से चुन ले इंग्लिश में करना हो तो इंग्लिश चुने किसी और language में करना हो तो वो चुन ले उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर दे यह देखे हिंदी का जो matter था वो इंग्लिश में translate हो गया है इसको हम वापस पहले वाली इस्थिति में ला रहे है यहाँ पर हम आपको एक बात बता दे आप पुरी तरह से इस translation पर निर्भर न रहें क्योंकि इसमें कहीं वाक्य में थोड़ी गड़बड हो भी सकती है तो यह आपको मदद करने के लिए ठीक है पर उसके बाद आप इसे जरूर पढ़ ले और जहां जो ठीक ना लगे उससे सही कर ले यहाँ पर उपर की तरफ कुछ व्यूज दे रखे हैं इसमें से आप जिस भी तरह के व्यूज में translation देखना चाहें देख सकते हैं जैसे side by side पर हमने click किया तो यहाँ पर आपको अंग्रेज ही भी दिख जाएगा जैसे अगर आपको compare करना हो कि यह translation बराबर हुआ है या नहीं तो आप एक side में English आपको नजर आ रहा है और दूसरी side में जो हिंदी हुआ है वो नजर आ रहा है ताकि आप इसे compare कर सकें इसी तरह से यहाँ पर कुछ और views भी दियें जैसे top bottom है इसमें English उपर और हिंदी नीचे आ गया original with over translation है इस option में आप जिस line पर pointer रखेंगे उतना उतना translation आपको उपर दिखता जाएगा और इसका उल्टा option यहाँ पर है इसमें translation के उपर जो original है वो hover करता हुआ दिखेगा जैसे पूरा हिंदी translation यह नजर आ रहा है आप जिस भी line पर आप pointer रखेंगे उसका जो original English है वो आपको एक छोटे से box के अंदर दिखाई देगा तो आप जिस भी तरह से इसे देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं अब हम आपको दूसरा option बता देते हैं translate के अंदर दूसरा option है translate selected text अगर आप text में से किसी एक particular word या किसी line को translate करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इसका उप्योग कर सकते हैं इसके लिए हम पहले वो phrase चुन लेते हैं हमने चुना government of India अब हम यह दूसरा option जो है उसपर क्लिक कर रहे हैं इस dialogue box में yes पर क्लिक करें यह देखें आपर side pen open हो गया है और इसमें translation में from और to आ रहा है तो हमारा matter तो English में है from में English रहने देंगे तू में हमको वो language चुननी है जिसमें हमको इसको translate करना है चुकि अभी हमने पहले Hindi चुना था इसलिए यहां पर अभी Hindi आ रहा है ना हो तो drop down arrow पर क्लिक करके आप language चुन सकते हैं अब यहां देखिए नीचे translation options आ गए है Government of India को हमने सेलेक किया था उसका Hindi भारत सरकार यहां पर दिया हुआ है आप चाहें तो इसे यहां से insert भी कर सकते हैं और अगर आपको इसको copy करना हो यह जो translation है उसको copy करना हो तो आप उसे copy भी कर सकते हैं अब हम आते हैं translate के तीसरे option पर तीसरे option है mini translator अगर आपको किसी भी selected text का तुरंत translation चाहिए हो तो वह आप इसकी मदद से कर सकते हैं इसके लिए यहां सबसे नीचे choose translation language जहां लिखाए वहां पर क्लिक करें अब यह open हुए dialogue box में choose mini translator language में translate to box के अंदर drop down menu से आप language चुन ले जिसमें आपको translate करना है हमने चुना Hindi और उसके बाद OK पर क्लिक कर दें अब आपको जिस भी शब्द का Hindi में अर्थ देखना हो उस पर pointer ले जाए जैसे यह हम constitution पर ले गए हैं उपर एक चोटा सा box आ गया जब हम वहां pointer ले जाते हैं तो वहां उसका Hindi मिल जाता है जैसे यह दिख रहा है समविधान ऐसे आप जिस भी word पर ले जाएंगे जैसे Republic यह हम Republic पर ले गए अब इसको उपर ले जाएंगे तो यह Republic का meaning गंडराज यहां पर दिखाई दे रहा है Mini translator की मदद से आप ना केवल एक शब्द या एक लाइन का translation देख सकते हैं बलकि अगर आपको पूरे paragraph का भी quick translation देखना हो तो आप वह भी कर सकते हैं यह हमने पूरे text को select कर लिया है और यह देखिए यहां पर जैसे ही selected text में कहीं भी हमने pointer रखा तो यह उसका पूरा translation आ गया है अब यहां पर नीचे कुछ और इसमें options हैं जैसे पहला है expand अगर आप expand पर क्लिक करेंगे तो यह side pen पर आपको इस तरह से यह पूरा translation दिखाई दे जाएगा आप चाहें तो यहां से इसे insert कर सकते हैं या copy कर सकते हैं और आप चाहें तो यह option आपको यही mini translator पर भी मिलता है उसके लिए पहले हम side pen close कर देते हैं यह देखिए expand के बाद दूसरा option यहां नीचे है copy इसके मदद से आप यह पूरा translation copy कर सकते हैं फिर इसमें तीसरा option है play यह जो पूरा text आपने select किया है अगर आप इस text को सुनना चाहते हैं तो वो इसके मदद से आप सुन सकते हैं पर यहां पर ध्यान रखें कि यह केवल English script में लिखे matter को ही पढ़ेगा यानि जिन languages को लिखने में ABCD alphabet का उपयोग होता है जैसे कि Spanish, French इत्यादी में लिखे matter को ही पढ़ेगा अन्य लिपियों जैसे कि Hindi या Arabic त्यादी में लिखे text को translate तो कर देगा पर उस text को play नहीं करेगा किसी और लिपी में लिखे matter play वाला यह जो option है वो बंद आएगा जैसे हम play पर क्लिक करेंगे यह शुरू हो जाएगा अब अगर आपको इसको बंद करना है तो stopper क्लिक करने यह stopper क्लिक करते ही यह बंद हो गया है और अगर आपको mini translator के बारे में कोई भी help चाहिए तो यहाँ पर help का option भी है यदे आप MS Word में काम करते वक्त किसी particular word या paragraph को explain करते हुए कुछ extra लिखना चाहते हैं और साथ ही यह भी चाहते हैं कि वो document में दिखाई ना दे तो उसके लिए आप comments option का उप्योग कर सकते हैं यहां हमने पहले से ही कुछ paragraphs लिख रखे हैं इसमें यहां नीचे एक short form है PDF अब हम इसके लिए comment insert करना चाहते हैं जिसे कि हमें इसका full form पता चल जाए तो सबसे पहले हम इसको select कर लेंगे अगर आपको किसी paragraph पर कोई comment करना हो तो आप पूरे paragraph को select कर लें अगर word पर करना है तो उस word को select कर लें यहां पर हमने short form को select कर लिया है अब review tab में जाकर new comment option पर click करें अब यह open हुए comment box में जो भी आपको type करना हो वो type कर दें यहां पर हमने लिख दिया है pdf means portable document format अब इस comment box को hide करने के लिए उपर जो एक cross का निशान नजर आ रहा है उस पर click कर दें यह देखे comment hide हो गया है पर यहां पर comment box का icon आप देख सकते हैं इसका मतलब इस paragraph पर या इस paragraph में किसी word पर कोई comment किया हुआ है यह हमने एक उधारण दिया है इसी तरह से आपको और भी जहां जहां पर comments देना हो वहां पर आप comments दे सकते हैं कि हमने एक जगह पर और comment दे दिया है और इसको height कर दिया है अब जब आप यह देखना चाहें कि document में कौन-कौन से comments inserted हैं तो उसके show comments option पर क्लिक करें यह देखिए जहां जहां जो भी comments दले हुए होंगे वो आपको यहां right hand side पर दिखाई दे जाएंगे जब आप pointer को उस comment पर ले जाएंगे तो वो word या paragraph highlight हो जाएगा जिसके लिए वो comment दला हुआ है हम दोबारा show comments option पर क्लिक करके comments को height कर रहे हैं previous और next option का उप्योग करके आप अगले और पिछले comments देख सकते हैं और यदि किसी comment को delete करना हो तो उस comment box पर क्लिक करें और comments block के delete option पर क्लिक कर दें कि देखिए वो comment delete हो गया है यदि आप अपने system को किसी अन्य user के साथ भी share करते हैं और अगर आपके word document में दूसरे user ने कोई editing या change कर दिये हो तो उसे आप कैसे track कर सकते हैं accept या reject कर सकते हैं आये देखते हैं माली जिये हमको Republic Day पर कोई speech देना है और वो speech हमने लिख करके रखी है अब जिस system पर हम काम करते हैं माली जिये उस system को और दूसरे लोग भी use करते हैं आप चाहते हैं कि अगर आपकी इस speech में कोई changes कर देता है या किसी भी प्रकार की editing कर देता है तो वो आपको पता चल जाए जो भी changes किये हो उनको आप track कर सकें उसके लिए इस document को save करने के पहले आप track changes वाले option को चालू कर सकते हैं उसके लिए review टैप पर जाएं और यहां से ये जो track changes वाला option है इस पर click करें अब ये option चालू हो गया है इसको हम देख सकते हैं इसमें कुछ भी type करके जैसे हमने कुछ भी editing की यहां पर कुछ भी type कर दिया यह देखे जैसे हमने type करना शुरू किया तो यह यहां पर एक line आ रही है इसका मतलब track changes का जो option हमने चालू किया है वो on है और यह line इसलिए आ रही है क्योंकि यहां पर उपर simple markup वाला जो option है वो चालू है हम इसको कर देते हैं no markup बाकी के option हम आपको बार में समझाएंगे अब अगर हम इसमें कुछ भी type करेंगे तो देखिए यहां पर इस तरह की कोई भी line या निशान कुछ भी नहीं आ रहा है अभी हमने जो भी कुछ type किया है इसको हम अटा देते हैं अब यहां पर एक और चीज हम आपको बता दें कि जैसे हमने track changes option पर क्लिक किया था तो यह option चालू हो गया अब अगर कोई इस पर क्लिक कर देगा तो यह option बंद भी हो सकता है हम चाहते हैं कि यह वाला option बंद ना हो उसके लिए drop down arrow पर क्लिक करेंगे और lock tracking पर क्लिक कर देंगे lock tracking पर क्लिक करते ही यह एक चोटा सा dialogue box खुल जाता है जिसमें कि आपको password एंटर करना है पर यह optional है अगर आप चाहें तो password दें और अगर आप password नहीं देना चाहते हैं तो सीधे ओके पर क्लिक कर दें तो देखिए यह वाला option जो है वो lock हो गया है पर अब इसका ज्यादा फाइदा आपको इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि जैसे ही lock tracking पर जाकर कोई भी क्लिक करेगा तो यह option अपने आप चालू हो जाएगा क्योंकि आपने कोई password तो देके ही नहीं रखा है इसलिए बहतर है कि यहाँ पर हम password देदें क्योंकि ऐसे में कोई भी वेक्ति हमारे अलावा इस option को बन नहीं कर पाएगा password देने के बाद उसे फिर से यहाँ confirm करने के लिए टाइप कर दें और रोके पर क्लिक कर दें अब यह देखें यह option lock हो गया है यहाँ पर हमने no markup चुन लिया है और अब हम इस file को save कर देते हैं और इसको close कर देते हैं हमारा जो document था उसको हमने track changes option on करके save कर दिया था अब माली जे हमको उस पर वापस काम करना है या उसको final touch देना है हमने उसको वापस खोला अब यहाँ पर जैसे ही हमने इस document को खोला तो यहाँ पर हमको कुछ चीजे नजर आ रही हैं जैसे कि यह यहाँ left hand side पर margin में यह कुछ red lines नजर आ रही हैं और उसी तरह से यह right hand side पर margin में यह एक ऐसा comments का box नजर आ रहा है तो इससे हमको पता चल रहा है कि इस के और कुछ नकुछ काम हुआ है इस document में कुछ नकुछ changes किये गए हैं अब वो क्या changes हैं यह हम देखना चाहते हैं जो formatting के changes हैं जैसे यहाँ पर Government of India Act जो है इसको italic कर दिया गया है तो यह तो हम देख पा रहे हैं पर इसके अलावा अगर दूसरे जो changes किये हैं तो वो हमको यहाँ पर एकदम से नजर नहीं आ रहे हैं अब tracking करने के लिए हम वापस review tab में जाएंगे यहां से हमको यह अलग-अलग options मिलते हैं सबसे पहला जो option है जिसमें की simple markup by default selected होता है और यह जो हमको changes यहां नीचे document में नजर आ रहे हैं यह जो lines नजर आ रही हैं यह इसी वजह से हैं क्योंकि यहाँ पर simple markup चुना हुआ है इस पर अगर हम click करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि जो भी changes हैं वो सब आपको नजर आ रहे हैं इतर right hand side पर उसकी detail नजर आ रही है जैसे यहां पर क्या formatting हुई है वो दिया हुआ है ऐसे यहां से जो word delete किया है वो यहां पर लिखा हुआ आया है और जो नया word डाला है वो अलब color में underline के साथ नजर आ रहा है यहां comment डाला है उसकी detail यहां दिख रही है कि comment क्या डाला हुआ है और उसके लिए कौन सा word delete किया है वो भी या नीचे नजर आ रहा है यह जो दो नए words insert किये थे वो हमको यहां पर red color में underline के साथ नजर आ रहे हैं यह all markup में आपको सारी changes इस तरह से दिख जाएंगे अगर यहां पर no markup होगा तो यह कुछ भी आपको नहीं दिखेगा यानि इस तरह से document अगर आपको दिखता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि इसमें कोई changes हुए है या नहीं formatting के अलावा बाकी changes आप नहीं दिखेंगे अगर आपको original document देखना है तो आप original पर क्लिक करें तो इसमें जो भी changes किये हुए हैं वो सब भट जाएंगे और जो original document था वो आ जाएगा यह देखिए government of India यह जो टैलिक किया हुआ था यह वापस novel हो गया है यहां पर January किया हुआ था जबकि original document में यहां पर November है इसी तरह से यह जो पूनस document था जो हमने save किया था अब हम इसको original के बजाए वापस जो change हो करके हमारे पास आया है उसको देखने के लिए all markup पर हम क्लिक कर देते हैं अब हम अगले option पर चलते हैं यह है show markup यहां पर देखिए यह comment, sync, insertion, deletions, formatting यह इतने सारे options हैं by default यह सब on रहते हैं और इसी changes हुए हैं वो सबकी सब दिखाई दे रहे हैं पर अगर आप कोई particular change ही देखना चाहते हैं जैसे आप देखना चाहते हैं कि कोई formatting हुई है क्या तो आप उस particular option को on रखें अगर आपको केवल वो ही words देखना है जो delete हुए है या insert हुए हैं तो आप insertion and deletion वाले option को on रखें जो change है comment वाला वही दिखा रहा है बाकी जो changes है वो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं वैसे यह सारे options on रहते हैं अगला option है balloons इसमें जो अभी selected सब option है वो है show revisions in balloons जिसकी वजह से हमको यहां side में इस तरह से यह options नज़र आ रहे हैं अगर आग अगला option चुनते हैं show all revisions in line तो दिखिए वो side में जो आपको detail में information नज़र आ रहे थी वो अब नहीं दिख रहे हैं उसकी बजाए यहीं पर जो words delete हुए हैं वो यहां पर आपको कटे हुए नज़र आ रहे हैं जो add हुए हैं वो underline के साथ red letters में नज़र आ रहे हैं और जो comment है वो आपको यहां पर अलग color में इस तरह से नज़र आ रहा है अब अगर आप last वाले option पर जाते हैं show only comments and formatting in balloons तो यहां पर आपको केवल formatting और comments वाले changes ही नज़र आएंगे उन्हीं की detail नज़र आएगी बागी जो changes है वो यहां पर इस तरह से दिखाए देंगे यहां पर last option है reviewing pen अगर आप drop down arrow पर click करेंगे तो दो options आपको मिलेंगे reviewing pen vertical और reviewing pen horizontal वर्टिकल पर अगर आप click करेंगे तो यह देखिए यहां left hand side पर vertical reviewing pen open हो गई है जिसमें की सारी changes दिये हुए हैं और अगर आप horizontal चुनते हैं तो यह देखिए नीचे इस तरह से horizontally आपको व इसके अंदर total कितनी changes हुए हैं क्या revision हुआ है वो सब आपको पता चल जाता है अब यह जो हमारे इस document में कुछ changes हुए हैं उसमें से माली जी हम कुछ changes रखना चाहते हैं और कुछ जो changes हैं उनको reject कर देना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले तो हम tracking को unlock कर लेते हैं लॉ हमने password डाला था वो password यहां पर डाल कर okay पर click कर देंगे अब यह देखिए changes block के जो options हैं वो सब चालू हो गए हैं अब अगर आपको यहां से किसी particular change को select करना है तो वो previous or next के साहर से आप कर सकते हैं जैसे आप next पर click करेंगे तो सबसे पहला वाला जो change है वो select हो जाएगा आगे वाले जो changes है वो select होते जाएगे और आपको वापस पीछे आना है पुराने वाले देखना है तो previous पर click करते जाएगे तो जो पहले वाले changes हो select हो जाएगे इसके बाद यहां पर option आपको मिलता है accept और reject का drop down arrow पर जब आप click करेंगे तो यहां पर अलग-अलग options हैं पह selected word में किये गए change को accept करके आगे वाले word पर चले जाएंगे यह जैसे हमने इस पर click किया तो यह वाला जो change selected था उसको accept करके हम यह अगले वाले change पर आ गए हैं अब अगला जो change है उसको हमको reject करना है तो हम reject पर जाएंगे अब यहां पर भी option वैसा ही मिलता है reject and move to next इस पर click करेंगे अब हम आ गए हैं अगले change पर इसको भी हमको reject करना है यह हमको जैनूरी नहीं जाएगा अगर यहां से हमने पहले option की बजाए दूसरे option को select किया तो यह वाला change reject हो जाएगा पर अगले वाले change पर यह नहीं जाए जैसे हमने यहां click कर दिया तो यह देखिए यहां से जो January लिखा हुआ था वो हट गया है पर अब यह अगला जो change था वो select नहीं हुआ है उसको हम next की मदद से कर सकते हैं यह देखिए अब हम next change पर आ गए हैं next change पर आने के बाद हम वापस accept पर गए यहां पर अगला जो option है वो है accept all changes अगर आप इस पर click करते हैं तो जितने भी changes होंगे वो सारे की सारे accept हो जाएंगे उसके बाद option है accept all changes and stop tracking इसमें जितने भी changes है उनको accept करके यह tracking को बंद कर देगा same options आपको reject के अंदर मिलते हैं हम accept all changes पर click कर रहे हैं यह देखिए हमको जो भी changes accept करना थे वो हमने accept कर लिये और जो reject करना थे वो हमने reject कर लिये हैं हमने आपको MS Word में tracking करना बताया था जिसकी सहायता से आप document में होने वाली editing को track कर सकते हैं और साथ ही document में हुए changes को accept या reject कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको दो documents का comparison करना बता रहे हैं जिससे आप यह आसानी से समझ सकते हैं कि आपके document में क्या changes हुए हैं चलिए देखते हैं यह option कैसे काम करता है यह हमारा original document है और यह document edited है इसमें आप देख सकते हैं कि हमने कुछ changes किये हैं कई सारे changes यहां पर ऐसे हैं जो highlighted हैं जो अलगी नजर आ रहे हैं कुछ changes ऐसे भी हैं जो आसानी से दिखाई नहीं दे रहे हैं जैसे कि यहां पर कुछ words को हमने italic कर दिया है इसी तरह से इस document में हमने एक line यहां पर नीचे add की है तो ऐसे में यदि आप original document और edited document को एक ही screen पर compare कर लें तो आसानी से पता कर सकते हैं कि document में कहां और क्या changes हुए हैं उसके लिए review tab के compare block में compare option पर क्लिक करें और यहां से वापस compare option पर क्लिक करें क्लिक करते ही compare documents का dialogue box open हो जाएगा यहां पर original document के drop down menu से original document सेलेक कर लें revise document के drop down menu से जो भी edited document है उसको सिलेक कर लें अब ok पर क्लिक करें इस dialogue box में yes पर क्लिक करें यह देखिए दोनों documents comparison mode में open हो गए हैं इसमें यह right hand side पर original document दिखाई दे रहा है और left hand side पर यह जो है पूरा हमारा edited document दिखाई दे रहा है यहां पर आप आराम से compare कर सकते हैं कि क्या changes हुए हैं और इधर left hand side पर side pen में क्या changes हुए हैं यह लिखे हुए भी दिखाई दे रहे हैं यहां पर आप सबसे उपर देख सकते हैं seven revisions हैं यानि साथ changes इसमें हैं और वह कौन-कौन से change हैं वह यहां पर लिखा हुआ है हमने जो last में एक line add की थी वह भी यहां पर दी हुई है यहां पर अभी जो आप देख पा रहे हैं कि एक तरफ पूरा original document है और जो भी changes हमने किये हैं वह edited document यहां दिखाई दे रहा है इसको अगर आप अलग तरह से देखना चाहें तो उसके लिए compare पर क्लिक करें यहां पर नीचे show source documents का option मिलता है इस पर क्लिक करने पर आपको कुछ सब options दिखाई दे रहे हैं अभी देखिए show original selected है जिसके कारण यहां पर हमको original document दिखाई दे रहा है अगर आप hide source documents करेंगे तो यहां पर केवल जो edited document है वह आपको नजर आएगा और दूसरे दो options जो है show revised इसको करने पर जो हमने revise किया है वो ही यहां पर नजर आ रहा है और अगर आप last option show both चुनते हैं तो यहां पर आपको original भी दिखेगा जो changes किये हैं वो वाला भी दिखेगा मान लीजे कि आपने बड़ी मेहनत से कोई file तयार की है और उसमें बहुत important data है यदि आप चाहते हैं कि आपके data में आपके अलावा और कोई भी किसी भी तरह की editing या formatting ना कर पाए तो Microsoft ने हमें यह सुविधा दी है कि हम अपने document को पूरी तरह से secured बना सकें चलिए आपको बता देते हैं कि आप अपने word document को password से कैसे सुरक्षित करें मान लेजे आप इस document को password से protect करना चाहते हैं तो उसके लिए review tab में जाकर restrict editing option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही side में restrict editing pan open हो जाएगी इसमें सबसे पहला option है formatting restrictions इस option को enable करने पर आप document में की जाने वाली formatting जैसे की text को bold करना, italic, underline, इत्यादी करना इसको restrict कर सकते हैं उसके लिए हमने यहां check box पर क्लिक कर दिया है next option है editing restrictions इस option को enable करने पर आप document में की जाने वाली editing को restrict कर सकते हैं इस option को enable करने के लिए इस check box पर क्लिक करें और इस drop down arrow पर क्लिक करके आप किस तरह के editing restrictions चाहते हैं वो चुन सकते हैं जैसे कि अगर आप tracked changes का option चुनते हैं तो इस document में editing तो की जा सकेगी पर वो track हो जाएगी यानि अगर कोई भी व्यक्ति इस document में कोई changes करेगा तो वो आप track कर सकेंगे tracking का तरीका हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं इसी तरह अगर आप comments चुनते हैं तो कोई भी व्यक्ति इस document में केवल comments insert कर पाएगा और किसी भी प्रकार की editing नहीं कर पाएगा comments insert करना हम आपको पहले की वीडियो में बता चुके हैं और अगर आप चाहते हैं कि व्यक्ति इस document में कोई भी changes नहीं कर पाएग केवल वो इस document को पढ़ सके तो no changes read only का option आप चुन सकते हैं इस option को enable करने पर इसके नीचे exceptions option activate हो जाता है और ये option optional होता है यदि आप चाहें कि document का कोई हिस्सा कोई भी व्यक्ति आडिट कर सके तो आप document के उस part को select कर लें जैसे हमने ये part select किया है अगर आप document में एक से ज्यादा parts या एक से ज्यादा paragraphs को restriction free बनाना चाहते हैं तो उन सब को आप control button press करके select कर लें और इनको हम restriction free बनाना चाहते हैं अब यहाँ पर everyone के सामने जो check box है उस पर click कर दें अब यह जो selected areas हैं यह किसी के भी द्वारा editing करने के लिए free रहेंगे इनके अलावा दूसरे हिस्से पर editing नहीं की जा सकेगी अब आपने जो भी setting की होगी उसे save करने के लिए आपको password set करना होगा पहले हम आपको एक बात बता दें कि अभी जैसे formatting restrictions और editing restrictions हमने इन दोनों को enable किया है आप चाहें तो इसमें से किसी एक option को enable करके भी password दे सकते हैं अभी चुकि हमने दोनों को enable किया है और exceptions पाले option को भी हमने enable कर दिया है और अब हम इन तीनों की setting को save करने के लिए password दे रहे हैं password set करने के लिए yes start enforcing protection पर click करें अब यह जो box open हुआ है उसमें password type करें इस password को confirm करने के लिए इसे नीचे फिर से type करें और okay पर click कर दें password देने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर कुछ और options आ गए हैं जिसमें highlight the region I can add it यह by default selected होता है तो जो भी region हमने viewer के लिए restriction free छोड़ा है वो highlighted आपको नजर आएगा यह देखिए जहां जो जो भी paragraphs हमने free छोड़े हैं वो सब यहां पर highlight हो गए हैं माली जे हमने इस option को deselect कर दिया अब इस document में जो viewer है उसको पता चलना मुश्किल होगा कि वो किस part को edit कर सकता है यहां यह जो दो options हैं इनके मदद से फिर आप वो regions ढून सकते हैं जिस पर आप editing कर सकते हैं find next region icon edit पर जैसे ही आप click करेंगे तो वो region select हो जाएगा जिस पर आप editing कर सकते हैं इस पर आपने editing कर ली उसके बाद फिर इस पर click करेंगे तो अगला region select हो जाएगा और अगर आप सारे regions एक साथ देखना चाहते हैं जिनको कि आप edit कर सकते हैं तो यह दूसरा option है show all regions icon edit यह देखिए अब पूरे document में जो भी restriction free parts हैं वो सब कि सब select हो गये हैं और अगर आप इनको highlight करना चाहते हैं तो इससे select कर लीजिए यह सारे की सारे वो paragraph जिन पर editing की जा सकती है वो highlight हो गए हैं अब हम देख लेते हैं हम इसमें किस तरह से editing कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें matter type कर सकते हैं अगर आप चाहें तो इसमें से कोई हिस्सा हटा भी सकते हैं इसकी आप formatting भी कर सकते हैं पर यह ध्यान रखें कि अब यह जो formatting है वो आपको styles में जा करके करना पड़ेगी जैसे हमने इसको italic कर दिया है बागी के सारे options चुकी यहाँ पर बंद हैं इसलिए जो भी formatting आपको करनी हो वो आपको यहां से करनी पड़ेगी restriction free parts के अलावा अगर आप document में कहीं भी कोई भी editing या formatting करना चाहेंगे तो वो possible नहीं होगी जैसे ही हमने उपर के paragraph पर क्लिक किया तो आप उपर देख सकते हैं कि सारे options यहाँ पर बंद हो गये हैं यानि आप इसमें कुछ भी नहीं कर सकते हैं चलिए अब हम आपको password हटा कर बता देते हैं इसके लिए हम stop protection पर जाएंगे और अगर यह restrict editing वाली window ना खुली हो तो उसके लिए review टैप पर जाएं और restrict editing पर क्लिक कर दें तो यह बापस से window आ जाएगी stop protection पर क्लिक करें यहां पर जो password आपने create किया था वो डाल दें okay पर क्लिक कर दें अब यह protection हट गया है अब इस पूरे document में कहीं पर भी कोई भी editing की जा सकती है है formatting की जा सकती है कि अब टैटल देखकर आप यह सोच रहे होंगे कि एमस वर्ड में paragraph या वर्ड सेलेक्ट करना तो सभी को आता है इसमें नया क्या है पर सामानित जब भी हम कोई paragraph वर्ड या line सेलेक्ट करते हैं तो उसको हम जहां से भी paragraph लाइन या वर्ड सेलेक्ट करना हो उसकी शुरुवात में माउस ले जाकर क्लिक करके फिर जहां तक सेलेक्शन करना है वहां तक माउस को ड्रेक्ट करके छोड़ देते हैं पर आज हम आपको परिग्राफ वर्ड और लाइन सेलेक्ट करने के कुछ आसान और नए तरीके बता रहे हैं अगर आपको कोई वर्ड सेलेक्ट करना हो तो माउस को ड्रेक्ट करने में कई बार माउस थोड़ा सा आगे चला जाता है एक की बज़ाए दो वर्ड सेलेक्ट हो जाते हैं या कई बार थोड़ा उपर नीचे हो जाए तो लाइन सेलेक्ट हो जाती है तो उसकी बज़ाए जिस भी वर्ड को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसके उपर माउस ले जाकर डबल क्लिक करें यह देखे वो word select हो जाएगा यदि आपको एक से ज्यादा words cut या copy करना हो तो पहला word select कीजिए उसके बाद control की press करके रखिये और बाकी जितने भी words आपको select करने हो उन सब को select कर लीजिए यहां हम इन words को copy करके किसी और जगह पेस्ट करना चाहते हैं यह देखिए तीनों वर्ड्स एक साथ कॉपी हो गए और एक साथ पेस्ट हो गए अगर आपको कोई सिंगल लाइन सेलेक्ट करना है तो उस लाइन के लेफ्ट तरफ थोड़ा दूरी पर माउस ले जाएं जैसे ही आपको एरो दिखाई देने लगे क्लिक कर दें तो वो लाइन पूरी की पूरी सेलेक्ट हो जाएगी इसी तरह से लाइन सेलेक्ट करने का एक और तरीका है लाइन के शुरुवात में अगर करसर है तो आप शिफ्ट और एंड कीज को प्रेस कर दें तो भी आपकी लाइन सेलेक्ट हो जाएगी ये अभी हमने देखा कि हम एक लाइन कैसे सेलेक्ट करें पर अगर आपको कोई एक सेंटेंस सेलेक्ट करना है और एक सेंटेंस ज़रूरी नहीं कि एक लाइन में ही खत्पूँ कई बार दो लाइनस में धाइ लाइन्स में भी एक सेंटेंस आता है ऐसे में किसी भी एक पूरे सेंटेंस को सिलेक्ट करने का सबसे आसान तरीका है कि आप उस सेंटेंस पर कहीं भी पॉइंटर ले जाएं और फिर कंट्रोल की प्रेस करके रखें और क्लिक कर दें यह देखिए यह पूरा की पूरा स सेलेक्ट हो गया है और अगर आपको पूरा परेग्राफ सेलेक्ट करना हो तो पूरे परेग्राफ में कहीं पर भी तीन बार क्लिक कर दें पूरा परेग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा अब आप यहां पर देख सकते हैं कि एक लिस्ट दी हुई है जिसमें हैडिंग्स दिये हु एक साथ सिलेक्ट करना चाहते हैं तो normally जब हम क्लिक करके माउस ड्रेग करते हैं तो वो पूरी की पूरी लाइन सिलेक्ट हो जाती हैं केवल headings को अलग से सिलेक्ट करना मुश्किल होता है इसके लिए हम आपको एक आसान सा थरीका बताते हैं, पहली heading की शिरुवात में click करें और उसके बाद alter key को press करके रखें और mouse से drag करते हुए ये सारी heading साथ एक साथ select कर लें, ये देखें सारी heading सेलेक्ट हो गई है, explanation सेलेक्ट ही हुए है, अब इसको आप copy, paste जो भी करना चाहत करते हैं, वो कर सकते हैं, इसी तरह से इस list में जो दूसरा हिस्सा है, explanation वाला, अगर आपको केवल उसको select करना है, तो वो भी आप alter key को press करके, mouse की साहता से drag करके select कर सकते हैं, MS Word में काम करते समय कई बार हमें straight lines यानी सीधी lines खीचने की आवश्यक्ता पड़ती है, जिसमें कई बार हमें परिशानी भी होती है, इस वीडियो में हम आपको CD lines खीचने का आसान तरीका बता रहे हैं, साथ ही कुछ ऐसे short cuts भी बता रहे हैं, जिससे आप अलग-अलग designs में straight lines आसानी से खीच सकते हैं, लाइन खीचने के लिए insert tab में जाएं, यहां shapes option में कई तरह की lines दी होती हैं, इनमें से किसी भी लाइन पर क्लिक करें, फिर जहां लाइन खीचनी हैं, वहाँ पर क्लिक करके माउस से drag करते हुए क्लिक छोड़ दें, अब यह देखिए, यहां पर यह line तो खीच गई है, पर यह एक सीध में नहीं है, यह थोड़ी तिरची है, चलिए, एक बार फिर से line खीचते हैं, उसके लिए दोबारा insert tab के shapes option में, जाकर के कोई भी line से लेक करें, फिर shift दबा कर, माउस की सहायता से क्लिक करें, और drag करते हुए वहां तक ले जाए जहां तक line खीचनी है, और माउस का क्लिक छोड़ दें, यह देखिए, इस बार यह जो line खीची है, वो बिलकुल सीधी है, जिस तरह से अभी हमने यह horizontal line खीची है, आड़ी line खीची है, उसी तरह से आप खड़ी line भी खीच सकते हैं, जब आप shift दबा करके इस तरह से line खीचते हैं, तो इसमें line तिर्ची नहीं होती है, चलिए आगे बढ़ते हैं, और आपको horizontal यानि आड़ी straight line खीचने के कुछ short cuts बता देते हैं, कीबोर्ड में दिखाई दे रहे dash के निशान को तीम बार टाइप करें और फिर enter दबा दें, यह देखिए, यह एक straight line यहाँ पर आ गई है, इसे तरह से कीबोर्ड की कुछ और keys हैं, जिनको तीम बार प्रेस करके enter प्रेस करने पर, अलग-अलग तरह की lines ड्रॉ हो जाती हैं चलिए आपको उनके बारे में भी बता दें, escape की के नीचे दिखाई दे रही की को shift के साथ प्रेस करें, ध्यान रखें, line ड्रॉ करने के लिए आपको तीन बार ये की प्रेस करनी हैं, और उसके बाद enter प्रेस कर दें, यह देखिए यहाँ पर zigzag style की एक straight line आ गई है, तीन पार hash की प्रेस करके enter करने पर इस तरह की चौड़ी line बनती है, इसमें बीच में एक चौड़ी line हैं, और उसके उपर और नीचे दो पतली lines हैं, dotted line बनाने के लिए star की को तीन बार प्रेस करके enter प्रेस कर दीजिए, यह देखिए इस तरह की line ड्रॉ हो गई है, यदे आप double line बनाना चाहते हैं, तो equal to key को तीन बार प्रेस कीजिए, उसके बाद enter प्रेस कर दीजिए, यह देखिए double line बन गई, इसी तरह यदे आप single dark यानी bold line ड्रॉ करना चाहते हैं, तो underscore को तीन बार प्रेस करके enter प्रेस कर दीजिए, तो यह single bold line यहाँ पर आ गई है, इस तरह से यह shortcuts यूज़ करके आप समय बचा सकते हैं, और अलग-अलग designs में straight lines ड्रॉ कर सकते हैं, कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग जो English की कम जानकारी रखते हैं, उन्हें सही spellings, grammar, इत्यादी उप्योग करने में परिशानी होती है, MS Word के proofing tab के options के सहायता से यह problem solve की जा सकती है, आईए आपको बताते हैं proofing tab के options के बारे में, यहां हमने document में कुछ text type किया हुआ है, MS Word हमारे द्वारा लिखी गई गलत spellings और grammar की error को दिखाने लगता है, यदि word की spelling गलत होती है, तो उसके नीचे red line आ जाती है, और यदि grammar संबंधी error होती है, तो उसके नीचे blue line आ जाती है, Spelling और grammar चेक करने के लिए या तो F7 की प्रेस करें, या फिर review tab पर क्लिक करें, यहां से spelling and grammar option पर क्लिक करें, देखिए, right side में एक window open हो गई है, यदि हमने document में कोई भी शब्द select नहीं किया होगा, तो document में जो पहला ऐसा शब्द होगा, जिसके spelling गलत होगी, उससे संबंधित सही spelling के suggestions इस box में दिखाई देंगे, यहां पर हम आपको एक पाद बता दें कि ज़रूरी नहीं, जो शब्द आप document में लिख रहे हो, उसके spelling गलत हो, तब ही उसके नीचे red line आए, यदि वो शब्द MS Word के dictionary में नहीं होगा, तो भी उसके नीचे red line आएगी, अब जैसे यहां पर हमने नाम लिखा है, जो हिंदी का है, और ये जो नाम है, या ये जो spelling है, वो MS Word के dictionary में नहीं है, इसलिए यहां पर जो इसने suggestions दिये हैं, उसमें भी हमको कोई सही spelling नहीं मिल रही है, तो अगर आप चाहें, तो इसे ignore करके आप आगे बढ़ सकते हैं, और अगर आप चाहें, तो इस शब्द को dictionary में add भी कर सकते हैं, उसके लिए उस शब्द को select करके add option पर click कर दें, तो वो शब्द इस dictionary में add हो जाएगा, हम इसे ignore करके आगे बढ़ रहे हैं, यह देखिए ignore करते ही, इस नाम के नीचे से red line हट गई है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि यहाँ option के spelling गलत लिखी हुई है, जब आप यहाँ suggestions में देखेंगे, तो यहाँ पर तीन चार अलग-अलग spellings दी हुई हैं, यहाँ पर हमको option word चाहिए, तो यह option भी लिखा है, और उसका plural options भी लिखा हुआ है, यह दोनों ही spelling सही हैं, अब चुकि हम एक से ज्यादा options देख रहे हैं, इसलिए हम यह दूसरी वाली spelling पर click कर देंगे, options को select करके हम change पर click कर देंगे, यह देखिए, यहाँ पर spelling change हो करके, options आ गया है, red line यहाँ से हट गई है, मतलब यह जो गलती थी, वो सही हो गई है, इसे तरह से, जिन भी शब्दों के spelling गलत होगी, उन्हें आप सही कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर language की spelling को यह गलत बता रहा है, इस पर जैसे ही हमने click किया, यहाँ पर options आ गए है, अब जो भी सही spelling यहाँ पर हो, उस पर click करके, हम या तो change पर click कर देंगे, और अगर यह word कई सारी जगर लिखा हो, तो change all पर click करने से, सारी जगर से वो spelling सही हो जाएगी, यह हमने इसको भी change पर click करके, सही कर दिया है, अब यहाँ पर केवल एक learnt word के नीचे, blue line दिखाई दे रही है, इसका मतलब है कि यहाँ पर grammar error है, इसकी जगह पर सही शब्द क्या आना चाहिए, वो हम यहाँ से select कर सकते हैं, यहाँ will के बाद learn आना चाहिए, इसलिए हम learn को select करके, change पर click कर देंगे जैसे ही document के सभी spellings और grammar mistakes clear हो जाएंगी, तो यहाँ पर यह message आ जाएगा बताने के लिए कि सभी spelling mistakes या grammar की जो mistakes हैं वो, सही हो गई है, ओके पर click कर देंगे, अब हम आगे बढ़ते हैं और proofing tab का next option देखते हैं, next option है thesaurus, इसकी मदद से आप किसी word का समान अर्थ यानि पर्याइवाची शब्द पता कर सकते हैं, मान लीजिए हमें normally शब्द का synonym यानि पर्याइवाची शब्द पता करना हैं, तो उसके लिए हम thesaurus पर click करेंगे, चूंकि हमने पहले ही normally पर click कर दिया था, इसलिए यहां search box में already normally लिखा हुआ आ गया है, और अगर ना आए तो आप इसे यहां पर type कर सकते हैं, यह देखिया, ms word ने हमें normally के पर्याइवाची यहां पर दिखा दिये हैं, इसमें से जो भी आपको यूज़ करना हो, वो आप कर सकते हैं, अब हम proofing tab के last option के बारे में जान लेते हैं, last option है word count, इसकी मदद से आप पता कर सकते हैं कि आपकी file में कितने words, paragraphs, lines इत्यादी हैं, इस option पर हम click करेंगे, यह देखिये, dialogue box में यह सब भी details आ गई हैं, इसमें pages, words, characters without space, characters with space, paragraphs, lines, इस सब कुछ नज़र आ रहा है, ruler option की सहायता से आप page का margin सेट कर सकते हैं, इसी तरह grid lines option की सहायता से आप document में grid lines ला सकते हैं और image को properly सेट कर सकते हैं, यदि आपको जानना हो कि document में कितनी headings, subheadings, pages हैं या कोई word ढूंदना हो, तो navigation pen की मदद से आप यह काम कर सकते हैं, show block के commands का उपयोग करने के लिए view tab पर click करें, show block में आपको तीन options दिखाई देंगे, हम एक एक करके इन तीनों का उपयोग देखेंगे, पहला option है ruler, इस option से document में ruler दिखने लग जाता है, जिससे आप document के margins को देख या बदल सकते हैं, by default यह option selected होता है, अगर आपको यह नहीं चाहिए, तो आप इस box पर click कर दें, यह देखिए ruler हट गया है, और इसे वापस लाने के लिए फिर से इस box पर click कर दें तो यह enable हो जाएगा, इस ruler की सहायता से आप page की margin set कर सकते हैं, जब भी आप कोई नया document खोलते हैं तो by default जो margin setting होती है वो आपको यहाँ पर नजर आती है, अगर आप उसको अपने हिसाब से बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो उसके लिए, जब आप दोनों pointers के बीच mouse ले जाएंगे तो आपको left margin लिखा हुआ नजर आएगा, इसको अगर आप drag करके बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो उस हिसाब से page की margin change हो जाएगी, इसी तरह से ऊपर या नीचे का margin घटाने या बढ़ाने के लिए left hand side पर जो आपको ruler दिखाई दे रहा है, उसका उपयोग आप कर सकते हैं, अब यहाँ ऊपर आपको ruler पर यह दो pointers दिखाई देते हैं, यह है indent, यह उपर वाला है first line indent, नीचे वाला है left indent, इसकी मदद से आप किसी भी paragraph की setting कर सकते हैं, जिस भी paragraph पर आपने क्लिक करके रखा होगा, यह नीचे वाले pointer की सहायता से आप उसका indent पढ़ा सकते हैं, अगर आपको right side से भी इसी तरह से इसको change करना हो, तो right indent का उपयोग आप कर सकते हैं, इस पर पहले क्लिक करें, फिर इसको drag करें, यह देखिए, यह जो पहला paragraph है, इस पर हमने क्लिक किया हुआ था, इस लिए इस paragraph की margin चेंज हुई है, इसे तरह से जिस भी paragraph की margin से आपको change करनी हो, वो आप कर सकते हैं, उस paragraph की setting उसे साफसे कर सकते हैं, अब इसमें left hand side पर जो उपर वाला pointer है, यह है first line indent, इसको जब आप drag करेंगे, तो यह अकेला drag होगा, और यह केवल पहली line का margin घटाता या बढ़ाता है, यह देखें, आपर पहली line का margin जो है, वो बढ़ गया है, अगर हम को इसको कम करना हो, तो वो हम कर सकते हैं, इस तरह से, और यह जो first line indent है, यह उसी paragraph पर काम करेगा, जिस paragraph पर आपने click करके रखा होगा, अगर हम second paragraph पर click करते हैं, और उसके बाद यहां से इसको घटाते या बढ़ाते हैं, तो second paragraph की जो पहली line है, उसकी margin घटेगी या बढ़ेगी, और अगर आप नीचे के pointers को move करते हैं, घटाते या बढ़ाते हैं, तो उस पूरे paragraph की margins घटिया बढ़ जाएंगी, जहां पर आपने click करके रखा है, margins को हम वापस normal कर देते हैं, अब next option है grid lines, इसका उप्योग word document में image insert करते समय किया जा सकता है, जिससे ये पता चल जाए, कि image हमने सही जगह पर insert की है या नहीं, उसका level सही है या नहीं, आईए इसको करके देखते हैं, मानली जीए हम पहले और दूसरे paragraph के बीच में, कुछ images insert करना चाहते हैं, या कोई shapes insert करना चाहते हैं, उसके लिए पहले हम insert पर गए, और shapes option में जाकर के हमने वो shape चुन लिया, जो हमको इसमें insert करना है, यह यहाँ पर shape चुन करके, हम उसको ले आए, आमानली जीए हमको ऐसे तीन shapes चाहिए, तो इसी को हम copy कर लेंगे, और यह तीनो shapes हमने यहाँ पर लगा दिये, अब आप देख सकते हैं कि इनके बीच की जो दूरी है वो भी बराबर नहीं है, और इनका level भी जो है वो ठीक नहीं लग रहा है, हम ऐसे भी अगर इसकी कोशिश करते हैं, तो हो सकता है कि फिर भी उसमें कुछ नकुछ अंतर रह जाए, अगर आप चाहते हैं कि यह बिल्कुल सही level में हो, उसके लिए हम grid line का उप्योग कर सकते हैं, तो view tab में जाकर grid lines के सामने वाले box पर क्लिक करें, यह देखें, grid lines option को enable करने पर पूरे document में यह grid lines आ गई हैं, अब इनकी साहता से आप किसी भी image या text को अपने अनुसार proper level देकर set कर सकते हैं, यहाँ पर पहला जो shape है, उसकी ऊपर और नीचे वाले text से कितनी दूरी है, यह हम देख लेते हैं, left margin से कितनी दूरी है, यह हम देख लेते हैं, अब यह जो shape है वो ऊपर और नीचे से तीन blocks की दूरी पर है, इसको थोड़ा सा हम नीचे ले लेते हैं ताकि यह दोनों lines से touch हो जाए, अब इसी तरह से इसकी lines को देखते हुए हम बीच वाले को भी set कर सकते हैं, हमको इसको एक block नीचे लाना होगा, तीसरा वाला जो shape है वो already level में हैं पर बीच वाला जो shape है उसकी left और right वाले shape से जो दूरी है वो गड़बड है, हम बीच के blocks को गिन करके इसको भी set कर सकते हैं, तीसरे वाले shape को हमको एक block left की तरफ खसकाना होगा, यह हमने इसको थोड़ा सा खसकाया है, हलका सा हम इसको नीचे ले रहे हैं, अब यह देखिए, तीनो shapes जो हैं वो समान दूरी पर हैं, इनके बीच की दूरी भी समान हैं और उपर और नीचे के text से भी यह समान दूरी पर हैं, तो इस तरह से आप किसी भी image या shape का level grid lines की सहायता से आसानी से set कर सकते हैं, यह grid lines हटाने के लिए वापस से option के सामने वाले box में क्लिक कर दें, शो ब्लॉक में आखिरी option है navigation pen, यह आपके document में एक guide की तरह काम करता है, इसे enable करने के लिए इसके सामने दिख रहे box पर क्लिक करें, यहाँ side में आप देख सकते हैं एक navigation pen open हो गई है, इसमें सबसे पहले है headings, यदि आपने अपने document में कोई headings insert की हुई होंगी तो वो इसमें दिखाई देंगी, हम आपको बता देते हैं कैसे, इसको समझाने के लिए पहले हम यहाँ उपर एक heading डाल रहे हैं, Microsoft Office Word, अब इसको select करके home tab में जाकर styles block में से कोई भी heading style हम select कर लेते हैं, अब navigation pen में देखिए, यह heading यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसी तरह से document में जहाँ जहाँ भी headings होंगी, वो इस navigation pen में दिखाई देने लगेंगी, जैसे यहाँ पर हमने एक और heading insert की, तो अब आपको यहाँ पर वो heading भी दिखाई दे रही है, और यहाँ पर एक और बात का ध्यान रखें, जो file की main heading है, वो है Microsoft Office Word जो आपको उपर दिखाई दे रही है, और अभी यह जो हमने heading डाल pages, इसमें आपको document में जितने भी pages होंगे वो दिखाई देंगे, इस पर हमने click किया, यह देखिए यहाँ से आपको पता लग जाता है, कि यहाँ पर इस document में 5 pages है, आखिरी option है results, यदि आप navigation pen के search box में कुछ भी type करते हैं, तो उसका search result यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि हमने यहाँ पर type किया PDF, यह देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर PDF type किया, document में जहाँ भी PDF लिखा होगा, वो highlight हो जाएगा, और साथ ही results में भी दिखाई देगा, यह जैसे ही हम results में जाते हैं, तो यहाँ पर देखिए, जहाँ जहाँ पर PDF आया है, वो sentence आपको दिखाई दे रहा है, और कुल कितनी जगह पर PDF आया है, वो number भी यहाँ पर दिया हुआ है, 9 results, जूम ब्लॉप में उपलब्ध कमांज का इस्तेमाल पेज को अलग-अलग जूम लेवल पर देखने के लिए किया जाता है, जूम ओप्शन को क्लिक करने पर एक विंडो ओपन होगी, यहाँ से आप डॉक्युमेंट को अलग-अलग लेवल पर जूम कर सकते हैं, हम जिस भी उप्शन पर क्लिक करेंगे, उसका प्रिव्यू यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आप पेज को कितना परसंट जूम करना चाहते हैं, इसमें आपको 200%, 100%, 75% के आप्शन्स मिलते हैं, और अगर आप अपने हिसाब से परसंट बढ़ाना या घटाना चाहते हैं, तो वो आप्शन भी आपको यहाँ से मिल जाता है, और इसके हिसाब से पेज जूम इन और जूम आउट किस तरह से होगा, वो आपको यहाँ इस विंडो में दिखाई दे रहा है, इसके अलावा यहाँ पर page width, text width, whole page, many pages के option पहें, इस विंडो मेंसे आपको जो भी option सेलेक करना हो, उसको सेलेक करके ok पर click कर दें, यहाँ पर हमने 75% सेलेक करके ok पर click कर दिया था तो यह देखिए, जो page width है, वो 75% हो गई है, अब हम यहां से दूसरे options देखते हैं, zoom block में next option है 100%, इसे select करने पर document 100% यानि normal mode में दिखाई देता है, जब भी आप word खोलेंगे, तो आपका जो document है, वो आपको इस normal mode में दिखाई देगा, अगला option है one page, इसे select करने पर आपको window में पूरा page दिखाई देगा, यह देखिए, हमारा जो पूरा page है, वो यहां पर नज़र आ रहा है, multiple pages option को select करने पर आप एक window पर कई सारे pages देख सकते हैं, यह यहां पर आप देख सकते हैं, तीन pages दिखाई दे रहे हैं, और अगर आप scroll down करेंगे, तो all जो document में pages हैं, वो भी आपको दिख जाएंगे, हमारे इस document में 5 pages हैं, तो वो आपको यहां पर नज़र आ रहे हैं, last option है page width, इस option से आपके page की width, यानि page की जो चोड़ाई है, वो window की चोड़ाई के बराबर हो जाएगी, यह जैसे हमने इस पर click किया, तो यह जो page की चोड़ाई है, वो window की चोड़ाई के बराबर हो गई है, यदि आप किसी भी text या image को permanently MS Word में store करके रखना चाहते हैं, ताकि जरूरत होने पर एक short word की सहायता से उसे document में जहां चाहे वहां पैस्ट कर सके तो उसके लिए आप auto text option का उप्योग कर सकते हैं, auto text एक तरह से MS Word का shortcut feature है, जिसकी मदद से एक ही तरह के text को बार-बार type करने से बचा जा सकता है, इसकी सहायता से आप company logo, contact information, disclaimer जैसी details जिनकी आपको हर बार जरूरत होती है, उन्हें बड़ी सरलता से document में insert कर सकते हैं, यहां हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि MS Word में auto correct और auto text option लगभग एक ही तरह से काम करते हैं, दोनों में मुख्य अंतर ये है कि auto text में जब आप चाहेंगे तभी text copy होगा, जबकि auto correct बिना आप से पूछे, अपने आप ही ये changes कर देता है, auto correct option हम आपको पहले ही समझा चुके हैं, यहां हमने document में कुछ text पहले से ही लिखा हुआ है, यहां उपर introduction है, यहां पर heading और उसके नीचे एक paragraph, मान लिजिए कि यह introduction हमको हमिशा type करना पड़ता है, तो हम इसे auto text option की सहायता से word में save कर लेते हैं, उसके लिए हम introduction को पहले select कर रहे हैं, अब insert tab में दिखाई दे रहे, quick parts option पर click करेंगे, open हुए menu में से auto text option पर mouse ले जाए, auto text के menu में नीचे दिखाई दे रहे, save selection to auto text gallery option पर click करें, click करने पर एक dialogue box open होगा, इसमें पहला option है name, यहां पर selected content को एक नाम दे दीजिए, जिसके सहायता से कि आप इस content को पेस्ट कर सकें, यह नाम ऐसा होना चाहिए जो आपको easily याद रहे, हम इसको नाम दे रहे हैं introduction, यहां पर दूसरा option है gallery इस पर click करें, gallery में आप जो content डाल रहे हैं वो किस purpose के लिए डाल रहे हैं, header के लिए, page numbers के लिए, पतलब जिस type का आपका text हो उस type की gallery यहां से हम use करेंगे, auto text इसमें पहले से ही selected है, हम इसी को selected रहने दे रहे हैं, अब यहां पर category general दे रखी है, चाहे तो इसे use कर लें, अगर आप नई category बनाना चाहते हैं तो create new category से उसे बना सकते हैं, हम create new category पर click कर रहे हैं, यहां पर आपको जो भी नई category बनानी है उसको जो नाम देना है वो नाम दे दे और okay पर click कर दें, ओके पर click करते ही यह यहां पर वो category आ गई है, next option है description, यहां आप जो भी description डालना चाहें वो डाल सकते हैं और उसके बाद okay पर click कर दें, हमने यह introduction सेव कर लिया है, अब हम मान लिजिए किसी नई story का या novel का review लिख रहे हैं और शुरू में हमको उपर यह introduction देना है, तो अब हम जहां से type करना शुरू करेंगे या जहां पर भी हमको यह intro वापस चाहिए, वहां पर जो नाम दिया था content को वो type करना शुरू करेंगे, यह देखिए 4-5 letters type करते ही auto text यह pop-up में show होने लगा है, enter press कर दें, तो यह देखिए पुरा की पुरा content यहां पर आ गया है, आप चाहें तो short word type करने के बाद F3 key से भी paragraph पेस्ट कर सकते हैं, तो यह देखिए पुरा की पुरा content यहां पर आ गया है, अभी यह हमने आपको auto text में कोई भी text add करना और वो किस तरह से अपने आप आता है यह बताया, मान लिजिये आपने auto text में कई सारे text इसी तरह से add करके रखे हुए हैं, उनको save करके रखा है, और उनको कुछ नाम दे रखा है, पर मान लिजिये कभी आगे चलकर आप भूल जाते हैं कि किस नाम से आपने कौन सा text save करके रखा है, तो उसको देखने के लिए text वाले block में य यहां drop down arrow पर click करें, यहां auto text पर click करें, अब यहां पर आपके जितने भी text saved होंगे, वो आपको नजर आ जाएंगे, जैसे यहां पर अभी हमने introduction नाम से यह text save किया था, वो यहां पर नजर आ रहा है, अगर आपने कई सारे text इसी तरह से यहां add कर रखे होंगे, तो वो सब दिख जाएंगे, तो जिस भी text को insert करना हो, उस text पर click कर दें, यह दिखिए, यह यहां पर आ गया, MS Word आपको अपने document को अलग-अलग प्रकार से देखने की सुविधा देता है, आप अपने document को 5 प्रकार से देख सकते हैं, और चाहें तो document की appearance में परिवर्दन भी कर सकते हैं, आएए देखते हैं कैसे, MS Word में View tab पर click करें, Views block में document को अलग-अलग styles में देखने से संबंधित commands होती हैं, इनकी सायता से आप एक Word document को print करने से पहले या publish करने से पहले ही उसे MS Word में ही अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं पांच प्रकार के document views उपलब्ध हैं, इन्हें हम एके करके समझेंगे, by default document print layout में open होता है, जब भी हम MS Word पर काम करते हैं तो prior यही view दिखाई देता है, जब भी आप यह देखना चाहते हैं कि print हो करके आपका document कैसा दिखेगा तो print layout view काम आता है, यह view आपके document के कुछ elements जैसे की margin, header, footer, page number इत्यादी को प्रदर्शित करता है, यहाँ पर सबसे पहले आपको मिलता है read mode view, read mode automatically आपके device के अनुसार page layout में fit हो जाता है, हम इस पर क्लिक करते हैं, यह देखिए, read mode view में document कुछ इस तरह का दिखाई देगा, यह खास तोर पर तब काम आता है जब आपको कोई document सिर्फ पढ़ना हो, मतलब आप उसमें कोई काम नहीं करना चाहते, उसमें कोई फेर बदल नहीं करना चाहते, केवल उसे पढ़ना चाहते हैं, तो आप इस view का उपयोग कर सकते हैं, यह layout, reading layout और reviewing toolbar के अलावा बाकी के toolbar चुपा देता है, आपको आपके screen पर page के रूप में यह document नजर आता है, जिसे कि आप इसे आसानी से पढ़ सकते हैं, आप चाहें, तो यहाँ पर क्लिक करके reading toolbar को भी hide कर सकते हैं, और अगर आपको वो चाहिए, तो वापस से यहाँ पर क्लिक कर दें, टेक्स्ट को आसानी से पढ़ने के लिए आप इसके size को यहाँ से बढ़ा भी सकते हैं, और कम भी कर सकते हैं, इस बढ़े हुए या घटे हुए size का original document पर कोई असर नहीं पढ़ता है, अगर आपको page बदलना है, आगे जाना है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके आगे के pages पर जा सकते हैं, और पीछे आने के लिए left hand side पर यहाँ क्लिक करें, यहाँ नीचे आपको कुछ और icons नजर आ रहे हैं, जिसमें से कि अभी हमने आपको इस slider के बारे में बताया था, जिसकी मदद से आप text का size बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं, उसके पास में यह जो तीन icons हैं, यह अलग-अलग layout के icons हैं, जिसमें से की read mode वाला जो layout है, वो अभी active है, और यहाँ पर print layout और web layout यह दो और layout के icons आपको नजर आ रहे हैं, अगर आप इस layout को change करना चाहते हैं, आप इसको read mode से वापस से web layout या फिर print layout में लाना चाहते हैं, तो आप इस पर click कर दें, हम print layout पर click कर रहे हैं, यह देखिए, document वापस से print layout में आ गया है, अब यहाँ पर अगला option है, web layout, हम इस पर click कर रहे हैं, जब आप कोई web layout बना रहे हों, जिसे आप केवल अपने computer पर ही देखना चाहते हैं, तब आप इस view का उप्योग कर सकते हैं, इस view में side space यानि margin नहीं होती है, जिसकी वज़े से यह document एक web page की तरह दिखाई देता है, अब हम देखते हैं, अगला document view, यह है outline, अगर आपका document बहुत लंबा है, मानलीजि article है, या इस तरह की कोई चीज है, जिसमें बहुत सारी heading, subheadings, titles, subtitles, उसके अंदर कुछ points हो, तो अगर आप उसको एक नजर में देखना चाहते हैं, कि वो क्या-क्या चीज़े हैं, तो आप इस view का उप्योग कर सकते हैं, यहाँ पर उदारन के तौर पर हमने यह जो document लिया ह है, यह हमने textbook का एक chapter लिया है, जिसमें कई सारी heading, subheadings, उसके अंदर points इत्यादी है, ताकि हम outline view को अच्छी तरह से समझ सकें, अब हम outline view पर click करेंगे, इस view में पूरा document outline की तरह दिखाई देता है, और document में उपलब्ध paragraphs, list की तरह दिखाई देते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें heading, subheadings, और उसके अंदर भी कुछ points है, points के अंदर भी कुछ और points है, पर वो सब अभी आपको एक ही level पर दिखाई दे रहे हैं, अब आप इसको और बहतर दरह से देखने के लिए, इसके levels चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले chapter का नाम लिख हुआ है, और जैसे हमने इसके आगे click किया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि level 2 लिखा हुआ है, याने level 2 पर यह heading है, अगर आप इसका level change करना चाहते हैं, तो हम इसको या तो drop down menu पर जाकर के level 1 पर ला सकते हैं, या फिर इस arrow से हम इसको promote कर सकते हैं, चुकि यह level 2 पर है तो promote होकर के यह level 1 पर आ जाएगा, देखिए जैसे हमने level 1 किया, यह पूरा की पूरा document में जो heading थी या जो भी पूरा text लिखा हुआ है, वो सब की सब level 1 पर आ गया है, अब हम चाहते हैं कि जो sub heading है वो level 2 पर हो, तो यह sub heading के वहाँ पर click करके, हमने यहाँ से चुना level 2 या फ तो यह 1 से number 2 पर आ गया है, इसके नीचे इसके बारे में जो भी चीज लिखी हुई है, वो text आ गया है, अब इसके अंदर सब points है, वो भी अभी इसी level पर है, यहाँ पर हम click करके level 4 चुन लेंगे, यह देखिए, यह level 4 पर यह point आ गया, इसके नीचे इसके बारे में जो भी information है, वो आ गई है, यह वाला जो point है, यह level 4 पर है, इसके अंदर फिर कुछ और points है, हम चाहते हैं कि इनको हम level 5 पर ले ले, यह इनको हमने level 5 पर ले लिया है, अब इसके अंदर, यह जो तीसरा point है, addonment, इसके अंदर further दो points हैं, इनको हम अब level 6 पर ले जाना चाहते हैं, त इसे तरह से बागी जो document है, उसमें भी हम levels दे सकते हैं, अब यहाँ पर हमने पूरे document की जो heading है, उनको अलग-अलग levels पर रख दिया है, जैसे यह level 1 है, जो की main chapter है, उसके अंदर फिर जो some heading है, उसको हमने level 2 पर लिया है, इस तरह से इस पूरे document को arrange कर दिया है, आप देख स कि यह आप किस तरह से नजर आ रहा है, अब अगर आपको किसी point को उपर या नीचे करना हो, तो वो भी आप कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर upward और downward arrows दे रखे हैं, जिसकी मदद से आप इसको उपर और नीचे move कर सकते हैं, मान लिजिया हम इस last वाले point को उपर ले जाना चाहते हैं, तो हम इस पर click करके move up पर click करेंगे, तो यह देखें, एक point उपर आगया है, जितने बार आप इस पर click करते जाएंगे, उत्ता ही यह हर बार उपर आता जाएगा, और अगर आप इसको नीचे लाना चाहते हैं, तो move down पर click कर दीजिये, हर बार यह एक step नीचे आ पर जो पूरा document है, इसमें से अब यह जो body text पूरा इतना आपको दिखरा है, यह आपको नहीं चाहिए, आपको केवल main points देखने हैं, तो आप इस matter को हटा सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर इस level पर हमने click किया, और अब हम minus वाले निशान पर click कर देंगे, तो आप यह देख नजर आ रहे हैं, इसको आप further collapse करना चाहते हैं, यानि हर point के अंदर भी जो points दिये हुए हैं, उनको भी हटाना चाहते हैं, तो आप एक बार फिर minus के निशान पर click करें, यह further collapse हो गया है, हर एक एक level की चीज़ें हटती जाएंगी, और अगर आप इसको expand करना चाहते हैं, त अभी यहाँ पर selected है all levels, इसके कारण हमको पूरा document दिखाई दे रहा है, हर level की चीज़ यहाँ पर नजर आ रही है, अब अगर आप चाहें, तो किस level के points आप देखना चाहते हैं, वो चुन सकते हैं, मालीजे यहाँ पर हमने चुना level 6, तो यह level 6 तक जो भी चीज़ें हैं, इसमें level 6 पर जो points थे वो हट गए हैं, अगर हम इसको level 2 कर देते हैं, तो यह देखिए, केवल level 2 तक की headings नजर आ रही हैं, और यहाँ अगर हमने level 1 कर दिया, तो आपको केवल पहले level पर जो चीज़ होगी, वो ही नजर आएगी, हम यहाँ वापस से all levels ले रहे हैं, show text formatting यहाँ पर by default selected होता है, अगर आपको formatting नहीं चाहिए, तो आप इसको deselect कर दें, यह देखिए, formatting हट गई है, हम इसे वापस select कर रहे हैं, और अभी यहाँ पर जैसे आपको body text नजर आ रहा है पूरा, अगर आप चाहते हैं, कि जहाँ पर भी एक line से ज्यादा का matter है, वहा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि introduction के नीचे काफी सारा text था, जो आपको केवल एक line में नजर आ रहा है, उसकी पहली line आपको दिखाई दे रही है, इसी तर से sources of information वाला जो point है, उसके अंदर भी जो text है, उसके आपको पहली line दिखाई दे रही है, और बाकी जो है, व आपको पूरा idea आजाता है कि इस document में क्या-क्या चीजे हैं, क्या-क्या points हैं, अब यहाँ आप देख सकते हैं कि हर point के आगे plus या minus का निशान लगा हुआ है, जहां पर plus लगा हुआ है, उसका मतलब यह है कि उसके अंदर कुछ और points हैं, identification के नीचे ये जो सारे points हैं, ये इ detail नहीं है, अब हम outline view को close कर देते हैं, और अब यहाँ पर list option है, draft view, इस पर हम click करते हैं, ये view आपके document को सरल रूप देता है, और खास तोर पर अगर आपको कुछ editing करनी हो, quick editing करनी हो, तो इसमें ये काफी आपके काम आता है, इसमें केवल आप text देख सकते हैं, और इसमें क कर सकते हैं, ये view आपके document के कुछ दूसरे जो elements हैं, जैसे कि margin, header, footer, page number, इत्यादी को प्रदर्शित नहीं करता है, खास तोर पर ये आपको text बताता है, इसलिए इसमें editing आसान हो जाती है, आपने अक्सर देखा होगा कि online searching करते वक्त, कई बार कुछ ऐसे document मिल जाते हैं, जिनके fonts अलग pattern के होते हैं, यानि आपके system में जो fonts हैं, उनके अलावा भी online कई तरह के fonts मिलते हैं, जिनने आप download करके उप्योग में ला सकते हैं, वैसे तो internet पर आपको काफी सारी websites मिल जाएंगी, जिसकी सहायता से आप free में fonts डाउंडोड कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको इस site से fonts डाउंडोड करना बता रहे हैं, साथ ही इस website के link और कुछ अन्य websites के link इस वीडियो के description में दे रहे हैं, जिससे के आप free में fonts डाउंडोड कर सकें, इस website पर थोड़ा नीचे की तरफ जाएं, यहाँ पर fonts के नाम उनका preview और उनका description दे रखा है, आपको जो भी font अच्छा लगे उस पर क्लिक करें, यह देखिए उस font का page खुल गया है, अब इस page पर थोड़ा नीचे की तरफ जाएं, यहाँ download जहाँ पर लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करें, यह देखिए यहाँ पर वो file डाउनलोड हो गई है, इस पर क्लिक करें, ओपन हुई window में .ttf extension वाली file पर तबल क्लिक करें, इंस्टॉल पर क्लिक करें, इंस्टॉल पर क्लिक करते ही font इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल हो जाने के बाद MS Word ओपन करके हम चेक कर लेते हैं, कि वो font डाउनलोड हुआ है या नहीं, यहाँ पर हम home tab में font option पर क्लिक करेंगे, open हुए menu में से जो भी font आपने डाउनलोड किया हो उससे सिलेक कर लें, हमने German font डाउनलोड किया था, यह देखिए यह यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है, उस font को सिलेक करके हमने type करना शुरू किया, तो यह देखिए उसमें जो text है वो कुछ इस तरह का नजर आएगा, इसी तरह आप भी अलग-अलग fonts डाउनलोड करके एक अच्छा और आकरशक document बना सकते हैं, शुरुआत करते हैं आज के पहले shortcut से, यह बहुत ही आसान सा shortcut है, यह तब useful होगा जब आप MS Word में practice करना चाहते हैं, इस shortcut के साहता से आप MS Word में कोई भी random paragraph एंटर कर सकते हैं, जिस तरह से हम Excel में rant function का उप्योग करके कुछ random numbers एंटर कर सकते हैं, उसी तरह word में rant function का उप्योग करके random paragraph एंटर किये जा सकते हैं, random paragraph एंटर करने के लिए equal to का sign लगाईए, फिर type कीजिए rand, फिर bracket open और close करके एंटर प्रेस कर देजिए, यह देखिए कुछ random paragraphs यहाँ पर अपने आप आप आगए हैं, चलिए shortcut का एक और पार्ट आपको बता देते हैं, फिर से equal to का sign लगा करके, rand type करके, bracket open करें, अब यदि आप कोई निश्जित संख्या में paragraphs और lines चाहते हैं, तो वो number यहाँ पर type कर दें, उधारन के लिए हम ms word में 4 paragraph center करना चाहते हैं, और यह चाहते हैं कि हर paragraph में 3-3 lines हों, तो bracket open करने के बाद हमने type किया 4 और कॉमा लगा के type कर देंगे 3, इसका मतलब यह हुआ कि हमें 4 paragraphs चाहिएं और हर paragraph में 3 lines चाहिए, अब bracket close करके हम enter press कर देंगे, यह देखें यहाँ पर 4 paragraphs आ गए हैं और हर paragraph में 3 lines हैं, अब आपको कुछ और shock cuts बता देते हैं, उसके लिए यहाँ से हम कुछ lines सिलेक कर लेते हैं, यह हमने पहले 2 paragraphs सिलेक कर लिए हैं, यदि आप font size कम करना चाहते हैं, तो control की प्रेस करके open square bracket प्रेस कीजिए, यह देखें जो selected paragraphs थे, उनका font size कम हो गया है, अब नीचे के जो 2 paragraphs हैं, इन पर हम short cut कीज की सहता से font size बढ़ा कर देखते हैं, font size बढ़ाने के लिए control की प्रेस करें और उसके साथ close square bracket प्रेस करें, यह देखें इन दोनों paragraphs का font size बढ़ गया है, अब अगर आप किसी text को double underline करना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या short cut कीज होंगी वो बता देते हैं, टेक्स्ट को select करके, control, shift और D कीज को प्रेस कीजिए, यह देखें, selected text के नीचे double underline आ गई है, चलिए कुछ और short cuts की बात कर लेते हैं, MS Word में equation लिखते समय, कई बार यह समझ नहीं आता है, कि superscript या subscript कैसे लगाएं, मान लिजिए आपको एक equation लिखनी है, यह equation हमने लिख ली है, पर यहाँ पर जो square है, वो simple 2 के रूप में दिखाई दे रहा है, इसको सही करने के लिए 2 को select करेंगे, और फिर control shift और plus वाली keys को press करेंगे, यह देखिए 2 superscript form में आ गया है, ऐसे ही दूसरे नंबर्स को भी हम superscript form में लिख सकते हैं, उसी तरब किसी chemical formula को लिखते समय, अगर किसी नंबर को subscribe में लिखना है, तो उसके लिए उस नंबर को select करेंगे, और control और plus keys को press करेंगे, यह देखिए नंबर subscribe form में आ गया है, इस तरब से हम किसी भी text को subscribe और superscript में कनवर्ट कर सकते हैं, कई बार हमें word document में arrows बनाने के अवश्यक्ता होती है, arrow बनाने के लिए हमें insert tag में जाकर arrow का symbol insert करना पड़ता है, हम आपको एक ऐसा shortcut बता रहे हैं, जिसके साहता से आप आसानी से word document में arrow insert कर सकते हैं, right pointing arrow बनाने के लिए दो बार equal to का निशान लगाएं, फिर greater than का sign लगा करके यह देखिए, right pointing arrow बन गया है, इसी तरह से left pointing arrow अगर बनाना हैं, तो उसके लिए पहले less than का sign लगाएं, उसके बाद दो बार equal to का sign लगाएं, यह देखिए left pointing arrow बन गया है, हमने जो arrows बनाएं, यह देखने में bold हैं, आप चाहें तो light arrow भी बना सकते हैं, उसके लिए दो बार dash का निशान लगाएं, और फिर greater than का sign लगादें, यह देखिए यह light right pointing arrow बन गया है, इसी तरह से आप light left pointing arrow बना सकते हैं, उसके लिए पहले less than का sign लगाएं, फिर दो dash लगादें, इस तरह से, double pointing arrow बनाने के लिए less than का sign लगाएं, फिर equal to का sign लगाएं, और फिर greater than का sign लगाएं, यह देखिए double pointing arrow बन गया है, यह देखिए आप copyright का mark बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए bracket open करके c लिखें, फिर bracket close कर दें, यह देखिए copyright का mark बन गया है, इसी तरह से trademark का sign लगाने के लिए bracket open करके, capital में tm लिख करके bracket close कर दें, यह देखिए trademark का sign यहाँ पर आ गया है, अब यदि आपको arrow वाला bullet लगाना हो, तो उसके लिए greater than का sign लगा करके, tap press कर दीजिए, यह देखिए arrow वाला bullet यहाँ पर आ गया है, माल लीजिए आपके पास office का कोई बड़ा document है, उदारन के लिए हम यह समझ सकते हैं, कि 100-500 pages की कोई report है, और आपको boss ने कहा कि उन्हें केवल page number 50, 61 और 100 इमेल कर दें, अब ऐसे में एक तरीका जो है वो बहुत लंबा है, कि आप हर उस page पर जाएं, उसका text या जो भी data है उसको copy करें, उसको नए document में past करके save करें और फिर उसे email करें, इसमें तो बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है, और अगर यह आपको अक्सर करना होता है, तो यह और भी मुश्किल काम है, इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, कि किस तरह से आप बड़ी आसानी से word document को, अलग-अलग pages में split करके, यानि उसे part करके, जिस भी page को save या email करना है, वो आप असानी से कर सकते हैं, हमारे पास एक word document है, जो की 18 pages का है, यह यहां हमने इसमें उपर numbers डाले हुए हैं, यहां पर हम आपको इसका view change करके, और यह multiple pages यहां पर दिखा रहे हैं, ताकि आप देख सकें, कि यह हमारा इतना बड़ा document है, जिसमें यह 18 pages हैं, अब इसमें से मान ले जिए हमको page 6 और page 12 इमेल करना हो, तो यह आप आसानी से कैसे कर सकते हैं, वो हम देखते हैं, इसके लिए आप एक online tool का उप्योग कर सकते हैं, और इस tool का नाम है doc-so-so, doc-so-so open करने के लिए किसी भी browser में जाकर के, यहां पर टाइप कर दें www.doc-so-so.com और एंटर प्रेस कर दें, इस online tool के link हमने इस वीडियो के description में भी दी है, doc-so-so open हो जाने के बाद, उपर यह जो options दिखाई दे रहे हैं, इन में से word convert पर क्लिक करें, open हुए drop-down menu में से word split पर क्लिक करें, यहां पर आपको चार options दिखाई देंगे, यह पहला option by default selected होता है, पर हम सबसे पहले यह आखरी वाला option आपको बता रहे हैं, क्योंकि जो situation वीडियो की शुरुवात में हमने आपको बताई उसमें यह option बहुत उप्योगी है, और यह option है, customize page range, इस option से आप अपनी फाइल में से किसी एक page को या किसी एक page range को अलग कर सकते हैं, मार लेजिए हमें हमारे document से page number 2, फिर page number 427 और page number 10 स्प्लिट करना है, तो उसके लिए पहले हम इस option को select करेंगे और फिर यहाँ पर जो जो pages हमको चाहिए वो यहाँ डाल देंगे, सबसे पहले तो page number 2, तो 2 लिखेंगे, कॉमा लगाएंगे, फिर हमको page 4 से 7 चाहिए, तो उसके लिए 4 लिख करके dash लगाके 7 लिखेंगे, और फिर कॉमा लगाके हमको page 10 चाहिए, इसलिए 10 लिखेंगे, अब हम select file पर click करेंगे, अब जिस document को हमको split करना है, उस document को हम यहाँ से select कर लेंगे, उसकी location पर जा करके, और उसके बाद open पर click करेंगे, यह देखें यहाँ पर वो जो document है वो load हो गया है, अब हम नीचे convert पर click करेंगे, convert पर click करते ही, यह देखें यहाँ पर नीचे तीन अलग-अलग files बन गई है, जो भी file हमको देखनी है, उस पर हम click करके, उसको देख सकते हैं, click करते ही यहाँ पर नीचे वो file download हो गई है, हम इसको double click करके खुल कर देखते हैं, यह देखें सबसे पहले हमने page 2 को split किया था, तो इस file में page 2 जो है वो हमको दिखाई दे रहा है, उसके बाद हमने page 4 से page 7 तक के जो pages हैं उनको split किया था, तो जब हम second वाली file को खुल करके देखेंगे, तो यहाँ पर हमको दिखाई देगा, कि page 4 से लेकर के 7 तक के जो pages हैं उनकी एक अलग file बन गई है, देखिए page 5, page 6 और page 7, यह चारो pages की एक अलग file बन गई, तो इस तरह से customize page range option की मदद से, हमको एक बड़े document में से, जो भी page या page range चाहिए, उसकी हम file बना सकते हैं, आईए अब हम आपको बाकी के जो options हैं, वो एक एक करके बता देते हैं, सबसे पहला है single page word document और यह वाला option by default selected रहता है, इस option से आपकी file के जितने भी pages हैं वो सभी अलग अलग हो जाएंगे और उन सभी page की एक एक separate file बन जाएगी, select file पर click करें, अब यहां से आपको उस location पर जाना है जहां आपका वो document रखा है जिसको आपको split करना है, तो उस document को आप अपने computer में से select कर लें और उसके बाद open पर click कर दें, document load होने के बाद convert पर click करें, convert पर click करते ही यह देखिए हमारा जो document था 18 pages का, उसकी अलग-अलग 18 separate files बन गई है, याने हर page की एक अलग file बन गई है, अब इन में से आप जिस भी page की file को देखना चाहते हैं, उस पर click करके आप उसे download कर सकते हैं, जैसे हमें, मान लिजिए छटवा page चाहिए था तो हम इसको खोल सकते हैं, यह देखिए यहाँ पर यह जो है वो download हो गई है, यह देखिए छटवा page यहाँ पर नजर आ रहा है, इसी तरह से और भी जो दूसरा page आपको email करना हो, यहाँ से आप उस page की file को download कर सकते हैं, अब चलिए हम दूसरा option देखते हैं, इसके लिए हमें दोबारा word convert पर click करके, open हुए drop down menu में से word split पर click करना होगा, दूसरा option है, odd and even pages of a document, हम इस option को select कर लेंगे, इस option का इस्तेमाल करने पर आपका जो पूरा document है, वो split होकर के, दो अलग-अलग files बन जाएंगी, पहली file में document के सभी odd pages होंगे, और दूसरी file में document के सभी even pages होंगे, चलिए इसको हम use करके देखते हैं, select file पर अब हम click करेंगे, और यहां से हम वो ही document चुन लेंगे, जिसको हमको split करना है, open पर click करेंगे, जैसे ही document लोड होता है, हम convert पर click कर देंगे, यहां पर आप देख सकते हैं कि दो files बन गई हैं, इसमें से हम एक file को open करके देखते हैं, यह पहली वाली file हमने खुली, यहां पर आप देख सकते हैं कि इसमें केवल odd numbers वाले pages आए हैं, इस file में केवल odd number वाले pages हैं, यह उपर जो page number दिये हुए हैं, वहां पर आप देख सकते हैं केवल odd number वाले pages इस file में आए हैं, और जो दूसरी file बनी हैं, उसमें even number वाले pages होंगे, अब हम आपको तीसरा option यूज़ करना बता देते हैं तीसरा option है every page in one document इसको हमने select कर लिया है अब इस option के आगे एक box बना हुआ है इसमें आप जो भी number डालेंगे आपका document उतने pages के टुकडों में बढ़ जाएगा उदारिन के लिए हमारा document 18 page का है अगर हम यहाँ पर 2 डालेंगे तो हमारा document दो-दो pages के 9 टुकडों में बढ़ जाएगा यह हमने जैसे यहाँ पर 2 डाला आप select file पर click करेंगे document चुन लेंगे open पर click करेंगे convert पर click कर देंगे अब यह देखिए हमारा जो पूरा document है वो अलग-अलग 9 files में split हो गया है अब अगर हम इसमें से कोई भी file खोलेंगे तो उसके अंदर आपको 2 pages मिलेंगे अब हम इस file को खुल कर देखते हैं यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस file के अंदर 2 pages आपको मिलेंगे 2 pages हैं क्योंकि हमने पूरे document को 2-2 pages में बाट दिया था अगर हम यहाँ पर इस box में 2 की जगह 3 डालेंगे तो 3-3 pages के 6 documents बन जाएंगे यह देखिए यहाँ पर यह 6 files आगई हैं अब इसमें से कोई भी file अगर आप खोलेंगे तो इसमें आपको 3 pages मिलेंगे तो इस tool की सहायता से आपके लिए किसी भी बड़े documents में से किसी एक page को या 2-3 pages को split करना आसान हो जाता है MS Word में काम करते समय कई बार ऐसा होता है कि हमें कोई step बार बार दोहरानी होती है और इसमें बहुत समय बरबाद हो जाता है इस problem को solve करने के लिए हम macros record करके उसे use कर सकते है macros एक प्रकार का recording tool है ये आपके द्वारा किये गए काम को record कर लेता है और run करने पर उसी क्रम में उसे दोहरा देता है ध्यान रखें ये photo, mouse pointer, sound इत्यादी record नहीं करता है ये सिर्फ keyboard की मदद से perform किये गए कामों को ही record करता है व्यू टैब में macros के drop down arrow पर क्लिक करें record macro पर क्लिक करें यहाँ पर आपसे macro name पूछा जाएगा अगर आप कोई नाम देना चाहते हैं तो ठीक नहीं तो word की तरफ से उसे macro 1, macro 2 आदी नाम दे दिया जाता है हम जो macro बना रहे हैं उसे भविश्य में उप्योग करने हैं तो हमें इस macro की shortcut की बनाना होगी उसके लिए keyboard के icon पर क्लिक करें प्रेस new shortcut की वाले box में इस macro के लिए जो भी shortcut की आप बनाना चाहते हैं वो प्रेस कर दें हमने यहाँ पर shortcut की Ctrl Shift G बनाई है अब assign पर क्लिक करेंगे और अब हम इस window को close कर देते हैं आपके mouse के cursor पर आपको एक पुरानी cassette जैसा निशान दिखेगा इसका मतलब यह है कि recording शुरू हो चुकी है अब इस पर आप जो कुछ भी लिखेंगे या जो कुछ भी करेंगे काम वो record होता जाएगा यहाँ पर हम कुछ matter टाइप कर रहे हैं यह हमने matter टाइप कर लिया है अब हम recording stop कर देंगे recording stop करने के लिए वापस macros पर जाएं और यहाँ से stop recording वाले option पर क्लिक कर दें यह जहां हमको वो text चाहिए होगा वहां हम cursor लिजाएंगे और उसके बाद अपनी shortcut keys जो हमने बनाई थी वो हम press कर देंगे Ctrl Shift G यह देखिए वो press करते से ही जो भी text हमने type किया था वो वापस यहाँ पर आ गया है चलिए हम आपको एक और example दे देते हैं यह text हम यहां से हटा देते हैं यहां पर हम 1,2,10 numbers की एक series ले रहे हैं साथ ही कुछ और 3,4 इत्यादी digits के number भी हम यहां पर ले रहे हैं यह देखिए यह सारे numbers आपके सामने आ गए इसमें हमको इस तरह से brackets और उसके आगे दो dash लगाना है अब सारे numbers पे हमको यह brackets और दो dash आगे लगाने हैं तो यह manually जब हम करने जाएंगे तो काफी time लगेगा इसके बजाए हम इसका macro record करके और फिर shortcut key से सारे numbers पे उसको लगा सकते हैं तो इसको हम अभी हटा रहे हैं और इसका हम macro record करेंगे recording शुरू करने के लिए जो हमने आपको पहले बताया था वही तरीका है view tab में macros पर जाकर click करेंगे यहां से record macro पर click करेंगे और यहां पर अगर आपको कोई दूसरा नाम देना हूँ तो वह आप दे सकते हैं नहीं तो अपने आप एक नाम आजाएगा अब shortcut की assign करने के लिए keyboard पर click करेंगे और यहां पर एक नई shortcut की हम assign कर देंगे हमने shortcut की assign की control shift M assign पर click करेंगे और इस window को close कर देंगे ध्यान रखें macro record करते समय आपको बहुत ध्यान से keyboard का इस्तेमाल करना है क्योंकि यदि आप कुछ गलती करते हैं तो macro उस गलती को भी record कर लेगा और फिर macro run करते वक्त आपके text में mistake हो सकती है अब bracket और dash लगानी का जो तरीका है जिसका हम macro recording कर रहे हैं वो हम बता देते हैं सबसे पहले तो हम cursor को one के पहले रखेंगे जैसा कि हमने रखा हुआ है bracket लगाएंगे इसके बाद end की press करेंगे जिसकी cursor number के end में चला जाएगा और फिर से bracket close कर देंगे अब space देकर दो dash लगाएंगे अब arrow key की सहता से cursor को नीचे लिकर आईए और home key press करें जिसकी cursor number की शिरुवात में आ जाएगा अब हम recording को stop कर रहे हैं उसके लिए वो ही macros पर जाकर के stop recording पर click कर दें अब जो shortcut की बनाई है उसको press करते जाएंगे तो bracket और dash यहाँ पर अपने आप लगते जाएंगे हमने shortcut की बनाई थी control shift M तो यह जैसे हम उसको press करते जा रहे हैं यह पूरे जितने भी numbers या series लिखी हुई थी सब में अपने आप brackets और dash लग गए हैं आप macros के dialogue box से भी अपने द्वारा record किये गए macros को run कर सकते हैं पहले यहाँ पर हम इसको हटा करके अब macros में जाकर के view macros पर click करें और यहाँ से जो भी macro आपको run करना हो उसको select कर लें यह हम macro 1 run करना जाहते हैं इसको हमने select किया अब हम run पर click करेंगे जैसे ही run पर click करेंगे यह देखिए macros run हो गया है यहाँ पर जो हमने पहले text type किया था वो वापस आ गया है यदि कोई record किया हुआ macro आप delete करना चाहते हैं तो उसके लिए macros पर जाएं और view macros पर click करके जिस भी macro को आप हटाना चाहते हैं उसको select कर लें और उसके बाद delete option पर click कर दें एक dialogue box आएगा यहाँ से yes पर click करें यस पर click करते ही macro delete हो जाएगा macros इनके drop down menu से आप ये select कर सकते हैं कि आपने जो macros बनाए हैं वो केवल इसी document पर चलें या फिर सभी word document पर चलें इसमें all active templates and documents by default selected रहता है जिससे record किये गए macros सभी documents पर चलेंगे यदि आप केवल इसी document पर macro की recording चाहते हैं तो document सेव करने के बाद drop down menu में से document के नाम को select कर लीजिए यहाँ पर जैसा कि उपर आप देख सकते हमारे इस document का नाम है document 1 तो उसके लिए हम इसको select कर लेंगे तो ये macro केवल इसी document पर run होगा चलिए word document में अलग-अलग pages पर अलग-अलग watermark लगाने की प्रक्रिया समझ लेते हैं यहाँ पर हमने MS Word में एक बड़ा document open किया हुआ है सबसे पहले हम सुविधा के लिए अपना ये जो document है इसमें कई सारे pages हैं तो इन पर number डाल देते हैं उसके लिए insert tab में जाकर page number option पर क्लिक करेंगे open हुए menu में से top of page option पर mouse ले जाएंगे तो एक और sub menu open हो जाएगा यहाँ से हम page number का type चुन लेंगे ऐसा करते ही यह देखिए page number insert हो गया है header को close करने के लिए यहाँ दिखाई दे रहे close के निशान पर क्लिक कर दें अब हम हमारे document का view बतल लेते हैं जिससे कि हमें एक साथ कई pages देखने को मिल जाएंगे और हम आसानी से अलग-अलग page पर अलग-अलग watermark लगा सकते हैं view change करने के लिए view tab पर जाकर multiple pages option पर क्लिक करें ऐसा करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि document के सभी जो pages हैं वो इस तरह से arrange हो गए हैं अब हम पूरा document इस page पर देख सकते हैं अब हमें इन pages को अलग-अलग sections में बाटना होगा section में बाटने से हमारा मतलब यह है कि हमें इन pages की जो linking है वो तोड़ना होगी आसान भाशा में समझाएं तो अभी ऐसा है कि अगर हम इस document में watermark डालेंगे तो वो सभी pages पर एक जैसा watermark आएगा क्योंकि यह सभी pages अभी link है कैसे यह हम आपको करके बता देते हैं हम एक watermark डाल करके देखते हैं उसके लिए हम design tab में जाकर के watermark option पर click करेंगे और यहां से हम click करेंगे custom watermark पर ऐसा करने पर यह printed watermark का dialogue box open हो गया है यहां पर आपको यह तीन options मिलते हैं no watermark, picture watermark और text watermark यहां पर हम text watermark select कर रहे हैं इसको select करने के बाद आपको in fields में जो भी changes करना हो वो आप कर सकते हैं text में हमने यहां से चुन लिया है confidential और color हम change कर लेते हैं ताकि color आपको अच्छे से दिख जाए यह हमने थोड़ा dark color लिया है और अब हम यह सारे changes करने के बाद apply पर click कर देंगे apply पर click करते ही आप यह देख सकते हैं नीचे document में watermark set हो गया है इस window को हम close कर देते हैं अभी आप देखिए document के सभी pages पर same watermark set हुआ है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि अभी सभी pages आपस में linked हैं अब चूंकि हम अलग-अलग pages पर अलग-अलग watermark डालना चाहते हैं तो हमें उनके बीच की जो linking है वो तोड़ना होगी और उसके लिए हमें इन pages में section break लगाने होंगे हम second page से section break लगाएंगे क्योंकि वो पहले page से link है और चूंकि हम first और second page में अलग-अलग watermark चाहते हैं यानि first page पे तो जो watermark डला है हम उसे रहने देना चाहते हैं पर second page पे हम दूसरा watermark चाहते हैं तो इसके लिए हम second page को first page से अलग करेंगे ऐसा करने के लिए second page के starting में क्लिक करें और फिर layout tab में जाकर के breaks option पर क्लिक करें अब जो menu open हुआ है उसमें section breaks के या अलग-अलग options दिये हुए हैं इसमें से next page पर क्लिक करें next page पर क्लिक करते ही page 1 और page 2 में section break लग जाएगा अब हमें उन सभी pages पर section break लगाना हैं जिस पर हम watermark change करना चाहते हैं ध्यान रखें section break केवल उसी page पर लगाएं जिस पर आपको अलग watermark चाहिए जैसे कि हमें second page पर अलग watermark चाहिए था इसलिए हमने इस page पर जाकर एक section break यहां लगा दिया अब हम second और third पर एक जैसा watermark रखना चाहते हैं पर fourth page पर हमको फिर से watermark change करना है इसका मतलब यह हुआ कि हमें page 3 और page 4 को भी अलग करना होगा तो उसके लिए हम page 4 पर section break लगाएंगे तरीका वही है static में जाकर click करें और फिर breaks पर जाकर के next page पर click कर दें तो अधी एक section break हमने page 1 और 2 के बीच में लगाया दूसरा section break हमने page 3 और 4 के बीच में लगाया page 4 और 5 पर हम same watermark रखना चाहते हैं अब हम page 6 पर watermark बदलना चाहते हैं तो हमको page 5 और 6 के बीच एक और section break लगाना होगा तो उसके लिए हम वही यहां starting में click करके breaks पर जाएंगे और next page पर click कर देंगे तो इस तरह से अभी हमने pages को sections में बाटा है अब next step में हमें first page से second page को अलग करना याने इनकी linking तोड़नी है उसके लिए second page के header part में double click करेंगे जैसे ही हमने यहां पर header part में double click किया तो design tab enable हो गए है यहां header में आप right side में देख सकते हैं same as previous लिखा हुआ है इसका मतलब यह कि हम second page में जो भी डालेंगे जैसे कि header, footer, watermark, इत्यादी वो first page जैसा ही होगा तो इस linking को हटाने के लिए design tab में link to previous वाला जो option है इस पर click करके इसको deselect कर देंगे ऐसा करते ही देखिए यहां पर जो same as previous लिखा हुआ आ रहा था वो हट गया है इसका मतलब पहले page और दूसरे page का link तूट गया है और अब हम आसानी से watermark बदल सकते हैं अभी यहां पर आप देख सकते हैं कि second page और third page के header section से same as previous जो लिखा हुआ था वो हट गया है पर fourth, fifth, sixth page पर अभी भी वो लिखा हुआ नजर आ रहा है इनको भी हम यहां से हटा देंगे और उसके लिए यही प्रक्रिया हम अपनाएंगे same as previous पर क्लिक किया यहां पर link to previous पर जाकर के क्लिक कर दिया तो यह देखिए यहां से यह हट गया है अब इस process के complete होने के बाद जिस page के watermark को बदलना है उस page के watermark पर हम double click करेंगे पहले हमने second page पर watermark पर double click किया है यह देखिए watermark पर double click करते ही यहां उपर format tab आ गया है इस tab की सहायता से हम इस watermark को edit कर सकते हैं इस text को change करने के लिए यहां text block में जो edit text option है उस पर click करेंगे अब open हुए dialogue box की सहायता से text change कर देंगे confidential की जगह हम यहां पर चाहते हैं ग्यान यग्य तो हमने वो type कर दिया और अब ok पर click कर देंगे ok पर click करते ही यह देखिए page 2 और page 3 का watermark change हो गया है क्योंकि हमने page 1 और page 2 में section break लिया था इन दोनों के link तोड़ी थी और हम चाहते थे कि 2 और 3 पर same watermark आए पर अब भी बाकी के जो pages है वहां पर watermark change नहीं हुआ है अब 4th page का हमको watermark बदलना है तो वापस वह header पर double click करेंगे और उसके बाद watermark पर double click करेंगे तो यह देखें आप पर format tab आगया है अब edit text पर जा करके जो भी text चाहिए वह हम डाल देंगे यहां पर हम डाल रहे हैं MS word ओके कर देंगे यह देखें अब page 4 और page 5 दोनों पर watermark चेंज हो गया है 4 और 5 दोनों का watermark एक जैसा है क्योंकि हमने इन दोनों page की बीच की link तोड़ी नहीं थी इसलिए page 4 के साथ साथ page 5 का watermark भी change हो गया है पर page 6 का watermark चेंज नहीं हुआ क्योंकि यहां पर हमने page 5 से page 6 की जो linking थी उसको तोड़ दिया था इसलिए यहां पर watermark चेंज नहीं हुआ अब अगर इस watermark को चेंज करके यहां पर कोई और watermark चाहिए तो हम इसी तरीके से उस watermark को भी यहां पर ला सकते हैं यह यहां पर हमने नया text type कर दिया है जो था उसका watermark पर चेंज हो गया अब आप चाहें तो इन watermark के color, size, font इत्यादी भी चेंज कर सकते हैं color change करने के लिए format tab के अंतर गथी shape fill option पर क्लिक करके menu में से जो भी color आप चाहें वो चुन सकते हैं चुकि अभी हम इस page पर थे इसलिए केवल इसी page के watermark का color change हुआ है आप चाहें तो अलग-अलग watermark को अलग-अलग color दे सकते हैं ऐसे ही हम दूसरे pages के watermark को भी customize कर सकते हैं जैसे यह page 4 पर हमको change करना है वापस हम shape fill पर गए और यहां पर हमने इसके लिए दूसरा color ले लिया यह देखिए यह भी change हो गया इसे तरह से आप ना केवल हर page पर watermark change कर सकते हैं बलकि हर page के watermark को अपने हिसाब से customize भी कर सकते हैं चलिए word document में अलग-अलग pages पर अलग-अलग header और footer लगाने की प्रक्रिया समझ लेते हैं यहाँ पर हमने MS Word में एक बड़ा document open किया हुआ है अब हम हमारे document का view बदल लेते हैं जिससे हमें एक साथ कई pages देखने को मिल जाएंगे और हम आसानी से अलग-अलग page पर अलग-अलग header, footer लगा सकते हैं व्यू चेंज करने के लिए view टैप पर जाकर multiple pages option पर क्लिक करेंगे ऐसा करते ही आप देख सकते हैं कि document के सभी pages इस तरह से अरेंच हो गए हैं सामानित यदि हम document में header या footer डालते हैं तो वो सभी pages पर एक जैसे आते हैं इसका करण ये है कि सभी pages एक दूसरे से जुड़े हुए हैं चूंकि हम अलग-अलग page पर अलग-अलग header या footer डालना चाहते हैं तो उसके लिए पहले हमें page break करना होंगे और उसके बाद हुने unlink करना होगा तभी हम ये काम कर पाएंगे तो चलिए पहले आपको ये बता देते हैं कि page break कैसे कर सकते हैं पहले हम page 1 और 2 को अलग-अलग कर रहे हैं उसके लिए या तो page 1 के आखिर में क्लिक करेंगे या फिर page 2 के starting में क्लिक करेंगे हम page 1 के आखिर में क्लिक कर रहे हैं अब layout tab में जाकर breaks option पर क्लिक करेंगे open हुए menu में से next page पर क्लिक करेंगे next page option पर क्लिक करते ही page 1 और 2 में section break लग जाएगा अब हमें दूसरे pages पर भी section breaks लगाने हैं यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि आप जिस-जिस पेज पर अलग header और footer चाहते हैं, केवल उसी पेज पर जाकर section breaks लगाईए, जैसे हमें page 1 और 2 पर अलग-अलग header footer चाहिए थे, तो हमने page 1 पर section break किया, अब यदि हम page 2 और 3 पर भी अलग-अलग header footer चाहते हैं, तो हमें page 2 पर भी section break लगाना होगा, इसके लिए जो प्रक्रिया भी हमने थोड़ी तर पहले आपको बताई थी, उसको हम दोहरा लेंगे, page 2 के आखिर में click करेंगे, या फिर page 3 के starting में click करेंगे, यहां पर हम page 2 के आखिर में click कर रहे हैं, अब layout tab में जाकर bricks option पर click करेंगे, open हुए menu से next page पर click कर देंगे, तो इस तरह से हमने इन तीनो pages को break कर लिया है, यानि sections में बाट लिया है, इसी तरह से जिन जिन pages पर आपको अलग header और footer चाहिए, उन-उन pages को आप break कर लें, और अगर हर page पर अलग header और footer चाहिए, तो हर page को आप break कर लें, अब next step में हमें first page को second page से unlink करना है, उसके लिए second page के header पार्ट में double click करें, जैसे ही हम header में double click करेंगे, तो header और design tab enable हो जाएंगे, यहाँ header में right side में आप देख सकते हैं, same as previous लिखा हुआ है, इसका मतलब यह है कि हम first page में जो header, footer, watermark इत्यादी डालेंगे, वो ही header, footer, watermark इत्यादी बाट करेंगे पाकी सभी pages में अपने आप दिखने लगेगा, तो ये linking हटाने के लिए, design tab में link to previous option पर click करके, उसे deselect कर देंगे, ऐसा करने से आप देख सकते हैं, second page के header से same as previous option हट गया है, यानि पहले page और दूसरे page का link तूट गया है, और अब हम आसानी से header बदल सकते हैं, अब हम page 2 और 3 को भी unlink कर देंगे, page 3 के header section में click करने के बाद, design tab में से link to previous option पर click करें, देखिए जैसे ही हमने इस option पर click किया, तो third page के header section से भी same as previous हट गया है, अभी ये तो हमने header section की linking तोड़ी, यहाँ हम आपको एक महत्पून बात बता दें कि जब हम section break लगाते हैं, तो वो header और footer दोनों पर एक साथ लग जाता है, किन्तु जब हम ये link तोड़ते हैं, तो हमें header और footer दोनों के लिए अलग अलग link तोड़ना पड़ती है, अभी हमने header section की linking तोड़ी, आईए अब हम footer section की link तोड़ लेते हैं, पेज 1 और 2 की linking तोड़ने के लिए page 2 के footer section में click करेंगे, और फिर design tab में link to previous option पर click कर देंगे, ऐसा करते ही देखिए page 1 और 2 के footer section की linking भी तोड़ गई है, अब ऐसे ही हम page 2 और 3 के लिए भी करेंगे, पेज 3 के footer section में click करके, design tab में link to previous option पर click कर देंगे, इस तरह से page 2 और 3 की linking भी तूट जाएगी, जब यह process complete हो जाए, तो जिस page के header और footer को बदलना है, उस page के header या footer पर click करें, और जो header या footer डालना चाहते हैं वो type कर देंगे, हम second page में header डालकर देखते हैं, देखें हमने second page पर header डाला, ज्यान यग्य, multiple pages होने के कारण header काफी छूटा दिखाई पड़ रहा है, तो हम view change कर लेते हैं, उसके लिए view tab में से 100% पर click करेंगे, यह देखें, अब page पर header अच्छे से दिखाई दे रहा है, अब जो header हमने second page पर डाला है, वो first page पर और third page पर नहीं आया है, यह देखिए third page है, इस पर भी वो header नहीं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यह कि हम इन pages पर अन्य कोई header डाल सकते हैं, अब हम तीसरे page पर header डाल रहे हैं, www.gyanayagya.info, इसी तरह हम footer डाल के भी देख लेते हैं, इसी page पर footer में हमने डाला hello world, अब अगर हम उपर second और first page पर देखें, तो यह यहाँ पर यह footer नहीं आया है, क्योंकि first, second और third page को हमने एक दूसरे से unlink कर दिया था, यह एक दूसरे से linked नहीं है, इन पर हम चाहें तो कोई दूसरा footer डाल सकते हैं, पर page 3 के आगे अगर हम देखें, तो आप देख सकते हैं, page 4, 5 या आगे जो भी pages हैं, उन सभी पर page 3 वाला ही header और footer दिखाई दे रहा है, क्योंकि page 3 के जो आगे के pages थे, उनको हमने break भी नहीं किया और unlink भी नहीं किया था, आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक महतुपून बात बताना चाहेंगे, यदि आप केवल first page पर अलग और बाकी बचे pages पर एक जैसा header footer चाहते हैं, तो उसके लिए design tab में different first page option को select करें, ऐसा करते ही वो बाकी pages से break हो जाएगा और उसकी link तूट जाएगी, यदि आप odd pages या even pages पर अलग-अलग header footer चाहते हैं, तो उसके लिए design tab में different odd and even pages option पर click करें, ऐसा करते ही वो ब्रेक हो जाएंगे और उनकी link भी तूट जाएगी, इन दोनों options के बारे में अधिक जानकारी, हमारे दोरा बनाई गई वीडियो how to insert header footer and page number in MS Word में दी गई है, जिसकी वीडियो की link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगी, सभी pages पर header और footer डालने के बाद design tab में जाकर cross पर click करके आप header footer close कर सकते हैं, bookmark यानि प्रिष्ठ स्मृती हम केताबों में अक्सर bookmark लगाते हैं, जिससे हम ये पता कर सकते हैं कि हम पिछली बार उस पुस्तक के कौन से page पर थे, ठीकिसी तरह हम MS Word में भी bookmark लगा सकते हैं, MS Word में bookmark तब उपयोगी होता है, जब आपका document बहुत बड़ा हो और आप उसे एक बार में पूरा नहीं पढ़ पाए हो। ऐसे इस्थिती में आपको ये याद रखना होता है कि आपको उस document को कहां से पढ़ना है, या फिर किसी document में कई important topics हो सकते हैं, जिन्हें आप mark करके रखना चाहते हैं, आसान भर्षा में कहा जाए, तो यदि आप अपने word document में किसी भी page या sentence पर भविश्य में वापस आना चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि तब आपको उसे खोजने में ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े, तो उसके लिए आप bookmark बना सकते हैं। तो चलिए अब आपको बता देते हैं कि MS Word में bookmark कैसे लगाया जाता है। उधारण के लिए हमारे पास एक बहुत बड़ा document है जिसमें कई सारे pages हैं। और हमने page 3 के पहले paragraph तक उसे पढ़ लिया है। और अगली बार से page 3 की cover page heading से शुरुबात करना चाहते हैं। तो cover page वाली heading पर bookmark लगाने के लिए cover page शब्द को select करेंगे, फिर insert tab में जाकर links block के अंतरगर bookmark option पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करते ही एक window खुलेगी, इसमें bookmark name option के नीचे वाले box में bookmark का नाम डालना होता है। यहाँ पर हमने लिख दिया cover page, यहाँ आपको एक बात बता दें कि bookmark के नाम में space की जगर आपको underscore लगाना होगा। अब add पर क्लिक करेंगे, add पर क्लिक करते ही selected शब्द पर bookmark बन जाएगा और bookmark वाली window अपने आप बंद हो जाएगी। इसी तरह आप एक ही document में कई सारे bookmarks बना सकते हैं। उदारण के लिए हमें इस document में कई स्थान पर important topic पर bookmark लगाना है ताकि हमें उन्हें बाद में फिर से छाटना ना पड़े। हमने document में important topics पर bookmarks लगा दिये हैं, अब इस document को हम close कर देते हैं। अब जो bookmarks हमने लगाए हैं, उनको देखने के लिए document को फिर से open कर लेते हैं। अब insert tab में जाकर links block के अंतरगर bookmark option पर click करेंगे। इस पर click करते ही देखे, bookmark वाली window open हो गई है और इसमें हमारी द्वारा बनाए गए सभी bookmarks दिखाई पड़ रहे हैं। अब इन में से जिस भी bookmark पर जाना हो उसके नाम पर click करके गोटू option पर click करेंगे। हम इस bookmark पर जाना चाहते हैं तो इसके नाम पर click कर रहे हैं, अब go to पर click करेंगे। गोटू पर click करते ही देखे हमने जिस शर्व्द या heading पर bookmark बनाया था हम उस पर आ गए हैं। अब क्लोस पर क्लिक करके इस विंडो को बंद कर देते हैं, यह दो हुरी बुकमार्क लगाने की बात, यदि आप किसी डॉक्यूमेंट से बुकमार्क डिलीट करना चाहते हैं, तो उसकी प्रक्रिया भी हम आपको बता देते हैं, एक बात का ध्यान रखें कि आप सभी बुकम बने हुए हैं, वो दिखाई दे रहे हैं, अब इनमे से उस अखुन करें और एक सर्दी करना चाहिए। इसी तरह आप MS Word के बड़े-बड़े documents में bookmark बना कर उस document के महतुपून हिस्सों को पढ़ना आसान बना सकते हैं और अपना समय बचा सकते हैं. वैसे तो आपने इंटरनेट का उप्योग करते समय हाइपर लिंक के बारे में सुना होगा. हाइपर लिंक किसी एक web page, document, image, इत्यादी को अंगे किसी web page, document, image, इत्यादी से जूड़ता है. आपने इंटरनेट पर कोई लेख पढ़ते समय देखा होगा कि किसी शब्द या वाक्य पर क्लिक करने से एक अलग page खुल जाता है, जिसमें उस शब्द या वाक्य के बारे में पूरी जनकारी होती है. इसी प्रकार के शब्द या वाक्य पर बनी link को hyperlink कहते हैं. MS Word में hyperlink तब उपयोगी है जिब document बहुत बड़ा हो और हम किसी word, sentence या paragraph का reference किसी अन्य page पर देना चाहते हूं. चलिए हम आपको उदारन के साथ MS Word में hyperlink के प्रयोग की पूरी जनकारी दे देते हैं. उदारन के लिए हमारे पास एक बहुत बड़ा document है, इस document में सबसे पहले दो page पर सभी headings के नाम लिखे हुए हैं, यानि ये index page है. और इस document के अन्य सभी pages पर अलग-अलग विश्यों के बारे में जनकारी दी गई है, और हर विश्य के बारे में जो जनकारी दी गई है, उसके ऊपर उससे संबंधित heading लिखी हुई है. अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये document बहुत बड़ा है, और यदि हमें किसी heading की विश्य जनकारी चाहिए, तो उस heading को ढूनने में हमें काफी समय लगेगा. इस समस्या को सुझाने के लिए हम इस index page पर लिखी हुई headings में hyperlink लगा देते हैं. जिससे कि index में बनी hyperlink पर क्लिक करते ही हम document में सीधे उस topic वाले page पर पहुँच जाएंगे. पर hyperlink बनाने से पहले हम आपको ये बता दें कि जब भी आप किसी document के अंतरगर्थ hyperlink देना चाहते हैं, तो आपको अपने document में heading बनाने होंगे. तब ही आप उस document में hyperlink दे सकते हैं. आप चाहें तो text को heading में convert कर सकते हैं या फिर नई heading बना सकते हैं. उदारन के लिए हम इस page पर लिखे हुए इतिहास शब्द की link index page की first heading इतिहास पर देना चाहते हैं. तो उससे पहले हमें इस शब्द को heading बनाना पड़ेगा. heading बनाने के लिए इस शब्द को select करेंगे और फिर home tab में style block के अंतरगर दिखाई दे रही heading में से किसी एक heading पर click करेंगे. हम heading 1 पर click कर रहे हैं. इस पर click करते ही देखिए text heading में convert हो गया है और इस शब्द कारन नीला हो गया है. यहां हम आपको एक और महतुपून बात बता दें कि यदि आपके document में कोई image chart इत्यादी है और आप उसकी link document में किसी text पर देना चाहते हैं, तो आपको पहले उस image chart इत्यादी को कोई नाम देना होगा और उस नाम को heading में convert करना होगा. आए देखते हैं कैसे. उदारण के लिए हमने ये एक picture ली है और हम इसको एक नाम दे देते हैं. यहां पर हमने इसको नाम दे दिया है अब हम इस नाम को select करेंगे और फिर home tab में styles block के अंतरगर दिखाई दे रही headings में से. किसी एक heading पर click करेंगे. यह देखिए वो जो text हमने यह type किया था वो heading में convert हो गया है. तो यह तो हमने देखा headings बनाना. चलिए अब हम index page पर चलते हैं और hyperlink बना लेते हैं. पहले हम index page पर लिखी हुई chapters की list में first chapter पर hyperlink बना रहे हैं. किसी भी text पर hyperlink बनाने के दो तरीके हैं. पहला तरीका यह कि उस text को select करें, फिर insert tab में जाकर links block के अंतरगत hyperlink option पर click कर दें. और दूसरा तरीका यह कि उस text को select करें, फिर उस पर right click करें और open हुए menu में से hyperlink option पर click करें. हम जाते हैं कि हम इस chapters की list में से जब भी इतिहास शब्द पर click करें, तो इस document में उससे संबंधी chapter पर हम पहुँच जाएं. तो इतिहास पर hyperlink बनाने के लिए हम उस पर right click करेंगे, और open हुए menu में से hyperlink पर click करेंगे. hyperlink पर click करते ही एक छोटी सी window open होगी, इसमें आपको चार प्रकार के link जोडने के options दिखाई देंगे, हमें के करके सभी options आपको बताएंगे. चुकि हम जिस word पर hyperlink बना रहे हैं, उससे संबंधि जानकारी भी इसी document में हैं, इसलिए हम place in this document का उप्योग कर रहे हैं. इस option पर हमने click किया, ऐसा करते ही इस window में आप देख सकते हैं, select a place in this document के अंतरगत हमारे document में जितना भी matter लिखा हुआ है, और उनके ऊपर जो headings हैं, उन headings के नाम यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं. अब इनने see, जिस भी heading की hyperlink selected word पर बनाना चाहते हैं, उस heading के नाम पर double click करेंगे या फिर नाम पर click करके okay पर click कर देंगे. हम यहाँ इतिहास पर double click कर रहे हैं. देखिए, इंडेक्स पेज पर इतिहास वाली heading पर hyperlink बन गई है. इस heading की विस्टर जनकारी प्राप्त करने के लिए हम control key प्रेस करके इस heading पर click कर रहे हैं. क्लिक करते ही देखिए, हम इस document में इतिहास वाले chapter पर आ गए हैं. आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि यदि इस document के किसी शब्द या sentence को अपने computer में save किये हुए किसी दूसरे document फाइल या फिर किसी web page से hyperlink द्वारा जोड़ना हो तो वो कैसे कर सकते हैं? उदारन के लिए हम उदाइपुर शब्द को अपने computer में save की हुई किसी अन्य फाइल से hyperlink द्वारा जोड़ना चाहते हैं. तो उसके लिए उदाइपुर शब्द को select करके उस पर right click करेंगे, फिर open हुए menu में से hyperlink पर click करेंगे, hyperlink पर click करते ही ये window आएगी. अब चुकि हम selected word को अपने computer में saved किसी फाइल से hyperlink द्वारा जोड़ना चाह रहे हैं, तो इस window में existing file और webpage option पर click करेंगे. अब यहाँ पर look in के सामने दिखाई दे रहे box के downward arrow पर click करके drop down menu में से अपने computer की उस location पर जाएंगे, जहां हमारी वो file save की हुई है. हमारी file desktop पर save की हुई है, तो हम इस menu में से desktop पर click करके, नीचे दिखाई दे रही files में से उस file पर double click करेंगे. ऐसा करते ही देखिए, उदैपुर शब्द पर hyperlink पन गई है. अब जब भी हम इस word पर control की press करके click करेंगे, तो वो file open हो जाएगी, जिसकी hyperlink हमने इस word पर बनाई है. हम इस पर click कर रहे हैं, देखिए वो file open हो गई है. अब हम इस file को close कर देते हैं और दुबारा से अपने पहले document पर चलते हैं. चलिए अब आपको किसी word पर कोई website की link लगा कर बताते हैं. उसके लिए जिस भी word पर website की hyperlink लगानी है, उस word पर right click करके open हुए menu में से hyperlink पर click करेंगे. अब open हुई window में existing file और web page सेलेक करने के बाद, address वाले box के अंतरगत उस website का address टाइप करें, जिसे आप selected words से link करना चाहते हैं. यहाँ पर हमने website का address टाइप कर दिया है, अब OK पर click करेंगे. ओके पर click करते ही देखिए, selected word पर hyperlink बन गई है, हम इस शब्द पर control प्रेस करके click कर रहे हैं. यह देखिए, यह website open हो गई है. अब हम इस website को close कर देते हैं, वापस अपने document पर आ जाते हैं, और आपको hyperlink के unoptions के बारे में बता देते हैं. अब है आपने पहले से बने हुए document को इस document के किसी शब्द के साथ link करना देखा. पर यदि आप कोई नया document बनाना चाहते हैं और साथ ही उसकी link भी इस document के किसी शब्द पर देना चाहते हैं, तो यह दोनों काम एक साथ कैसे कर सकते हैं? आईए देखते हैं. उदारन के लिए हम सवाई मादवपूर के नीचे लिखी हुई information के तीसरे point में से रन्थमबोर दुर्ग के लिए एक अलग document चाहते हैं, जिसमें रन्थमबोर दुर्ग की पूरी जानकारी हो. साथ ही उस document की link यहां लिखे रन्थमबोर दुर्ग शब्द पर भी देना चाहते हैं, तो उसके लिए यहां से रन्थमबोर दुर्ग को select करने के बाद उस पर right click करेंगे, फिर open हुए menu में से hyperlink option पर click करेंगे, अब open हुई window में create new document पर click करेंगे, यहां name of new document के नीचे वाले box में नए document के लिए एक नाम टाइप करेंगे, यहां हमने टाइप कर दिया रन्थमबोर दुर्ग, इसके बाद वो path यानि computer की location सेलेक करें, जहां आप नई file को save करना चाहते हैं, यहां पर पहले से एक path दिया होता है, अगर आप चाहें, तो change option की सहायता से इसे बदल भी सकते हैं, हम इसे नहीं बदलना चाहते, इसलिए इसको यहां रहने दे रहे हैं, अब when to edit के अंतरगेद आपको दो options दिखाई पड़ेंगे, edit the new document letter और edit the new document now, यदि आप नए document को बनाने के पाद अभी edit न करते हुए बाद में edit करना चाहते हैं, तो edit the new document letter को select करके ok पर click कर दें, और अगर नए document को बनाते ही उसे edit करना चाहते हैं, तो edit the new document now को select करके ok पर click करें, हम edit the new document now को selected रहने दे रहे हैं, अब ok पर click करेंगे, देखें नया document बन गया है, जिसकी hyperlink हमारे द्वारा selected word पर बन गई है, अब हम इसमें जो भी type करना चाहते हैं वो type कर सकते हैं हमने यहाँ पर रंद थंबोर दुरुग के बारे में text type कर दिया है अब इस document को save कर के close कर देते हैं और अपने document पर चलकर hyperlink के आखरी option को समझ लेते हैं hyperlink लगाने का आखरी option है email address इस option की सायता से आप अपने word document में किसी email का hyperlink बना सकते हैं हम इस page पर थोड़ा नीचे चलते हैं उधारन के लिए हम इस email address पर आपको link बना कर दिखा देते हैं इस email id पर right click करेंगे फिर open हुए menu में से hyperlink पर click करेंगे अब open हुई window में से email address पर click करें यहाँ पर email address के नीचे वाले box में email address टाइप कर देंगे फिर ok पर click करेंगे देखिए selected email id पर hyperlink बन गया है यह तो हमने आपको बताया hyperlinks कैसे बनाए अब हम आपको hyperlink remove करना बता देते हैं आपको जिस भी word या sentence से hyperlink हटानी है उस पर right click करके menu में से remove hyperlink option पर click करें remove hyperlink option पर click करते ही selected word से hyperlink हट जाएगी cross reference का मतलब है document में ही किनी दो जगहों को आपस में चोड़ना ताकि एक जगह से दूसरी जगह जाने में कोई दिक्कत ना हो उदारण के लिए अगर हमने कोई जानकारी page number 2 पर दी है जिससे संबंधे chart, चेत्र या table page number 6 पर है और हम page number 2 से तुरंत page number 6 पर जाना चाहते हैं तो cross reference का उप्योग कर सकते हैं cross reference का उप्योग करने से पहले हम आपको hyperlink और cross reference में जो अंतर है वो बता देते हैं जैसा कि हमने आपको hyperlink वाली वीडियो में बताया था कि hyperlink में हमें एक ही document के अंदर किसी image, table या chart को link करने के लिए पहले उसकी heading बनाना होती है लेकिन cross reference में हमें heading बनाने की जरुरत नहीं होती दूसरी बात ये कि hyperlink की सहायता से हम एक document के text को दूसरे documents, website या फिर email के साथ link कर सकते हैं पर cross reference से ये संभव नहीं है इसका उपयोग केवल same document में ही किया जा सकता है चलिए हम cross reference का उपयोग करके देख लेते हैं उसके लिए सबसे पहले जिस object के लिए linking करना हैं हमें उस पर जाना होगा हम इस table के लिए किसी शब्द पर cross reference देना चाहते हैं तो पहले इस table पर एक caption लगा देते हैं यानि इसको एक नाम दे देते हैं कैप्शन लगाने के लिए table को select करें फिर उस पर right click करें और open हुए menu में से insert caption पर click करें insert caption पर click करते ही ये window दिखाई पड़ेगी इसमें caption के नीचे वाले box में इस table को जो भी caption देना हो वो type कर दें आप यहां पर जो भी नाम type करेंगे वो आपके document में object के उपर या नीचे दिखाई पड़ेगा हमने type किया research table अब label list के drop down arrow पर click करेंगे और open हुए menu में से ये select करेंगे कि ये किस तरह का caption है जैसे कि ये equation है, figure है या फिर कोई table है यहां हम आपको बता दें कि अगर आपका label यहां नहीं है तो new label पर click करके आप अपना स्वयम का एक अलग label भी बना सकते हैं हम इस menu में से table पर click कर रहे हैं अब label के नीचे है position हम इसके drop down arrow पर click करेंगे इसमें दो options होते हैं यदे आप caption को object के ऊपर लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो menu में से above selected item पर click करें और यदे आप caption को object के नीचे लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो menu में से below selected item पर click करें हम above selected item पर click कर रहे हैं अब ok पर click करें ओके पर क्लिक करते ही देखे टेबल के ऊपर कैप्शन लग गया है इसी तरह आप अपने डॉक्यूमेंट में जिस भी हैडिंग, बुक्मार्क, फुटनोट, एंडोट, टेबल, चार्ट इत्यादी के लिए क्रॉस रफ्रेंस बनाना चाहते हैं उन पर पहले आपको कैप्शन लगाना होगा अब हम क्रॉस रफ्रेंस का उप्योग करके देख लेते हैं उसके लिए हम डॉक्यूमेंट के इंडेक्स पेज पर चलते हैं यह देखे हमारे डॉक्यूमेंट का इंडेक्स पेज है और इसमें चैप्टर 6 के नीचे रिसर्च टेबल लिखा हुआ है अब लिए इस वर्ट को सेलेक्ग करेंगे फिर इंसर्ट टैब में लिंक्स ब्लॉक के अंतरगत क्रॉस रेफ्रेंस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे Cross Reference option पर क्लिक करते ही एक window open होगी इसमें सबसे पहले हमें Reference Type चुनना होगा उसके लिए Reference Type वाले box पर क्लिक करें Reference Type के menu में आपको बहुत सारे options दिखाएद पड़ेंगे जैसे कि Bookmark, Footnote, EndNote, Table, इत्यादी इन में से आप जिस तरह का Reference देना चाहते हैं वो चुने हम Table का Reference देना चाहते हैं तो हम Table पर क्लिक कर रहे हैं ऐसा करते ही इस Document में Table से संबंधित जितने भी Captions होगे वो दिखाई पड़ेंगे इन में से आप जिस Caption का Cross Reference यहां देना चाहते हैं उस पर क्लिक करें फिलाल हमारे Document में Table से संबंधित एक ही Caption है जो यहां दिखाई पड़ रहा है और वो पहले से ही Selected है तो हम आगे बढ़ते हैं Reference Type सेलेक करने के बाद अगला Option है Insert Reference To इसके Box पर क्लिक करेंगे यहां आपसे पुछा जाएगा कि आप Reference में किस तरह की सूचना डालना चाहते हैं उदारण के लिए यदि आप Table का पूरा की पूरा Caption यहां लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो Entire Caption पर क्लिक करें यदि आप Caption जिस पेज पर है वो Page Number यहां लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो Page Number पर क्लिक करें ऐसे ही और भी Options हैं अपने अनुसार आप कोई भी Option चुन सकते हैं हम Entire Caption पर क्लिक कर रहे हैं और फिर Insert पर क्लिक करेंगे देखिए Research Table Word पर Cross Reference बन गया है अब Ctrl की प्रेस करके इस पर क्लिक करते हैं क्लिक करते ही देखिए हम Table पर आ गये हैं चलिए अब हम आपको इस Document के एक Chart पर भी Caption लगा कर बता देते हैं जैसा कि इस वीडियो में हम आपको पहले बता चुके हैं Caption कैसे लगाया जाता है उसके अनुसार इस चार्ट पर भी हमने Caption लगा दिया है अब हम इस चार्ट के लिए Cross Reference का उप्योग करके देख लेते हैं उसके लिए हम इस Document में उपर की तरफ चलते हैं यहां पर फर्स परिग्राफ की लास्ट लाइन में आप लिखा हुआ देख सकते हैं इसमें हम Conclusion Chart पर हमारे Document के चार्ट का Cross Reference देना चाहते हैं तो उसके लिए इस Word को सेलेक करेंगे फिर Insert Tab में Links Block के अंतरगत Cross Reference Option पर क्लिक करेंगे यह यहां पर एक Window आ गई है इस Window में Reference Type चुनने के लिए Reference Type वाले Box पर क्लिक करेंगे और Open हुए Menu में से Chart Option पर क्लिक करेंगे ऐसा करते ही For Which Caption के नीचे वाले Box में इस Document में चार्ट से संबंधित जितने भी Captions होंगे वे दिखाई पड़ेंगे उन में से आप जस Caption का Cross Reference यहां देना चाहते हैं उस पर क्लिक करें फिलाल हमारे Document में चार्ट से संबंधित एक ही Caption है जो यहां दिखाई पड़ रहा है और वह पहले से Selected है तो हम आगे बढ़ते हैं इसके बाद Insert Reference To वाले Box पर क्लिक करेंगे और चूंकि हम एक Sentence के बीच में Cross Reference बना रहे हैं तो इस Menu से हम Only Caption Text पर क्लिक करेंगे जिससे केवल Caption का टेक्स्ट यानी Chart 1 Conclusion Chart में से Conclusion Chart ही लिखा हुआ दिखाई देगा अब Insert पर क्लिक करेंगे Insert पर क्लिक करते ही देखें Conclusion Chart वर्ट पर Cross Reference बन गया है लेकिन टेक्स्ट को देखकर यह पता नहीं चलता कि इस टेक्स्ट पर Cross Reference लगा हुआ है जब हम उसके उपर Mouse ले जाते हैं तो केवल Pointer हाथ के निशान में बदल जाता है इससे हमें पता चलता है कि यहां Cross Reference लगा हुआ है हम चाहते हैं कि जहां भी Cross Reference लगा हुआ हो वहां आसानी से पता चल जाए इसके लिए जहां भी हम Cross Reference लगाएंगे उस जगह पर Formatting कर देंगे इसलिए हम इस Text को Italic और Underline कर देते हैं यह देखिए यहां हमने Text की Formatting कर दी है अब Ctrl की Press करते हुए इस पर क्लिक करते हैं क्लिक करते ही देखिए हम चार्ट पर आ गए हैं Layout Tab के Breaks Option के अंतरकर दो पार्ट होते हैं पहला Page Break और दूसरा Section Break Page Break के सहायता से आप Word Document के किनी दो पेजेस के बीच में ब्रेक लगा कर उन्हें अलग हिस्सों में बाच सकते हैं और Section Break से Word Document के Pages को या फिर Pages में लिखे Text को अलग-अलग Sections में बाच सकते हैं हम आपको बताना चाहेंगे कि Page Break लगाने के पाथ भी Document के अलग हुए हिस्सों में अलग-अलग Formatting संभव नहीं हैं जबकि Section Break लगाने पर Document के अलग हुए हिस्सों में अलग-अलग Formatting की जा सकती है तो चलिए एक Word Document पर हम आपको Page Break और Section Break उप्योग करके बता देते हैं यहां हमने एक Word Document ओपन किया हुआ है और साथ ही उसमें कुछ Example Text भी लिखा हुआ है आगे बढ़ने से पहले हम इस Document में Page Number इंसर्ट कर देते हैं जिससे हम Page Break और Section Break के Options को अच्छे से समझ पाएं Page Number इंसर्ट करने के लिए Insert Tab में जाकर Page Number Option पर क्लिक करेंगे फिर Open हुए Menu में से अपने अनुसार Page Number के किसी Format पर क्लिक करेंगे हम Top of Page में Plain Number 2 पर क्लिक कर रहे हैं जिससे हमारे Document के सभी Pages के Middle Top में Page Numbers इंसर्ट हो जाएंगे हम Page Break और Section Break के Options को समझाने से पहले एक काम और कर लेते हैं वो यह कि इस Document का View बदल लेते हैं जिससे कि हमें एक स्क्रीन पर इस Document के कई Pages एक साथ दिख जाएं उसके लिए View टैब ने जाकर Multiple Pages Option पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही देखिए एक ही स्क्रीन पर इस Document के एक साथ कई Pages दिख रहे हैं चलिए अब पहले Page Break Option समझ लेते हैं उसके लिए Layout टैब पर क्लिक करेंगे Breaks Option पर क्लिक करने से पहले अपने Document के Pages में वहाँ पर क्लिक करेंगे जहां से हमको Page Break लगाना है हमने Second Page के First Paragraph के बाद यहां पर क्लिक किया अब Breaks Option पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही एक Menu open होगा इस Menu में आप देख सकते हैं Breaks Option के दो बात्स हैं Page Breaks और Section Breaks हम इन दोनों की जनकारी आपको देंगे पहले हम Page Breaks के अंतर का दिखाई दे रहे तीनों सब Options को समझ लेते हैं इसमें सबसे पहला Option है Page इसे क्लिक करने पर हमारे द्वारा क्लिक किये गए Point के बाद वाला Text अगले Page पर Shift हो जाएगा देखिए जैसे ही हमने Paragraph पर क्लिक करने के बाद Page Break पर क्लिक किया तो उसके बाद वाले सभी Paragraphs दूसरे Page पर Shift हो गए है यानि Page 2 पर Break लग गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला Break Option समझ लेते हैं उससे पहले हम Ctrl-Z प्रेस करके Document को पहले जैसा बनातेते हैं Break Menu का अगला Option है Column Break Column Break लगाने के बाद कोई भी Text अगले Column से शुरू हो जाएगा इसे उपयोग करने से पहले हम Document में लिखे Text को Columns में Convert कर देते हैं देखे हमने Text को Columns में Convert कर दिया है यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि Text को Columns में कैसे Convert किया जाता है यह जानने के लिए आप हमारे दौरा बनाए गई वीडियो चलिए अब आपको Column Break option उपयोग करके दिखा देते हैं Column Break पर क्लिक करने से पहले अपने Document के Pages में वहां पर क्लिक करें जहां से आप Column Break लगाना चाहते हैं हमने Second Page के First Paragraph के आखिर में यहां पर क्लिक किया अब Breaks Option के Menu से Column Break पर क्लिक करेंगे यह देखिए पहले Paragraph में Column Break लग गया है और पहले Column से बाकी का Text दूसरी Column में चला गया है Ctrl-Z प्रेस करके हम Document को वापस से पहले वाली स्थितिने ले आते हैं अब आगे बढ़ते हैं और Bricks Option के Menu का अगला Option समझते हैं इस Option को समझने के लिए हमें हमारे Document में कोई Object जैसे की Image, Chart इत्यादी इंसर्ट करना होगा जिससे हम अगले Break Option को अच्छे से समझ पाएं हमने एक Image यहां पर इंसर्ट कर ली है अभी हम Image को जहां भे सरकार रहे हैं, Text उसके आसपास आ रहा है इसका करण यह है कि जैसे ही हमने Image इंसर्ट की उस पर Wrap Text आटोमेटिकली लग गया है अब यदि हम Image और Text को सही तरीके से Align करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले वहां क्लिक करें जहां से आप Text को नीचे ले जाना चाहते हैं जैसे हम इस Paragraph को नीचे ले जाना चाहते हैं तो हम इसके Starting में क्लिक करेंगे फिर Bricks Option में Text Wrapping पर क्लिक करेंगे यह देखिए Text Wrapping पर क्लिक करते ही Text और Image इस तरह से हो गए हैं आसन भाशा में कहें तो जब Image के चारों तरफ Text Wrap होता है तो आप Wrap को हटाने के लिए और Text को Image के नीचे से टाइप करने के लिए Text Wrap Break का उपयोग कर सकते हैं यह तो हमने Document में Breaks Option के विभिन प्रकाल के Page Breaks की बात की अब आपको Breaks Options के ही अंतरगत Section Breaks की जनकारी दे देते हैं यदि आप किसी बड़े Document के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग formatting करना चाहते हैं तो Section Break की सहायता से उस Document को अलग-अलग Sections में बांट सकते हैं Document को Sections में बांटना तब उपयोगी होता है जब हम एक ही Document के अलग-अलग Pages पर अलग-अलग Header, Footer या फिर अलग-अलग Watermark लगाना चाहते हूं यहां हम आपको बता दें कि Document के अलग-अलग Pages पर अलग-अलग Header, Footer या फिर अलग-अलग Watermark कैसे लगाते हैं इसके लिए आप हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो, How to Set Different Header and Footer on Different Pages in MS Word बाई ग्यानियाग्य और How to Set Different Watermarks on Different Pages in MS Word बाई ग्यानियाग्य देख सकते हैं तो चलिए, अब हम आपको Sections Break का उप्योग करके पता देते हैं इसके लिए पहले Document को Multiple Page View में ले आते हैं अब मार लीजिए हमें Second Page के Second Paragraph की पाँचवे लाइन के बाद Section Break लगाना है और हम चाहते हैं कि बाकी का टेक्स्ट अगले पेज पर आ जाए तो हम यहाँ पर क्लिक करने के बाद Menu से Section Break के अंतरगत Next Page Option पर क्लिक करेंगे यह देखिए यहाँ पर Section Break लग गया है और Second Page से Text Third Page पर चला गया है अब हम देखते हैं Section Break का अगला Option अगला Option समझने के लिए हम Pages में कुछ Headings डाल लेते हैं यह देखिए यहाँ पर हमने Page 1,2,3 पर Headings डाल दी है यदि हम Heading 3 के अंतरगत आने वाले Paragraphs का Layout या Format बदलना चाहते हैं जैसे कि हम इसे 3 Columns में बाटना चाहते हैं उसके लिए Layout टैब में जाकर Columns Option पर क्लिक करेंगे और फिर Open हुए Menu में से 3 पर क्लिक करेंगे 3 पर क्लिक करते ही Columns तो बन गए हैं पर यह पूरे Document में बने हैं हमें केवल Heading 3 के Paragraph को 3 Columns में बाटना था तो इस समस्या से बचने के लिए हम पहले Heading 3 के Paragraphs पर Continuous Section Break लगाएंगे यह कैसे होगा वो देखने के पहले हम Ctrl-Z Press करके Document को पुरानी वाली स्थिति में ले आते हैं अब चूँकि हम केवल Heading 3 के Paragraphs को अलग करना चाहा रहे हैं, तो Heading 3 के बाद क्लिक करेंगे फिर Brakes Option के मेनू में Section Breaks के अंतरगत Continuous पर क्लिक करेंगे उसके बाद Heading 4 से पहले जहां Heading 3 के Paragraphs खतम हो रहे हैं, वहां पर क्लिक करेंगे और फिर section breaks के अंतरगत continuous पर क्लिक करेंगे हमने section break लगा लिये हैं आप देखते हैं कि cable heading 3 के paragraphs columns में divide होते हैं या नहीं उसके लिए heading 3 के बाद क्लिक करेंगे फिर columns option के menu से इन paragraphs को 3 columns में बाटने के लिए 3 पर क्लिक करेंगे अब आप यहां देख सकते हैं केवल heading 3 के paragraphs 3 columns में divide हुए हैं इसे तरह आप continuous section break की सहायता से document के अलग-अलग sections में अलग-अलग formatting, alignment त्यादी कर सकते हैं अब हम आपको आगे के section breaks की जनकारी देते हैं इसके लिए document को हम वापस पहले की तरह बना देते हैं breaks option के menu में section breaks के अंतरगत अगले options हैं even page और odd page even page section break से selected page पर section break लगने के बाद even page दिखाई पड़ेगा और odd page section break से selected page पर section break लगने के बाद odd page दिखाई पड़ेगा यह options तब ज्यादा उपयोगी होते हैं जब आप कोई book यानि किताब की formatting कर रहे हूं और आप चाहते हूं कि अगला chapter even या odd page से शुरू हो अगर हम इस option का उपयोग नहीं करते हैं तो ऐसा करने के लिए हमें page break दालना पड़ेगा और document के बीच blank page डालने से document अच्छा नहीं दिखता है इसके बज़ाए आप even या odd page वाला section break लगा सकते हैं यह हम कैसे कर सकते हैं आपको बता देते हैं उदारन के लिए हम चाहते हैं page 3 का heading 3 एक नए page पर आए और वो एक odd page हो यदि हम यहां simple page break लगाएंगे तो heading 3 page 4 पर shift हो जाएगा जो की एक even number page है तो इसके लिए हम odd page section break लगाएंगे उसके लिए third page में heading 3 के पहले क्लिक करेंगे और breaks menu में section breaks के अंतरगत odd page पर क्लिक कर देंगे यह देखें odd page section break लगाते ही page 3 के बाद direct page 5 दिख रहा है और heading 3 page number 5 पर आ गई है इसी तरग किसी भी page पर even page section break लगाने के बाद अगला even page दिखाई पड़ेगा जैसे हम page 2 पर even page section break लगा रहे है तो page 2 के बाद हमें page 4 दिख रहा है यहाँ पर हम आपको एक और बात बताना चाहेंगे कि अभी जो हमने even page और odd page section break देखे इनके द्वारा section break लगाने पर page remove नहीं होता है केवल sections लग जाते हैं जब हम print out निकालेंगे तो particular page blank दिखाई पड़ेगा यह देखिए page 2 पर हमने जो even page section break लगाया है उसके कारण third page blank हो गया है और वो print layout में कुछ ऐसा दिखाई पड़ रहा है तो इस तरह आप even page या odd page section breaks लगा सकते हैं चलिए दुबारा से हम अपने document पर चलते हैं अभी यह तो हमने document में page break और section break लगाना देखा पर यदि हमें document में से section break या page break हटाना हो तो उसके लिए क्या करना होगा ये भी देख लेते हैं page break या section break हटाने से पहले हमें ये चेक करना होगा कि document में कहां कहां breaks लगे हुए हैं उसके लिए हम home tab में जाकर show या height paragraph marks option पर क्लिक करेंगे दिखिए show oblique height paragraph marks option पर क्लिक करते ही document में जहां जहां paragraph break, section break, page break इत्यादी लगे हुए हैं वे दिखाई पड़ रहे हैं फिलाल हमें सिर्फ section break पर काम करना है जो कि page 2 और page 3 में लगा हुआ दिखाई दे रहा है अब यदि हम एक एक करके section breaks हटाएंगे तो समय भी लग जाएगा और उसमें document की formatting और alignment खराबन की संभावना है तो section break हटाने के लिए हम replace option का उप्योग करेंगे इसके लिए home tab में से replace option पर क्लिक करेंगे फिर open हुई window में more पर क्लिक करेंगे मोर पर क्लिक करते ही हमें कुछ और options दिखाई पड़ेंगे इसमें हम special पर क्लिक करेंगे special पर क्लिक करते ही एक menu open होगा इसमें आपको विभिन options मिलेंगे जैसे की manual line break, manual page break, section break, इत्यादी इन में से आप अपने document से जिस प्रकार का break या mark हटाना चाहते हैं वो select करिए उदारन के लिए line break हटाना चाहते हैं तो manual line break पर क्लिक करें page break हटाना चाहते हैं तो manual page break पर क्लिक करेंगे हम section break हटाना चाहते हैं इसलिए section break पर क्लिक कर रहे हैं देखिए find what वाले box में section break का निशान आ गया है, हमें replace with वाले box को खाली रखना होगा क्योंकि हम section break को हटाना चाह रहे हैं, अब replace all पर click करेंगे, replace all पर click करते ही document में जितने भी section breaks होंगे वो remove हो जाएंगे, ये window हटाने के लिए ok पर click करेंगे और find and replace वाली window को भी बन कर ये देखिए document में जितने भी section breaks थे वे हट गए हैं, line numbers option की सहायता से हम document में लिखे text में line numbers डाल सकते हैं, चलिए आपको एक उदाहरन दे कर समझा देते हैं, मान लिजे किसे विद्यार्थी ने अपना एक project बनाया और फिर दूसरे विद्यार्थी को उस project को re-check करने के लिए कहा, दूसरा विद्यार्थी किसी दूसरे इस्थान पर किसी अन्य computer पर re-checking करने का काम कर रहा है, अब यदि check करने पर उसे इस project में कोई गलती मिलती है य और फिर किसी paragraph की कोई line में changes करने हूँ, तो ऐसे में इतने बड़ी project में वो line कहा है और कहां पर क्या बदलाव करने हैं, ये एक दूसरी को समझाने में कठिनाई हो सकती है उदारण के लिए इस document में कई जगह e-complaint system capital letters में लिखा हुआ है और इस word को कुछ जगह capital के स्थान पर small letters में भी लिखना है इसके अलावा कुछ जगह spelling mistakes हो गई हैं जैसे की computer के स्थान पर computer type हो गया है अब यदे हम बोलेंगे कि पाँचवे paragraph की सातवी line ने या फिर बीसवे paragraph की पंद्रहवी line में इस शब्द को small letters में लिखना है या spelling mistakes सुधारना है तो इसमें काफी समय लग जाने वाला है ऐसे में document में line numbers लगा कर एक दुसरे को आसानी से समझाया जा सकता है कि कौन से number वाली line में क्या बदलाव करना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और line numbers option का उप्योग करके देखते हैं document में line numbers insert करने के लिए layout tab में page setup block के अंतरगत line numbers option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही एक menu open होगा इसमें आपको कई सारे options दिखाई पड़ेंगे हम एके करके इन सभी options को समझेंगे इन में से हम पहले continuous पर क्लिक करते हैं continuous option पर क्लिक करते ही पूरे document की lines में लगातार line number लग जाएंगे आप यहां पर देख सकते हैं first page की first line से line numbers लग गए हैं अब चूंकि line numbers लग गए हैं तो हम आसानी से बता सकते हैं कि कौन सी line में बदलाव करने हैं उदारण के लिए 17 वी line में computer की spelling ठीक करनी है और 26 वी line में e complaint system को capital के बजाए small letters में लिखना हैं अब सामने वाले विक्ति के लिए यह changes करना बहुत आसान हो जाता है यदि अब आपको line numbers हटाने हो तो line numbers option पर क्लिक करें फिर open हुए menu में से none पर क्लिक कर दें देखिए none पर क्लिक करते ही document में से line numbers हट गए हैं अब हम आपको line numbers के menu का अगला option बता देते हैं अगला option है restart each page इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही पूरे document के हर एक page में एक से लेकर के जितनी lines होंगी उतनी line numbers लग जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हैं page 1 पर 1 से 41 तक line numbers हैं तो page 2 पर फिर से 1 से line numbers start हो गया है इसी तरह आप हर page के लिए नए सिरे से 1 से लेकर के जितनी lines हैं वहां तक line numbers insert कर सकते हैं line numbers के menu का अगला option है restart each section यह option समझने के पहले हम document में एक दो जगह पर section break लगा देते हैं यहां पर हम आपको बता दें कि section break और अने तरह के breaks लगाने की विस्तरज जनकारी आपको हमारे दौरा बनाई गई वीडियो how to insert a page break and section break in ms word by ज्यान यगे में मिल जाएगी यहां हमने अपने document में दो जगह section break लगा दिये हैं पहला section break हमने problem definition के पहले यहां पर लगाया है और दूसरा section break इस से थोड़ा नीचे लगाया है अब restart each section का उप्योग करने से पहले हम ctrl a प्रेस करके पूरे document के text को select करेंगे अब restart each section option पर क्लिक करेंगे आप यहां document में देख सकते हैं पहले 1 से 13 तक line numbers लगे हुए हैं इसके बाद हमने section break लगाया था तो section break के बाद से फिर से 1 से line number शुरू हो गए है यह line numbers दूसरा section break आने तक लगातार चलेंगे देखिए इस section के लिए यह line numbers 15 तक है उसके बाद फिर से section break लगा हुआ है तो नए section के लिए फिर से 1 से line number की शुरुआत हो गई है इसे तरह आप document में बने अलग-अलग sections के लिए 1 से line numbers शुरू कर सकते हैं चले आगे बढ़ते हैं और line numbers के menu का अगला option देख लेते हैं उसके लिए हम पहले अपने document में continuous line numbers इंसर्ट कर देते हैं यह हमने अपने document में continuous line numbers इंसर्ट कर लिए हैं अब line numbers पर click करेंगे इस menu में अगला option है suppress for current paragraph इस option से selected paragraph से line numbers हट जाएंगे पर बागी paragraph पर line numbers लगे रहेंगे हम आपको इसका उप्योग करके बता देते हैं इसके लिए हम problem definition के आगे क्लिक करते हैं इसके बाद line numbers के menu में suppress for current paragraph option पर click करेंगे इस पर click करते ही देखिए selected paragraph से line numbers हट गए हैं और उसके पहले और बात वाले paragraphs में लगातार line numbers लिखे हुए हैं अब यदि हमें इस paragraph पर line numbers फिर से चाहिए तो वैसे ही उस paragraph के आगे क्लिक करके line numbers menu में suppress for current paragraph option पर फिर से click करेंगे देखिए line numbers वापस आ गए हैं अब देखते हैं line numbers menu का आगला option यह है line numbering options इस पर click करते हैं इसे click करने पर एक window open होगी इस window में नीचे दिखाई दे रहे line numbers option पर click करेंगे इस पर click करते ही एक और छोटी window open होगी इसमें line number से संबंधित options होते हैं इसमें सबसे पहले है start eight इस option के upward या downward arrow की सहायता से number select करके आप यह दाए कर सकते हैं कि line number की counting कहां से शुरू हो यदि आप counting one से start करना चाहते हैं यानि one two three four इत्यादी तो इस पर one selected रहने दें यदि आप चाहते हैं कि line number की counting four से start हो यानि four five six seven इत्यादी तो यहां पर four select कीजिए या फिर वो number यहां पर type कर दीजिए हम यहां four type कर रहे हैं इसके बाद from text option है इस option से आप यह type कर सकते हैं कि text से line number की दूरी कितनी हो हम इसे 0.2 पर set कर रहे हैं इसके बाद है count by इस option की सायता से आप यह set कर सकते हैं कि line number में कितना difference हो यदि आप line numbers में एक काントर चाहते हैं यानी one two three four इत्यादी तो यहां one लिखे रहने दीजिए، यदि आप line numbers में दो का अंतरच चाहते हैं यानी हर number के बीच दो अंगों कांतर हो जैसे कि one उसके बाद three five seven इत्यादी तो यहां 2 set कर दीजिए हम इसे 2 पर set कर रहे हैं इसके बाद आपको numbering का type चुनना है यदि आप हर page पर नए सिरे से line numbering start करना चाहते हैं तो यहां पर restart each page के सामने वाले button पर click करें यदि आप पूरे document के हर एक section से line numbering start करना चाहते हैं तो यहां पर restart each section के सामने दिखाई दे रहे button पर click करें और यदि आप पूरे document में लगातार line numbering रखना चाहते हैं तो continuous के सामने दिखाई दे रहे button पर click करें अब ok पर click करेंगे इस window में भी ok पर click करेंगे यह देखिए जिस तरह से हमने setting की थी उस हिसाब से document में line numbers लग गए हैं कि देखिए यहां पर line number 4 से शुरू हुआ है और हर number के बीच में 2 गांतर है यानि एक line छोड़ करके numbers लगे हैं यहां हम आपको फिर से याद दिला दें कि document में insert किये गए इन line numbers को हटाने के लिए आपको line numbers के menu में none पर click करना होगा उस पर click करते ही line numbers हट जाएंगे करते हैं कर दो